कल वित्त मंत्री का एक घंटे का बजट स्पीच थी, लेकिन एक घंटे के अंदर उन्होंने रोड मैप जो रखा वो करीब करीब पाँच साल का रखा। एक घंटे के अंदर पाँच साल का रोड मैप ये बताता है कि भले ही चुनावी साल, लेकिन सरकार अपने एजेंडे पर कायम है। वो एजेंडा है चार चीज़ों में कल बटा हुआ था, गरीब, किसान, युवा और महिला। इन चारों के बीच जो कल बातचीत हुई, यानी कि इस, इसको थीम बनाकर जो चर्चा हुई, वो मार्केट को थोड़ी समझ में आ रही है। इसलिए कल प्रॉफिट बुकिंग हुई नहीं। बाजार को लगता है डायरेक्ट नहीं, लेकिन इनडायरेक्ट बड़ा बेनिफिट है, इकोनॉमी को बूस्ट होगा। इसलिए आज आप गिफ्ट Nifty भी देखिए, कल भी हमने आपके सामने यही बात रखी थी कि यूएस को छोड़ दीजिए, आपके भारतीय बाजारों में इतना बड़ा ट्रिगर है कि वो यूएस की कल की पूरी गिरावट को खत्म कर सकता है, और वो हुआ भी। और ये कल वित्त मंत्री ने जो 24 बातें रखी थी, हम एक एक करके दिन भर में आपके सामने चलाते रहेंगे, आप इसको अच्छे से नोटिस कीजिएगा।
और डिम
एक काम करते हैं, पहले जरा चार विंडो भी साथ साथ दिखा देते हैं ताकि थोड़ा आज का भी एजेंडा सेट हो जाए कि आपको पता लग पाए कि हम किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करने जा रहे हैं। उसके बाद फिर मनीष जी से हम चर्चा करेंगे, मेरे सहयोगी हैं, एक एक करके सारे पॉइंट्स आपके सामने रखेंगे। हमें पूरी उम्मीद है कि कल आपको बजट की कवरेज काफ़ी पसंद आई होगी और आज की कवरेज तो और भी बेहतर हो सकती है क्योंकि आज हमको एक बड़ा अच्छा गैप भी मिल रहा है। तो आज आप देखेंगे यूएस मार्केट्स रिकॉर्ड स्तरों पे फिर से है, 370 अंक डाउ बढ़ा, गिफ्ट Nifty भी इक्कीस नौ सौ पे आज आपको दिख रहा है, ये इक्कीस आठ सौ वाले थोड़ा ट्रैप हो सकते हैं। इंडियन होटल्स के अच्छे नंबर आए, सीयूबी के मिले जुले नंबर्स हैं, आज टाटा मोटर्स के होंगे, यूपीएल के भी नंबर्स आएंगे, इसका अनुमान भी हम आपके सामने रखेंगे। दोनों कंपनीज का हमने अनुमान बनाया हुआ है। इसके अलावा Torrent Pharma, Indigo, LIC housing के भी नंबर्स आएंगे। बाजार बैक टू द अर्निंग्स होगा आज और वो देखेगा कि अभी क्या और कहाँ कहाँ पे अर्निंग्स कैसे कैसे आ रही हैं। इसलिए इंडाइसिस को छोड़ के अगर आप स्टॉक्स भी पकड़ेंगे ना तो बहुत अच्छा दिन आपके लिए आज का रह सकता है। ये चार अहम ट्रिगर हैं जिसके साथ हम आज शुरुआत कर रहे हैं। मनीष जी।
डिम्पी, जो आप गिफ्ट Nifty की बात कर रहे थे जी ना, तो कल जब एडिटर्स राउंड टेबल हम लोग चर्चा कर रहे थे, बाद में हम लोग इस पर चर्चा भी की रात में बहुत, उसमें जो एम के सर और भी सर की जो लाइन थी वो वही बता रहा है सब कुछ संकेत। उन्होंने कहा कि ये बजट ना जो था आत्मनिर्भर का बजट नहीं था, ये आत्मविश्वास का बजट था कि हम वापस जा रहे हैं।
हाँ।
और वो कॉन्फिडेंस जो है ना सीधे तौर पर जिस तरीके से उन्होंने दी, और उन्होंने एक बात और अच्छी कही कि इस बजट में कुछ भी ऐसा निगेटिव नहीं था कहीं से भी कि सरकार चुनाव में जा रही है, लेकिन कोई भी लोक लुभावन बातें उन्होंने नहीं की,
देखिए, मार्केट ना बहुत स्मार्ट होता है। आप मार्केट को एक ऐसी रेंज में आके खड़े थे जहां पर वो ऊपर जाने और नीचे जाने में ना उसके पास पूरा रूम था।
यानी कि
कल जब बजट आया आप ऊपर गए ना गए वो एक अलग बात है क्योंकि उनको पता है कि एक बार वोट हो जाए, लेकिन कल अगर आप बच गए ना तो इसका मतलब है कि सब कुछ ठीक है, कोई भी खराब नहीं था। और एक और बात थी जो कल बजट के फाइन ट्यून्स थे, मैं एम के सर को भी सुन रहा था, वो ये है कि सबकी उम्मीदें अभी भी बनी हुई हैं।
बनी हुई है।
उम्मीदों को धराशायी किसी भी सेगमेंट से नहीं हुआ। ना आप इंफ्रा वालों से पूछे वो कहेंगे नहीं हुआ, आप टूरिज्म वालों से पूछेंगे नहीं हुआ, रेलवे वालों से पूछेंगे नहीं हुआ, हाउसिंग वालों से पूछेंगे नहीं हुआ।
नहीं किया गया,
तो हर किसी को ऐसा लगता है कि उनकी उम्मीदें बरकरार हैं। सरकार रिपीट करती है तो जो बोला है उसको हो सकता है मल्टीफोल्ड करके भी करे।
पूरा करेंगे।
तो इसलिए ये मार्केट ना इस चीज़ को गेस कर रहा है। अगर कुछ भी नेगेटिव होता ना तो बाजार कल ही कल में 800 पॉइंट तोड़ देता।
सबसे बड़ी बात कि फिस्कल डिफिसिट के मुद्दे पर जिस तरह सरकार ने एकदम डिसिप्लिन होकर कहा कि हम इसको कम करेंगे, वो कहीं ना कहीं आज भी जो भी ब्रोकरेज रिपोर्ट है उन सबने उसी पर सबसे ज़्यादा फोकस किया है।
देखिए फिस्कल जो फिस्कल डेफिसिट है उसके दो पॉइंट है जिसको दो तरीके से देखना चाहिए। फिस्कल डेफिसिट हमेशा एफ बहुत गौर से देखता है कि आपका वित्तीय घाटा कितना है, गवर्नमेंट के खर्चे और इनकम कितनी है।
बिल्कुल कितना है,
वो बहुत स्पीड से कम कर रहे हैं, 5.3 से सीधा 5.1 एंड देन फिर तो 5 से भी नीचे एफ वाई ट्वेंटी सिक्स के अंदर।
हाँ नीचे हाँ
तो, तो आप ये तो हो गया अच्छी बात, लेकिन सिर्फ सरकार को थोड़ा प्रूडेंटली ये करना पड़ेगा, अगर फिस्कल डेफिसिट कम कर रहे हो तो कहीं अपने खर्चे तो कम नहीं करोगे, खर्चे बड़े हैं ना तभी तो फिस्कल डेफिसिट है। तो ये मैसेज लाउड एंड क्लियर है कि आने वाले दिनों में ना डिसइन्वेस्टमेंट बहुत जोर से होगा, क्योंकि डिसइन्वेस्टमेंट का जो पैसा आएगा ना उसके फिस्कल डेफिसिट को नीचे करने में बहुत आसानी मिलेगी।
जोर से होगा।
तो पैसा आ गया, खर्च हो रहा है, लेकिन फिस्कल डेफिसिट नहीं बढ़ रहा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कल वित्त मंत्री ने किया, इसके फाइन ट्यून करके समझना है। और मैं बताऊं सरकारी कंपनीज में भी री रेट हो सकती हैं।
कल परुंजो ने यही कहा था कि बालमर लॉरी जैसे स्टॉक्स पे नजर रखिए कि कहीं ना कहीं सरकारी कंपनी में जिस तरीके से डिसइन्वेस्टमेंट, बिल्कुल
हाँ देखिए सरकारी कंपनी तो मनीष रेलवेज की भी है, क्योंकि वो क्या है बहुत ज़्यादा चल चुकी है।
हाँ
सरकारी कंपनी बाद में लॉरी भी है जो नहीं चला।
नहीं चले,
सरकारी कंपनी तो आज से पंद्रह दिन पहले IFCI भी था जो नहीं चला हुआ था। तो बहुत सारी सरकारी कंपनीज को आपको अलग अलग तरीके से थोड़ा नोटिस करना होगा और सब पे नजर होगी।
बिल्कुल, और आज सब पे नजर रखनी होगी।
और हम तो कोशिश कर रहे हैं कि करके सारे पॉइंट्स रखें आपके सामने।
तो शुरुआत एफ से करते हुए ग्लोबल संकट बहुत ऐसा है नहीं, मुझे लगता है कि अपने ट्रिगर्स पे ज़्यादा चलते रहेंगे। तो एफ आई डी एस के आंकड़े क्या कर रहे हैं?
देखिए एफ आई ने कल खरीदारी की है और कल मतलब देख के ही ऐसा लग रहा था कि हाँ एफ आई कुछ ना कुछ खरीद रहे हैं। अगर उनको तोड़ना होता है वो ऑलरेडी तोड़ भी देते। हालांकि हमने आपको पहले भी नोटिस करा वो पंद्रह परसेंट से नीचे जाएंगे नहीं ऑन एन एवरेज। और कल उनकी तरफ से खरीदारी हुई है। खरीदारी पॉइंट्स में नहीं हुई है बट कन्विक्शन में हुई है कि हुआ क्या है कि इंडेक्स को ऊपर रख के ना जैसे जैसे बजट के अंदर अनाउंसमेंट्स हो रही थी ना स्टॉक्स को चला रहे थे। आपको मालूम है हाउसिंग की इन्वेस्टमेंट हुई तो हुडको कल बीस परसेंट के सर्किट पे चला गया। इस तरह के और तमाम शेयर हैं। आपको हेडलाइंस तो सेम रखा कि बाजार में बोरिंग है, कुछ नहीं हो रहा, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत सारे शेयर्स को उड़ाया।
स्टॉक्स में बहुत सारे हुए
जीआईसी हाउसिंग को एक बार आप स्क्रीन पे दिखाएंगे तो आपको पता लग जाएगा, NBCC को दिखाएंगे पता लग जाएगा। ये सारी वो कंपनीज हैं जो डिले इफेक्ट करके चल रही थी। देखो आप धीरे धीरे करके चलेंगे। जीआईसी हाउसिंग ये बाद में चला है, ये जो बाद में चला है ना ये एफ आई का, या मैं भले एफ आई का नहीं बोलूंगा, लेकिन एक कन्विक्शन का काम है कि एफ आई टिके रहे तो कुछ ना कुछ लोग अंदर जरूर आए।
लोगों को जैसे जैसे
पहला पॉइंट ये जो अभी आपने पूछा एफ आई ने क्या किया, एफ आई करीब इकतीस परसेंट पर आ चुके हैं। ये बजट के बाद ठीक वाला इवेंट है, दस परसेंट का विक्स गिर गया, एफ आई आठ परसेंट बढ़ गए। मेरे को ऐसा लगता है एक बार वो पचास परसेंट तक जाएंगे, इसलिए आपको बाईस हज़ार के टारगेट या बाईस हज़ार दो सौ तक के target with the help of F I buying आपको जरूर इस सीरीज के अंदर मिल सकते हैं। और इसमें एफ आई का ही रोल सबसे इंपॉर्टेंट होगा और किसी का नहीं।
जिसके पास Nifty के तेजी के सौदे हैं और bank nifty में तेजी के सौदे, वो क्या करें?
पहले मैं Nifty का बता देता हूं, जिन्होंने नया लेना है और जिनके पास पुराना पड़ा हुआ है, दोनों का ही।
बिल्कुल बिल्कुल,
हाँ, तेजी वाला अपन कंसेप्ट क्लियर करते हैं। 21,800 पार नहीं हो रहा था, आपने तीन अटेम्प्ट लगाई, हमने तीनों बार बोला कि 21,800 पार नहीं होगा और 21,800 पार होगा, फिर 22,000 का रास्ता खुलेगा।
हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल
आज गैप के साथ 21,800 पार होगा, क्योंकि आज गैप मिल रहा है करीब 150 पॉइंट का। तो रही कई कसर जो पहले इक्कीस पाँच सौ को हमने गैप के साथ पार किया था, इक्कीस आठ सौ भी गैप के साथ पार किया, अब आपको नई पोजीशंस ले लेनी चाहिए क्योंकि एक राउंड का रेजिस्टेंस खत्म हो गया। और एक और चीज, अब जो आप पोजीशंस ले रहे हो ना, ये पूरी सीरीज के लिए लेना, उसको पूरा फरवरी तक रखना, इसको ऐसे मत छोड़ना कि आज लिया मैं कल प्रॉफिट बन गया तो मैं बाहर आ जाऊं, इसको पूरी सीरीज तक रखो। जिन्होंने भी पुरान, जिन्हों का आज नया खरीदना है, सीरीज में खरीदो, इक्कीस आठ सौ का ही आज स्टॉप लॉस लगाओ, क्योंकि वो तो आपको गैप मिलेगा, तो इक्कीस आठ सौ का स्टॉप लॉस लगाओ। लेकिन मैं फिर से बोलूंगा, इक्कीस आठ सौ को आज पकने का दिन है। आज अगर आप स्टॉप लॉस लगा के इक्कीस पाँच सौ को ही अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, थोड़ा रिस्क होगा, लेकिन अगर ये कर सकते हो ना तो ट्रस्ट मी आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स मिलने के चांसेस हैं। इंडाइसिस बहुत अच्छे रिटर्न देगा नहीं, लेकिन फिर भी इस मंथ में मिल सकते हैं थोड़े बहुत आपको। तो 22,200 हमारा टारगेट है कि 22,200 इस सीरीज के अंदर आके टच कर सकता है। अभी भी आपके पास करीब 400 पॉइंट है, तो मैं आपको सिर्फ स्टॉप लॉस आज के गैप का लगवा रहा हूं फिलहाल के लिए इक्कीस आठ सौ का, लेकिन आपका रिस्क एपेटाइट बनता है तो आप इक्कीस पाँच सौ का लगा के रखना, ये तो है नए वालों की बात। लेकिन Nifty जिनके पास पुराना पड़ा है मनीष जी, हमने तो उनको कई बार प्लस करवाया, आपको ध्यान है इक्कीस पाँच सौ पार हुआ, ट्रिगर भी नहीं हुए, और पोजीशंस लेके बैठे हैं, ट्रेल द स्टॉप लॉस, ऊपर ले आओ स्टॉप लॉस।
बिल्कुल, स्टॉप लॉस ट्रिगर ही नहीं है वो तो। नहीं हुआ, हाँ
अभी इक्कीस पाँच सौ को इक्कीस आठ सौ का स्टॉप लॉस हो। मनीष जी आप करीब 300 पॉइंट Nifty से कमा के निकल रहे हो और एक लॉट है 50 का, तो 300 पॉइंट का मतलब करीब करीब आपको मिलता है आप पाँच सौ तीस पंद्रह हजार रुपया पर लॉट आपको मिला। मैं सिंपल सी कैलकुलेशन बता रहा हूँ। अगर आपके पास 2 या 3 लॉट है तो मोटा मोटी पचास हजार के गेन में हो अभी आप Nifty के, और एक कम नहीं होता है।
बिल्कुल, और आज भी गैप है बड़ा मिलने वाला,
और गैप के साथ मतलब अब आप ये सोचो ना, गम नहीं होता ना, पंद्रह हजार पे आप एक लॉट से कमा रहे हो, 3 लॉट से पचास हजार रुपये आपको मोटा मोटी मिल गए, क्या क्या आपने कुछ नहीं किया ना, बाजार तो वहीं का वहीं खड़ा है, फिर भी आपके जेब में पचास हजार रुपये आ गए।
बिल्कुल। अब जिसके पास bank nifty है,
पहले Nifty का शॉर्ट वाला बता दें आपको कि Nifty जिन्होंने शॉर्ट करना है कृपा करके शॉर्ट ना करें, Nifty को शॉर्ट करना नहीं, वो तो ऑलरेडी हम देखिए
मतलब चलिए पहले वही बता दीजिए, वो तो फंस गया, तो वो तो लगातार वो तो लगातार आप कह रहे थे कि नहीं कीजिए नहीं कीजिए, मुझे याद है लास्ट टाइम भी जब नीचे
हमने ये भी कहा था कि नहीं कीजिए, और हमने ये भी कहा था कि जिन्होंने कर रखा है वो भी सिस्टम से बाहर ना निकले, लेकिन एवरेज ना करें।
हाँ ना कर, बिल्कुल बिल्कुल
ठीक बात बोली थी अच्छे से, सभी मेहमानों को भी अच्छे से बात का पता होगा।
बिल्कुल।
अभी भी आप एक काम यही करो कि इक्कीस आठ अपना जो नए शॉर्ट्स वाले हैं वो कृपा करके मार्केट में शॉर्ट नहीं करें। देखो एफ आई ना बॉटम बना के ऊपर आ रहा है, आपका रिजल्ट निकल गया, इलेक्शन के अंदर कुछ भी ठीक रहा ना, एफ आई उससे पहले ही माल भर के इलेक्शंस को भी डिस्काउंट करेगा। इससे पहले तक अभी Budget को डिस्काउंट कर रहा था, अभी वो इलेक्शंस को धीरे धीरे करके मार्केट के अंदर डिस्काउंट करेगा।
एक राउंड का कर भी चुका है, तो इसलिए आपको शॉर्ट करने से भी बचना चाहिए। लेकिन जिनके पास पुराने शॉर्ट पड़े हुए हैं, मान लीजिए किसके पास शॉर्ट्स पड़े हुए हैं, तो उसको पहले तो स्टॉप लॉस कट ही गया होगा इक्कीस आठ सौ में, तो आज और कट जाएगा, तो इक्कीस आठ सौ का स्टॉप लॉस कट गया, आप बाहर आ जाओ। अगर आपके पास ऐसा लगता नहीं सर मैं तो बाईस हज़ार तक देख सकता हूँ, मेरे को कोई दिक्कत नहीं, तो जिनको ऐसा लगता है कोई दिक्कत नहीं ना, वो बाईस हज़ार वाला भी स्टॉप लॉस लगा के रखे, अभी पूरी तरह से बाहर ना निकले अगर उनको नहीं निकलना है तो। लेकिन मेरा फिर भी मानना है कि नए शॉर्ट्स ना बनाए जाएं, जिनके पास शॉर्ट्स हैं ऑलरेडी स्टॉप लॉसेस कटे हुए हैं, बाहर आ जाएं, बाजार से ना लड़ें, एफ आई से ना लड़ें, और जब तक बाईस हज़ार पूरी तरह से पार नहीं होता तब तक एक बड़ी रैली हमारे पास नहीं आएगी। इसलिए इक्कीस आठ सौ का आज ट्रैपिंग वालों का आज उनका टाटा बाय बाय हो गया,
लेकिन एक जिन्होंने शॉर्ट किया वो बाईस इक्कीस आठ सौ के ऊपर तो ऊपर ऊपर ही खोलेंगे, मजबूरी मजबूरी है, बाईस का स्टॉप लॉस लगा या निकल जाए।
उनको काटना पड़ेगा ना, इस गैप के साथ कटेगा। लगाएं ठीक है, नहीं लगाएं उनका रिस्क के ऊपर है। मेरे हिसाब से तो उनको नहीं रुकना चाहिए, वो बाईस हज़ार भी कटने वाला है और कुछ नहीं होने जा रहा,
सीधे तौर पे जिन्होंने शॉर्ट के पोजीशंस बनाए, आपका स्टॉप लॉस इक्कीस आठ सौ के लगातार बात की थी टिम्पी ने, आप अगर उसके ऊपर खुलते ही हैं तो आप एक बार के लिए निकल जाए।
बाहर आ जाए ना फालतू में।
अब Nifty में, अब nifty बैंक की बात करें, उसमें जिन लोगों ने तेजी के सौदे बनाए हैं, क्योंकि nifty बैंक की सबसे बहुत ट्रिकी रहा है,
देखिए nifty बैंक में हमने अपना कॉन्फिडेंस भी आपको सबसे ज़्यादा दिखाया था और ये भी बात बताई कि थोड़ा टिल्ट है, आप हमारे एक एक शब्द को याद रखते हो तो हमने ये बताया था कि bank nifty थोड़ा टिल्ट है पॉजिटिव।
सबसे ज़्यादा दिया था। हम्म बिल्कुल
मैं अब इसमें एक पॉइंट बताता हूँ, bank nifty में ना पिछले दो दिन से जो क्लोजिंग मिल रही है वो छियालीस हज़ार के ऊपर मिल रही है। ये अपने आप में बताने के लिए सफिशिएंट था कि मैं छियालीस हज़ार के ऊपर दो दिन से क्लोज कर रहा हूँ, मैं शॉर्ट्स वालों को मौका नहीं दे रहा हूँ मेरे को तुम पीटो, और उसके पीछे से F H D F C आ गया, उसके पीछे से और बैंक थोड़े आके खड़े हो गए हैं। तो bank nifty के पास जिनके पास भी आज नई पोजीशंस बनानी है, मान लो जिनको आज नई पोजीशंस बनानी है, जरूर बनाएं, और मैं बोलूंगा 20 से 30% फिर से बनाएं, जो अगर पुरानी बना रखी है उसको मैं बाद में बताता हूं। आज 20 से 30% पोजीशंस बनाएं, 45,800 का एक स्टॉप लॉस डाल दें और इसके साथ खड़े रहें। 45,800 का स्टॉप लॉस में आपके पास पैसे आज के हिसाब से अगर मैं क्लोजिंग बताऊं तो 200 पॉइंट जाएंगे, 200 रुपए जाएंगे, और करीब 46,800 का आप टारगेट रखो, तो 45,800 46,800 आपका टारगेट है। ये दो पॉइंट मैंने आपको bank nifty के अंदर क्लियर कर रहा हूं। bank nifty के अंदर आज पोजीशन जरूर बनाओ, 20% बनाओ, लेकिन ज्यादा नहीं बनाओ। और अगर आपको लग रहा है मेरे को 400-500 पॉइंट मिल रहे हैं, मेरे को लेके बाहर निकलना है, वो चले जाए बाहर। अब जिनके पास पुराना bank nifty है, क्योंकि हमने बड़े कॉन्फिडेंस से आपको bank nifty दिलवाया था और यहाँ तक भी लेके आए हैं, हम तो आपको 44,800 से यहाँ लेके आए हैं 46,000 तक। तो जिनके पास है अभी भी ट्रेल करो। साल में कई बार ऐसा मौके कम मिलते हैं जब आप ऐसे आपको समय नहीं मिल पाता। अब आपके हाथ में ग्रिप में आ गया सौदा, आप बने रहो इसके साथ।
बिल्कुल।
और अगर आपको लग रहा है कि मेरा बहुत हो गया तो book the profit, leave the market.
छियालीस आठ सौ आखिरी एक रखे टारगेट।
छियालीस हज़ार आठ सौ टारगेट रखें। और आपका सेकंड क्वेश्चन आप पूछें उससे पहले ही मैं बता देता हूं, कोई आदमी अगर सोच रहा है कि मैं बैंक Nifty को शॉर्ट करूंगा या मैंने कर रखा है, तो दोनों ही बाहर चले जाए सिस्टम से। ना तो बैंक Nifty को शॉर्ट करने का समय है, ना ही उसको शॉर्ट करके रखने का समय है। आप उससे बाहर आ जाइए। बाजार के अंदर अभी कंसोलिडेशन बैंक का पंच लगेगा और हो सकता है बैंक Nifty छियालीस आठ सौ पर लाए, क्योंकि पैरिटी नहीं थी मनीष जी, Nifty ने ठीक कर लिया था, बैंक Nifty ने ठीक नहीं किया था, वो अपने आप को लाएगा वहां तक।
नहीं किया, बिल्कुल।
ये डिस्पैरिटी आप बहुत दिनों तक नहीं रख सकते, एक साथ आपको रखना पड़ेगा। तो इसलिए बैंक Nifty का रूम ज्यादा है चलने का, तो बैंक Nifty में कृपा करके ना रहे।
एक थोड़ा अलग हट के सवाल, ठीक है, क्योंकि दोनों में बताया कि आपने दोनों में जो है ना डिस्पैरिटी जो है बहुत ज़्यादा है, ठीक है। Nifty यहाँ से बैंक Nifty को नीचे खींचेगा या बैंक Nifty यहाँ से Nifty को ऊपर खींचेगा?
बैंक Nifty को Nifty ऊपर खींचेगा, बैंक Nifty थोड़ा लीडरशिप लेने के लिए आएगा।
मैं यही समझना चाहता हूँ,
और अच्छा ना भी आए, मैं कह रहा हूं ना भी आए, लेकिन एक दूसरे को दोनों डिस्टर्ब नहीं करेंगे, एक दूसरे को ऐसा नहीं कि परेशान करेंगे, अच्छा भाई तुम नीचे हो मैं ऊपर हूं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
डिस्टर्ब नहीं करेंगे,
इसका मैं बेस्ट एग्जांपल परसों का ट्रेड बताता हूं, जब अल्फाबेट का शेयर टूटा, नैस्डैक बंद में हुआ था, लेकिन उसके बावजूद भी IT companies कमजोर नहीं थी।
कोई कमजोर नहीं हुए। अब एक शेयर दिखाइए फटाफट, सुबेक्स। कल हमने देखा कि शेयर में एक शानदार तेजी देखने को मिली। सुबेक्स का एक चार्ट दिखाइए, इस पर डिम्पी से बात करते हैं। कल हमने देखा कि शेयर में दस परसेंट की तेजी देखने को मिला। मैं क्यों बोल रहा हूँ, दरअसल ये डिम्पी ने अपने शेयर में रिकमेंड किया था इसी शो में, और मैंने कहा था कि आज डिम्पी कैश के शेयर बता रहे हैं, और शेयर में करीब परसों ग्यारह परसेंट ग्यारह परसेंट के, हाँ, हाँ, एक शानदार मजबूती।
हाँ, ये परसों की बात है मनीष जी, क्योंकि कल, हाँ कल अच्छे से चला ये, परसों तो नहीं उस दिन मूवमेंट आई, लेकिन एक कल अच्छे से चला।
एक बार देख ले क्या आपने कहा क्या था,
ठीक है, देख लेते हैं क्या स्ट्रांग बेस बना हुआ है और ये शेयर चलने के लिए तैयार है। नीचे आप सिर्फ वॉल्यूम चेक कीजिए, मैं आपकी जो स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ इस समय, ये वाला वॉल्यूम पार्ट है। कोई आदमी धीरे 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 करके इस शेयर को एकुमुलेट कर रहा है सुबह। तो 36 का स्टॉप लॉस जाएंगे 3-4 रुपए और आएंगे कम से कम 10 से 12 रुपए। रिस्क रिवार्ड 1:2 का कर दिया। मेरे को ऐसा लगता है कि ये शेयर आराम से चलेगा। ये हमारी तरफ से आज का शेयर है, बट ये कैश का शेयर है, बस ये डिस्क्लोजर है।
देखने को मिल गया। आज के लिए कौन सा शेयर बता रहे हैं?
हाँ, अभी आज के लिए कोई शेयर नहीं है, मार्केट खुलने के बाद ही आपको वो इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि मनीष जी अभी थोड़ा मार्केट गैप के साथ भी खुलेगा और मैं हाँ काफ़ी लेट तक भी थे और Budget का काफ़ी काम भी था।
ऐसा मत कीजिए, कल बहुत लेट तक आप ऑफिस में थे भी,
और मैं उम्मीद भी करता हूँ दर्शकों को हमारी मेहनत और हमारी जो इच्छा शक्ति है वो अच्छे से दिख भी रही होगी।
तो एक वादा कर दीजिए दर्शकों को, मार्केट खुलने के बाद बता देंगे।
हाँ, मार्केट खुलने के बाद जो भी शेयर होगा हम आपके सामने ज़रूर रखेंगे। हमारे मेहमान भी हैं, वो भी मेरी हेल्प करेंगे, मैं उनके साथ जुड़ के सारे शेयर्स आपके सामने रखेंगे हम।
बिल्कुल बिल्कुल, सीधे तौर पे ये कुछ स्टॉक्स हुए जिसको लेकर चर्चा हुई है। अब फटाफट अपने जानकारों के पास पहुंचते हैं। हमारे साथ जो है कुछ जानकार जुड़ चुके हैं, अक्षय भागवत जुड़े हैं, उनसे समझते हैं कि अब यहाँ से क्या करना चाहिए। अक्षय गुड मॉर्निंग। Budget के बाद का दिन, सीधे तौर पे कल आप लोगों ने भी काफ़ी मेहनत की है। आज के लिए Nifty और बैंक Nifty पर क्या नजरिया आपका?
जी गुड मॉर्निंग मनीष जी और डिम्पी जी और दर्शकों को नमस्कार। तो आज बाजार में देखें तो एक तेजी का ही रुख है, बस एक लेवल पार करने की देरी है जो है इक्कीस आठ सौ। अगर आप गए तीन दिन का एक्शन देखें, बजट के दिन का एक्शन देखें, जो एक नॉन इवेंट था in terms of price action, इक्कीस आठ सौ एक बहुत अहम स्तर निकल के आ रहा है। इक्कीस आठ सौ पार करते ही मोमेंटम आपको स्ट्रॉन्ग अपसाइड की तरफ दिख जाएगा। तो आज जिस तरह से कल ग्लोबल मार्केट के संकेत थे, आज मोस्टली चांसेस ज्यादा दिख रहे हैं मुझे कि ये जो लेवल है पार कर जाएगा ओपनिंग ट्रेड्स में। आप लॉन्ग शॉर्ट रेशियो भी देखिए, जिस तरह से एफआईआई ने अपने पोजीशन की है फरवरी सीरीज में, वो 21% से 30% तक इंप्रूव हुआ है। तो क्लियरली एक लॉन्ग एडिशंस दिखने को मिल रहा है एफआईआई के नजरिए से। और बस मैं एक लेवल को इंपॉर्टेंस दे रहा हूं क्योंकि तीन दिन से मार्केट ने ही ये लेवल को काफी इंपॉर्टेंस दी थी। आपका इंडिया विक्स भी कल 9% कूल ऑफ हुआ है, तो जो थोड़ी सी नर्वसनेस थी बजट रिलेटेड या मार्केट रिलेटेड वो भी कूल ऑफ हुई है। तो नजरिया तो बाय का ही है Nifty में। इक्कीस आठ सौ के ऊपर मैं बाय करूंगा, स्टॉप लॉस बनाऊंगा मैं twenty one seven twenty five की, और अगर ये मोमेंटम पिकअप कर गया तो ऑल टाइम हाई यही आपका टारगेट बनेगा। अभी रही bank nifty की बारी। अगर bank nifty में हम देखें तो bank nifty गए तीन से चार ट्रेडिंग सेशन में एक लीडर रहा है। कभी भी आप तेजी की बात करें तो बहुत अहम है कि bank nifty पहले आप लीडरशिप ले, और जैसे डिम्पी जी ने भी यही चीज ओपनिंग रिमार्क्स में कहा था, तो bank nifty लीडरशिप ले तो आप दोनों इंडाइसेस में काफी मजबूती देखने को मिलेगी आपको। तो bank nifty में यहाँ पे 46,500 ये यहाँ तक आपको अपसाइड इंट्राडे या डे ट्रेडिंग में दिख सकता है, ये आपका रेजिस्टेंस एरिया है। और ऑप्शंस के तौर से देखें तो एक सपोर्ट धीरे धीरे 46,000 के आसपास उभरते हुए दिख रहा है। तो 45,900 का सपोर्ट में लेके चल रहा हूं और ऊपर में पॉजिटिव व्यू मेंटेन करके चल रहा हूं बैंकिंग में, जहां पे पीएसयू बैंक्स काफी लीडरशिप ले रहे स्टॉक्स। तो यहाँ पे मुझे आज भी मेरा मानना है कि पीएसयू बैंक्स का ही दिन रहेगा और bank nifty ऊपर में 46,500 तक छू जाएगा।
डन सर, बिल्कुल आपने सर वही बात रखी जो भी हम भी थोड़ा एनालिसिस कर रहे थे। थैंक यू वेरी मच. आपके वही पॉइंट है वो इस वजह से क्योंकि मैं आप सब लोगों से ही सीख रहा हूँ और मैंने बहुत सीखा है ET Now Swadesh में। आपको फ्रैंकली बता रहा हूँ, आप सबसे, आप सब लेवल्स देखते थे, सब चीज़ें देखते थे, हम भी धीरे धीरे करके थोड़ा सीखे हैं। इक्कीस आठ सौ का आज हम भी वेट करेंगे, अगर ये पार हो जाता और आज हमको पहले पंद्रह बीस मिनट मिल जाते हैं तो फिर इसको हम ज़रूर आपके सामने और कुछ अच्छे सौदे भी रखेंगे। आपने भी कहा bank nifty को बाय करो। अक्षय जी एक बार मेरे को अपने ज़रा शेयर्स भी बता दोगे साथ साथ ही?
तो दोनों शेयर बाय की तरफ है। पहला जो स्टॉक चुना है वो है BHEL Bharat heavy electricals. तो बीएचएल आप देखिए कल का ट्रेडिंग काफी सपाट था, बजट में काफी पॉजिटिव्स की बात हो चुकी है भेल के लिए। अभी तक स्टॉक ने कल मूवमेंट नहीं करा है, लास्ट हाफ एन आवर में थोड़ी सी मोमेंटम पिकअप हुई थी। तो मेरा मानना है कि भेल यहाँ से एक अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी दे रहा है। 220 का सपोर्ट बेस बनते हुए दिख रहा है। तो आपको डे ट्रेडिंग या शॉर्ट टर्म के लिए दो का स्टॉप लॉस बनाना है। ट्रेंड अभी भी स्ट्रांग है, मैं 240 से 250 तो 245 के टारगेट से मैं प्रोजेक्ट कर रहा हूँ भेल में शॉर्ट टर्म के लिए। तो पहला कैंडिडेट बाई की तरफ है भेल और दूसरा है ग्रैनुअल्स। अब ग्रैनुअल्स की भी आप चार्ट स्ट्रक्चर देखें तो बहुत ही स्ट्रांग है, बस गए 5-6 दिन में एक सपोर्ट बेस बनता हुआ दिख रहा है चार्ट पे, जो करीबन 410 के आसपास है। मेरा मानना है कि ये स्टॉक उछलेगा, शायद आज ही हो तो मोमेंटम पिकअप होगा। आज मार्केट्स भी वैसे आज काफी पॉजिटिव है। ग्रैनुअल्स ने अभी तक फरवरी सीरीज में कुछ ज्यादा तेजी दिखी नहीं है, आ, आपको जल्दी दिख जाएगी। तो ग्रैनुअल्स आप बाय करके चले, टारगेट बना के चले 445 की और स्टॉप लॉस बनाए ये ट्रेड में 397 की।
इंटरेस्टिंग सर, आपकी एक सरकारी कंपनी से थोड़ा हौसला बुलंद ये हो रहा है कि अभी भी सरकारी कंपनीज में काफ़ी दम है। BHEL सर ने पहला ट्रेड दिया है, आप इसको ध्यान रखिएगा। ग्रैनुल्स इंडिया दूसरा शेयर है। टिपिकली ग्रैनुल्स वैसे तो एक्सपायरी का शेयर है, लेकिन आजकल इसकी थोड़ी तासीर सी बदल गई है। ये कभी भी चलता है तो इसका तीन चार दिन का अफेक्ट आता है, तो आप इसके लिए भी तैयार हो जाएगा। 445 है और ये अच्छा एग्रेसिव और डिफेंसिव का कॉम्बिनेशन है जो अक्षय पी भागवत ने आपके सामने रखा है। तो ये दो शेयर हो गए जिस पे आप एक बार ट्रेड ले सकते हैं। ऑलरेडी उन्होंने bank nifty पे भी बाय बोला हुआ है, तो bank nifty छियालीस पाँच सौ उनका, छियालीस आठ सौ हमारा टारगेट है। आप एक बार इस पर ध्यान रखिए। और हमको ऐसा लगता है कि Nifty को एक बार अगर 800 आज मिल जाए गैप के साथ तो थोड़ा और चल जाए तो फिर सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो bank Nifty, BHEL, Granules India, तो ये आपके लिए आज के सौदे हो गए तैयार। आयुष मेहता भी इस बीच मेरे साथ जुड़ चुके हैं। Ayush sir, thank you very much समय देने के लिए। सर कल थोड़ा ना मैंने आपको भी मिस किया Budget के दौरान, लेकिन कोई बात नहीं सर, अभी जुलाई में वापस आ रहा है, इसी साल ही है, तो आप हमारे साथ ज़रूर रहिएगा। मैं आपको इनवाइट अभी से कर देता हूँ आयुष, तो आप हमारे साथ ज़रूर रहिएगा। और अच्छा, आप मेरे को ज़रा अपने शेयर्स बता दीजिए, आज के ओपनिंग ट्रेड कौन से हैं।
डन डिम्पी जी, बिल्कुल जुलाई में हम बिल्कुल साथ में ही रहेंगे।
Thank you, thank you sir.
आज के मेरे यहाँ से दो बाय कॉल होंगे। फर्स्ट बाय कॉल होगा मेरा हेक पे। अगर हम हेक की बात करें तो इसमें एक हंड्रेड डे मूविंग एवरेज से सपोर्ट दिया है। काफी टाइम से स्टॉक एक रेंज में चला था जिसमें नीचे का सपोर्ट लेवल था हंड्रेड डे मूविंग एवरेज और ऊपर में था फिफ्टी डे मूविंग एवरेज जो था सत्रह सौ सत्तर का। और कल स्टॉक ने उसके ऊपर निकल के क्लोजिंग दी है और अच्छा ब्रेकआउट दिया है। एक रेंज का ब्रेकआउट है प्लस एक पॉजिटिव आरएसआई क्रॉसओवर हमें देखने मिला है। तो और जैसे ही ये स्टॉक अठारह सौ रुपए के ऊपर निकल के ट्रेड करेगा, इसमें एक बड़ी रैली की शुरुआत होगी। प्लस इसके मंथली चार्ट में एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन है। तो मुझे लगता है हेक को यहाँ से आपको बाय करना चाहिए फॉर अ टारगेट ऑफ 1880। यहाँ पे जो आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा वो 1740 का होगा। सेकंड स्टॉक होगा मेरा ग्लैंड। अगर हम ग्लैंड की बात करें तो इसकी डेली चार्ट पे एक पेनेंट पैटर्न का फॉर्मेशन है, एक कप एंड हैंडल का फॉर्मेशन है। इसके सिक्सटी डे मूविंग सिक्सटी मिनट्स के चार्ट में जो है कि इंटायर चार्ट है, एक फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट हम इस स्टॉक में देख चुके हैं एक वीकली चार्ट पे। तो मुझे लगता है ग्लैंड को यहाँ से हमें बाय करना चाहिए फॉर अ टारगेट ऑफ 2070। यहाँ पे जो आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा वो 1940 का होगा।
ठीक है, डन। सर एक तो आप एच ई जी दे रहे हैं। अच्छा, एक मेरे को ना आज बहुत प्यारा लग रहा है कि दोनों ही हमारे मेहमानों ने ना थोड़ा आपको वैसे दे रहे हैं, थोड़ा सा डिफेंसिव, थोड़ा सा एग्रेसिव। देखो B H E L aggressive shares में अब गिना जाता है, लेकिन थोड़ा सा डिफेंसिव ग्रैनुलस की तासीर है। और ऐसे ही आयुष ने भी दिया, आपको एच ई जी दिया। एच ई जी बहुत तेज़ चलता है, और एक एच ई जी का भाई भी बताता हूँ ग्रेफाइट, आप साथ में उसको भी लगा के रखना, ठीक। तो कुछ कुछ ऐसे शेयर्स आपको, दूसरा है ग्लैंड, ग्लैंड फार्मा, तो ये थोड़ा सा डिफेंसिव जैसा शेयर है क्योंकि फार्मास्यूटिकल्स का हो गया अपना पुराना क्लासिकल नेचर। तो आज का दिन ना आपको डिफेंसिव कम अग्रेसिव होना है, जोश भी रखना है लेकिन होश भी नहीं खोना। तो ये कुछ कुछ आज के ट्रेडिंग कॉल्स में हमको अच्छे से समझ में आ रहा है। एक काम करते हैं, पूजा त्रिपाठी और शरद दुबे मेरे दो सहयोगी हैं, बहुत ही मेहनत करते हैं। कल रात को नौ बजे तक बाकायदा ऑफिस में थे, उन्होंने बहुत मेहनत की। पूजा से हम जरा अर्निंग्स के बारे में पता करते हैं, फिर हम शरद को भी जरा दिखा देते हैं स्क्रीन पर, और शरद आपको जरा बता देंगे खबरों वाले शेयर्स। देखिए इस तरह के बजट के माहौल में खबरों वाले शेयर्स ढूंढना भी ना अपने आप में एक चैलेंज वाली बात होती है। तो एक काम करते हैं, पहले जरा शरद, पूजा से हम अर्निंग्स वाले शेयर पता करते हैं, फिर शरद से खबरों वाले शेयर्स पता करेंगे। पूजा गुड मॉर्निंग। दिल्ली में ठंड है क्या अभी भी? हमको कल परसों आना है वापस से, ठंड है काफ़ी अभी भी?
बारिश हो रही है।
<laughs> जी, दिल्ली में ठंड है अभी। कल परसों तो बारिश भी काफ़ी तेज़ हुई थी, इनफैक्ट कल तक ही बारिश हुई थी, आपने देखा ही था।
हाँ।
आ, आज थोड़ी ठंड कम है लेकिन फॉग अभी भी है, तो आप जब आएंगे तो शायद आपको भी वो ठंड अभी मिले इस समय।
अच्छा है कई बार, अच्छा है, अच्छा है कि कम से कम एक हफ्ता हम दिल्ली में नहीं थे, बड़ा खतरनाक मौसम है वहाँ पे।
डिम्पी डिम, डिम्पी ठंड ज़्यादा तो यही रुक जाइए ना कुछ दिन और।
नहीं नहीं, हम ठंड झेल लेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है, ठंड झेल लेंगे हम, कोई बात नहीं।
बहुत बहुत ठंड थी।
<laughs> पूजा अर्निंग्स, अर्निंग्स नहीं, आप अर्निंग्स बता दो, नहीं तो ये तो मेरे को रुकवा ही देंगे।
कहते हैं ना कुछ दिन तो गुजारिए गुजरात में।
आप अर्निंग्स बताओ पूजा जल्दी से।
<laughs> जी बिल्कुल। तो नतीजा की बात करें तो ज़्यादातर नंबर्स जो थे वो मजबूत आए हैं और मिड कैप स्पेस से नंबर्स देखने को मिले, ज़्यादातर नंबर्स मजबूत थे। शुरुआत रेलवे कंपनी टेक्समैको रेल से करें तो बेहद ही स्ट्रॉन्ग नंबर्स हर फ्रंट पर। आय में 40 परसेंट की ग्रोथ आई है, कामकाजी मुनाफा सैंतालीस परसेंट बढ़ा है कंपनी का और मुनाफे में एक सौ चौरासी परसेंट की बढ़त कंपनी ने दर्ज की है। तो हर फ्रंट पर नंबर्स अच्छे हैं। जुपिटर वैगन्स के भी नंबर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रहे हैं। आय में करीब 40 परसेंट की ग्रोथ, कामकाजी मुनाफा 55 परसेंट बढ़ा कंपनी का और मार्जिन भी देखेंगे तो 12.4 परसेंट से बढ़कर 13.9 परसेंट आए हैं। इंडियन होटल्स के लिए वैसे भी सीजनली अच्छा क्वार्टर होता है ये और हमने नतीजों में भी ये चीज़ देखी है। आय में 16 परसेंट की ग्रोथ, मुनाफा भी 18 परसेंट से बढ़ा कंपनी का। स्पेशली मार्जिन के फ्रंट पर नंबर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग आए हैं, 35.4 परसेंट से बढ़कर 37 परसेंट के मार्जिन के नंबर्स कंपनी ने पोस्ट किए हैं। स्पेंसर रिटेल के नंबर्स अगर देखेंगे तो on the face of it आपको नंबर्स कमजोर नजर आएंगे क्योंकि इस बार भी कंपनी ने घाटा ही दर्ज किया इक्यावन करोड़ का, लेकिन आप इनके मार्जिन को अगर देखेंगे, कामकाजी मुनाफा अगर देखेंगे तो वो बेहद ही स्ट्रांग हैं और पिछले काफ़ी तिमाही बाद एबिटा प्रॉफिट में आई है कंपनी, इसलिए हम नंबर्स को स्ट्रांग बोल रहे हैं। आय में भी दो परसेंट की बढ़त हुई है और पिछले साल दो करोड़ का एबिटा लॉस था, इस बार अठारह करोड़ करोड़ का एबिटा प्रॉफिट कंपनी ने दर्ज किया है। ग्रीन प्लाई इंडस्ट्रीज के भी नतीजे मजबूत, आय में 45 परसेंट की ग्रोथ, कामकाजी मुनाफा चौरानवे परसेंट बढ़ा है कंपनी का, मुनाफे में जरूर 25 परसेंट की गिरावट दर्ज हुई है, लेकिन ओवरऑल नंबर्स मजबूत नजर आ रहे हैं। अब बात करते हैं कमजोर नतीजों की। गोदरेज एग्रोवेट के नंबर्स काफ़ी कमजोर हैं, इनके कुछ सेगमेंट ने काफ़ी खराब प्रदर्शन किया, स्पेशली एस्टेक लाइफ साइंसेज में मैनेजमेंट ने खुद ही कहा है कि कमेंट्री वहां पर कमजोर देखने को मिली, स्लो डाउन दिखाई दे रहा है, इसलिए आय सपाट थी। आपको मार्जिन ज़रूर बढ़े हुए नजर आएंगे, लेकिन प्रॉफिट भी अगर देखेंगे तो वहां पर भी 27 परसेंट की गिरावट इस बार कंपनी ने दर्ज की है। और एम्फेसिस के भी नतीजे अगर तिमाही दर तिमाही हम बात करेंगे तो कमज़ोर नंबर्स आए हैं, आय में करीब दो परसेंट की ग्रोथ, लेकिन मुनाफा घटा है कंपनी का और मार्जिन भी 15.5 परसेंट से घटकर 14.9 परसेंट के।
बहुत ही शानदार। और इस बीच यूपीएल के भी नंबर आएंगे, आज हम उसको भी स्टडी करके आपके सामने रखें। हमने इसका अनुमान भी बना रखा है, वो कार्यक्रम के दौरान आगे हम लेंगे। लेकिन ये अर्निंग्स आपने अच्छे से हमको नोटिस करवा दिए। एक प्लेट अगर आप दिखा सकें तो कि कौन से अच्छे हैं और कौन से ख़राब हैं, तो थोड़ा काम बन जाएगा आपका और हमारा दोनों का, और हम फोटो भी खींच सकते हैं। ये है वो नंबर्स की प्लेट। अब आप क्या करो ना, इसको सिर्फ लिख लो, अपने आप फोटो खींच लो। इससे होगा क्या है ना, आपको पता रहेगा कि अच्छा किसके नंबर अच्छे हैं किसके बुरे हैं। बुरे वालों को दूसरे नज़र से देखो, अच्छे वालों को दूसरी नज़र से देखो, और जो अनुमान के मुताबिक आए उनको भले छोड़ना तो छोड़ भी दो आप, तो आपका ना इससे काम बनेगा काफ़ी हद तक। तो ये हम प्लेट आपके लिए हर रोज़ लेके आया करेंगे जब तक अर्निंग्स चल रही हैं। अब मैं अपने सहयोगी शरद को भी अपने साथ जोड़ लेता हूँ। शरद आपको ये बताने वाले हैं, एक तो कल एक तारीख थी, आपको पता ऑटो सेल्स के नंबर आए कि, लेकिन बजट की चर्चा हो रही थी तो ऑटो सेल्स के नंबर आपको पता ही नहीं लगे होंगे। तो शरद आपको ऑटो सेल्स के नंबर भी बताएंगे, साथ ही खबरों वाले शेयर्स भी बताएंगे। शरद ठीक है, पहले ऑटो सेल्स के नंबर के साथ शुरू करें। Good morning.
Good morning Dimpy. तो सबसे पहले अगर बात करें तो अबव एस्टिमेट्स के जो जनवरी के आंकड़े आए हैं, यहाँ पे देखें तो M N M auto, Tata Motors की जो पैसेंजर व्हीकल है और आयशर के रॉयल एनफील्ड और टीवीएस मोटर के जो नतीजे आए हैं वो जो है बेटर देन एस्टिमेट्स आए हैं। इनलाइन की बात करें तो बजाज ऑटो, एम एन एम की जो ट्रैक्टर सेगमेंट है और हीरो मोटोकॉर्प ने दिया है। अगर बात करें अनुमान से कम के जो स्टॉक्स आए हैं, जहां पे उनके जो नंबर्स आए हैं वो है टाटा मोटर्स कमर्शियल व्हीकल, एस्कॉर्ट्स और अशोक लीलैंड। तो ये सारे स्टॉक्स जो हमारे स्क्रीन पे हैं, इन स्टॉक्स को जो है आप इसका रिकॉर्ड कर सकते हैं और आप इसका जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इंपॉर्टेंटली जो है इन स्टॉक्स से जो है आज मूवमेंट भी देखने मिल सकता है। एंड ऑफकोर्स डिम्पी ने कहा था कि जो रोल ओवर्स आए थे लास्ट वीक, हमने देखा था ऑटो सेगमेंट में, सीमेंट सेगमेंट में, वहाँ पे भी जो है स्ट्रॉन्ग रोल ओवर्स देखने मिले थे। तो ये तो आपका पूरा स्नैपशॉट हमने बता दिया आपको जनवरी के सेल्स डेटा पे।
खबरों वाले शेयर्स भी बता दो आप।
जी बिल्कुल, आ, कल साढ़े तीन बजे Paytm का कॉन कॉल हुआ था। हालांकि जो मैनेजमेंट की टोन थी वो थोड़ी कमज़ोर थी। उन्होंने कहा कि Paytm पेमेंट्स बैंक के साथ वो काम नहीं करेंगे और इम्पोर्टेंटली जो भी ट्रांजैक्शंस ऑलरेडी हो चुके हैं पेमेंट बैंक में, अब वो थर्ड पार्टी बैंक्स को अप्रोच करेंगे।
देखना चाहते हैं कि जो अर्ली मार्च से जो है नॉर्मलसी जो है, जो नॉर्मल प्रोसीडियर्स है वो वापस आ सकते हैं। हालांकि ऑफकोर्स डाउनग्रेड्स भी हमने देखा जो देखने मिलेगा ब्रोकरेजेस से। पीबी फिनटेक कल बड़ी ब्लॉक डील हुई थी, टेमासेक होल्डिंग्स पाँच परसेंट से ज़्यादा की स्टेक की बिकवाली की है, जिसका वैल्यू आता है दो हज़ार चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए। अब ऑफकोर्स जो बाइंग अब्जॉर्प्शन आई है वो फॉरेन फंड से आई है, जो कैपिटल ग्रुप रिलेटेड फंड्स हैं। TVS motor, EV auto related stocks में आज सेलिंग प्रेशर देखने मिल सकता है। अब इसके कारण ये है कि गवर्नमेंट ने जो फेम सब्सिडी है जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की होती है उसको घटा दिया गया है, ऑलमोस्ट 44 परसेंट घटा के 2671 करोड़ रुपीस कर दिया है वित्त साल 2025 के लिए। और ये लार्जली नोन था कि सब्सिडी जो है कम होने वाली है। तो डिमांड कैसे आता है ईवी व्हीकल का, स्पेशली टू व्हीलर्स का, आपके सेकेंड मंथ जो फेब्रवरी है और ऑफकोर्स जो ओला का जो आप इलेक्ट्रिक का जो डीआरएचपी उन्होंने ऑलरेडी फाइल किया है तो उसमें क्या मोमेंटम आता है, तो उसमें टीवीएस मोटर और ओला को भी ज़रूर अपने रडार में रखिएगा। एनएमडीसी की तीसरे तिमाही की अपडेट में सेल्स के आंकड़े की बात करें तो 19 परसेंट का ग्रोथ आया है और स्टॉक में जो एक अच्छी बाइंग भी आ रही है। इजी ट्रिप प्लानर्स यहाँ पे क्यूआईपी रेज करने के लिए इंपॉर्टेंट बोर्ड मीट रहेगी फरवरी सिक्स को। और एक इंटरेस्टिंग कंपनी है, 4200 करोड़ का इसका मार्केट कैप है प्राइम फोकस का, लेकिन जो चौंकाने वाली जो नंबर आई है वो है 4000 करोड़ वो रेज करना चाहते हैं। अगर मार्केट कैप 4200 करोड़ का तो रेज कर रहे हैं राइट्स इशू से 4000 करोड़ रुपए, और जो इशू प्राइस है नब्बे रुपये प्रति शेयर पे। तो इस स्टॉक पे भी ज़रूर आप नज़र रखिएगा कि आगे क्या होता है।
ठीक है शरद, बहुत मेहनत करके आपने सारी चीज़ें बताई हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं बता दूं, शरद ने ना न केवल इन स्टॉक्स को लिए बताया आपको मेहनत की है, बल्कि वो यूपीएल और टाटा मोटर्स का भी उन्होंने प्रीव्यू निकाला हुआ है। तो शरद आगे चल के कार्यक्रम हमारे साथ जुड़ेंगे, जो यूपीएल का प्रीव्यू देंगे, और सृष्टि को हम टाटा मोटर्स के नंबर्स के लिए भी जोड़ेंगे, वो भी आने वाले हैं। तो इन सभी खबरों पे आप आज ध्यान रखिएगा। Market back to the earnings पे आ गया है, क्योंकि बजट का इंपैक्ट कल ही कल में मार्केट ने डिस्काउंट किया है। मनीष जी।
निश्चित रूप से, और हमारे साथ अब सुमित मुलचंदानी जुड़ चुके हैं। सुमित, गुड मॉर्निंग। आज के लिए आपके टॉपिक्स क्या हैं?
Hi, good morning to all. तो दो बाय कॉल्स रहेंगे यहाँ पे। देखिए ब्रेकआउट स्टॉक्स को ट्राई किया है निकालने का। जो सबसे पहला स्टॉक है वो है बिरला कॉर्प।
हम्म।
देखिए एक वीकली ब्रेकआउट का कैंडिडेट है। अगर आप लोअर टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो 50 डे मूविंग एवरेज को अपना एक बढ़िया सा सपोर्ट बना के हर बार स्टॉक ने एक न्यू हाई की तरफ अप्रोच किया है। तो चैनल ब्रेकआउट भी आप बोल सकते हैं, हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन बना हुआ है यहाँ पे। और स्टॉक ने देखिए 1580 टू 1600 का जो जोन था वो एक वीकली रेजिस्टेंस था। अगर लास्ट टाइम भी देखेंगे तो सितंबर 2021 और उसके बाद फिर से जनवरी 22, यही पूरा रिजेक्शन एरिया था। लेकिन इस बार काफी अच्छा वीकली क्लोजिंग भी दे रहा है। तो बिल्कुल आप ये स्टॉक को अपना ऐड कीजिए। करंट मार्केट प्राइस है 1618, टारगेट रहेगा 1784 1890, स्टॉप लॉस आप मेंटेन कर सकते हैं 1480 का। जो दूसरा स्टॉक है वो है फोर्स मोटर्स।
फोर्स मोटर्स को आप देखिए काफी अच्छा एक बेस बनाया हुआ है थर्टी थ्री हंड्रेड का, और स्टॉक ने वहां से एक अच्छा खासा रिबाउंड दिया है विद द वॉल्यूम. परसों का वॉल्यूम चेक कीजिए, रिसेंटली अगर आप देखेंगे तो पिछले ऑलमोस्ट छह महीने का हाईएस्ट वॉल्यूम स्टॉक ने बनाया है। तो यहाँ पे बाय की अपॉर्चुनिटी हमें लग रही है। फोर जीरो फोर जीरो का करंट मार्केट प्राइस है, थ्री सिक्स फाइव जीरो का स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए for the target of four seven four zero and five one two four.
ठीक है, इंटरेस्टिंग है फोर्स मोटर। तो सर मेरे को आपको पता है, आपने कल परसों भी हमको नोटिस कराया था जिसका पहली बार ब्रेकआउट आ रहा था <clears throat> शेयर चला है। ये जो आप फोर्स मोटर की गाड़ी में बताता हूँ, आप ट्रैवलर देखते हैं, ट्रैवलर जो चलती है वो फोर्स मोटर बनाती है। एक बार ये एसयूवी लेके आए थे अमिताभ बच्चन, उनके ब्रांड एम्बेसडर हुआ करते थे, फोर्स वन के नाम से थी, हालांकि वो ज़्यादा नहीं चल पाई, लेकिन ट्रैवलर्स का आज तक कोई तोड़ नहीं ढूंढ पाया। तो इसलिए फोर्स मोटर इस मामले में नंबर वन रहती है, कमर्शियल सेगमेंट के अंदर है, नंबर्स थोड़े सेल्स के कम आते हैं। गोरखा बेसी की है वो थोड़ा, हालांकि जिनको शौक है इस तरह की गाड़ी चलाने का, लेकिन अगर आप गाड़ी से सीधा पहचानते हैं ना तो आपको कई बार ट्रेवलर्स को देख के पता भी नहीं लगेगा कि फोर्स मोटर बनाती है। आप कभी बुक भी करते हो ट्रैवलर बुक की है, एक्चुअली वो फोर्स मोटर की गाड़ी है और बहुत ही अच्छी बिकती है। तो ये आपके लिए शेयर हो गया।
आपके पास कौन सी है? गोरखा जीप? क्योंकि आप भी गाड़ियों के बहुत शौकीन हैं
नहीं, मेरे पास तो मेरे पास तो नॉन लिस्टेड एक कंपनी की गाड़ी है।
और दर्शकों को नहीं पता है, बट डिम्पी के जो बड़े सुपुत्र हैं जिनका नाम राम है, वो भी गाड़ियों के बहुत शौकीन हैं।
हाँ, बहुत शौकीन है वो, जो बचपन से बहुत शौकीन है।
हाँ
तो खैर वो एक अलग बात है।
<laughs>
तो बिरला कॉप और एक फोर्स मोटर जो है वो सुमित जी ने दिया। आयुष के कॉल्स एक बार वापस से स्क्रीन पे दिखा दीजिएगा। एच ई जी ग्लैंड फार्मा है। अक्षय की कॉल को भी स्पीड से दिखाइएगा स्क्रीन पर, वो है बी एच ई एल और ग्रैंडलस। तो ये कुछ एक ट्रेड है जो हम आपके सामने रख रहे हैं। आगे बढ़े, अब जरा ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स भी पता कर लेते हैं। वामाक्षी मेरे सहयोगी हैं, ये Budget के बाद की रिपोर्ट्स हैं, तो आप गौर से सुनेगा, समझेगा और हम भी आपके साथ ही समझते हैं कि इसमें कैसे क्या चीज़ बात रखी गई है। वामाक्षी गुड मॉर्निंग, बता दीजिए रिपोर्ट्स।
जी बिल्कुल, शुरुआत करते हैं हम Paytm के साथ। जेपी मॉर्गन की तरफ से रिपोर्ट आ रही है और ये हाईलाइट कर रहे हैं कि रेगुलेटर के एक्शन का इम्पैक्ट नज़र आ सकता है प्रॉफिट पूल, नेटवर्क इफेक्ट्स और क्रेडिबिलिटी पर। कंपनी अपना बिजनेस माइग्रेट करेगी दूसरे बैंक्स को और इसी के चलते इकोनॉमिक्स डाइल्यूट होते नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ नेटवर्क इफेक्ट्स पर भी इम्पैक्ट नज़र आ रहा है। नियर टर्म पर एक इम्पैक्ट ज़रूर आएगा और ये इम्पैक्ट मटेरियल होने की उम्मीद की जा रही है। जेपी मॉर्गन का ऐसा मानना है, जिसके चलते उन्होंने अपनी राय को डाउनग्रेड कर अंडरवेट की राय दी है और टारगेट प्राइस घटाकर छः सौ रुपये प्रति शेयर पर कर दिया है। इसके अलावा टाइटन पर हम फोकस करेंगे। जेफरीज का कहना है कि मार्जिन मिस कंपनी ने ज़रूर रिपोर्ट किया है, मगर जो 20% ग्रोथ कंपनी ने पोस्ट की है वो करंट कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी मजबूत नज़र आ रही है। आउटलुक को लेकर मैनेजमेंट काफ़ी कॉन्फिडेंट है और इनफैक्ट मजबूत एग्जीक्यूशन कंपनी ने की है ग्रोथ फ्रंट पर। वैल्यूएशंस ज़रूर काफ़ी एक्सपेंसिव है, मगर उन्होंने उनकी तरफ से होल्ड की राय आ रही है। टारगेट प्राइस उन्होंने घटाकर तीन हज़ार छः सौ रुपये प्रति शेयर पर कर दिया है।
इसके अलावा गोल्डमैन सैक्स का कहना है कि मजबूत ज्वेलरी कारोबार में परफॉर्मेंस जारी है, कंपेटिटिव इंटेंसिटी हाई नज़र आ रही है ज्वेलरी सेगमेंट में, मगर टाइटन मार्केट शेयर गेन उनका जारी है। इसके अलावा उनकी तरफ से खरीदारी की राय आ रही है, टारगेट प्राइस उन्होंने घटाकर फोर थाउजेंड सेवेंटी फाइव रुपीज़ प्रति शेयर पर कर दिया है। भारती एयरटेल पर सीएलएसए का कहना है कि क्वार्टर थ्री की अफ्रीका कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू और ईबिटा में 21 टू 23 परसेंट का उछाल नजर आया है, मगर फॉरेन एक्सचेंज पर एक हिट नजर आया है। इनफैक्ट अफ्रीका करीब 27 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूट करता है उनके कंसोलिडेटेड ऑपरेशंस की तरफ, मगर इंडिया का बिजनेस स्टॉक वैल्यूएशन को ड्राइव करता है। ओवरऑल सीएलएसए की तरफ से खरीदारी की राय आ रही है। डॉक्टर लाल पर गोल्डमैन सैक्स का कहना है कि वॉल्यूम ग्रोथ ज़रूर सबड्यूड रही है, पेशेंट वॉल्यूम ग्रोथ भी प्री कोविड लेवल्स के नीचे है, जिसके चलते बिकवाली की राय आ रही है। इंडियन होटल्स पर जेफरीज का कहना है कि मजबूत परफॉर्मेंस अभी भी जारी, स्टैंड अलोन ईबिटा अनुमान के मुताबिक कंपनी ने रिपोर्ट किया है और management double digit consolidated revenue growth expect करी है एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए। तो ओवरऑल इनकी तरफ से भी खरीदारी की राय आ रही है। मैक्स हेल्थ केयर पर पोफा की तरफ से रिपोर्ट आ रही है, ये हाईलाइट कर रहे हैं कि इन लाइन ईबिटा कंपनी ने रिपोर्ट किया है, नई कैपेसिटी की रैंपा के रैंपा पे की कैटलिस्ट रह सकती है स्टॉक के लिए। इनकी तरफ से न्यूट्रल की राय आ रही है। मैक्स हेल्थ केयर पर टारगेट प्राइस उन्होंने बढ़ाया है। फिनो पेमेंट्स पर सीएलएसए का कहना है कि ग्रॉस मार्जिन में मजबूती अभी भी जारी है, ट्रांजिशन जो स्मॉल फाइनेंस बैंक की तरफ कंपनी करेगी इसे और दो से टू एंड हाफ ईयर्स लग सकता है, जिसके चलते खरीदारी की राय आ रही है। टारगेट प्राइस उन्होंने बढ़ाया है। एम्फोसिस पर जेपी मॉर्गन का कहना है कि रेवेन्यू मिस और मार्जिन इन लाइन कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं। सिल्वर लाइन के एक्विजिशन के चलते मार्जिन पर 1.1 परसेंट का इम्पैक्ट ज़रूर नजर आया है, मगर इनकी तरफ से न्यूट्रल की राय आ रही है। और आखिर में हम फोकस करेंगे फाइव स्टार पर। नोमुरा का कहना है कि काफ़ी मजबूत क्यू थ्री नंबर्स कंपनी ने रिपोर्ट किए हैं, हाईएस्ट एवर क्वार्टरली प्रॉफिट यहाँ पर नजर आया है, एयूएम ग्रोथ काफ़ी मजबूत है और स्प्रेड्स में 10 बेसिस पॉइंट्स की इंप्रूवमेंट नजर आई है राइजिंग यील्ड्स के चलते। ओवरऑल खरीदारी की राय आ रही है इनकी तरफ से।
तो भसीन साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं और भसीन साहब को देखते हैं उनकी एनर्जी का लेवल क्या ज़बरदस्त रहता है। आप ये सोचो कि आज से करीब 24 घंटे पहले भसीन साहब हमारे साथ मुंबई में थे, बाज़ार के बारे में हमको गाइड कर रहे थे, अच्छे शेयर दे रहे थे। आज वो दिल्ली के गुड़गांव में है और साथ ही पूरे जोश के साथ है, पूरी एनर्जी के साथ है। भसीन साहब, मैं थोड़ा मार्केट के शेयर्स की क्वेश्चन बाद में पूछूं, पहले ये पूछ सकता हूं कि सर आप अगर बुरा ना माने तो आपकी डाइट क्या है सर? आप इतनी ऊर्जा, इतनी एनर्जी कहाँ से लेके आते हो सर? वो थोड़ा डाइट प्लान हमारे साथ भी शेयर कर दो।
गुड मॉर्निंग डिम्पी, आपको भी मनीष को भी।
Good morning,
हाँ देखिए, रात को आपके जाने के बाद दो वेबिनार किए, रात की फ्लाइट पकड़ी, मौसम खराब था, एक बजे पहुंचा, लेकिन आपके शो पे वापस है।
Good morning sir.
thank you very much sir.
<clears throat> ऊर्जा की एनर्जी है, ऊपर ऊपर वाले में विश्वास और इंडिया में बुलिश, दोनों चीजें रखेंगे, पॉजिटिव सेंस ऑफ माइंड रखेंगे तो धन के साथ वैभव भी आएगा और आपके पास संतुलन आएगा। ये तीनों चीजें रखनी है। डाइट तो भगवान की देन है सर, आप अपने आप डिसिप्लिन रखेंगे तो ठीक रहेंगे। तो शेयर बाजार is not only a stepping stone to create money, it's also ये एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जो लाइफ के साथ कोऑर्डिनेट करता है।
बिल्कुल। हम्म।
लाइफ जैसे है अप्स एंड डाउन, वैसे ही शेयर बाजार भी अप्स एंड डाउन।
ठीक।
बिल्कुल सर,
मैं ना एक बात भसीन जी के बारे में बोलूँगा, कई बार ना हम सब Share Market में हम एनालिस्ट वेनालिस्ट होकर रुक जाते हैं। एक्चुअली में ना हम सब एनालिस्ट नहीं हैं। हो सकता है हम हम सब वो सब लोग हों। देखिए बहुत सारे लोग आते हैं जब टेलीविज़न देखते हैं ना तो किसी ना किसी का सहारा ढूंढते हैं। अगर आप किसी की भी मदद किसी भी रूप में करें ना तो आप भगवान का ही काम कर रहे हैं। अब देखो ना, कोई आदमी बहुत मेहनत से पैसे कमा के कमाना चाहता है और अपने पैसे को मार्केट के अंदर लगाना चाहता है, अगर अच्छा गुरु नहीं होगा तो पैसे चले जाएंगे और वो मेहनत के पैसे चले जाएंगे।
बिल्कुल।
तो मेरा मानना है कि जो मार्केट है ना, ये एक सोशल सर्विसेज का भी कॉज है। आप आएँ और अच्छे से गाइडेंस करें अपनी पढ़ाई से लोगों से, अगर आपको भगवान ने वो ज्ञान दिया है तो, तो आप लोगों की बहुत हेल्प कर रहे हैं। तो ये मेरे को लगता है भसीन साहब बिल्कुल उसी तर्ज पर ही हैं। इनको भगवान ने आशीर्वाद दिया, कृपा बरसाई, तो अब लोगों की हेल्प कर रहे हैं। और सभी मेहमानों के लिए बोलूंगा, सिर्फ भसीन साहब के लिए नहीं, सभी मेहमानों के लिए। भसीन साहब जरा मार्केट आ जाएगा ना बाईस हज़ार दो सौ तक इस बार की सीरीज की एक्सपायरी तक?
<clears throat> डिम्पी जी देखिए, एक दो तीन चीजें बहुत पॉजिटिव हो गई। बॉन्ड यील्ड घटने शुरू हो गए, फेड की तरफ से डविशनेस आ गया और डॉलर और वीकर हो गया।
हम्म
मुझे कोई दो राय नहीं कि जो अंडर ओनरशिप है बैंक्स का पर्टिकुलरली, क्योंकि अब लार्ज कैप बैंक्स में पैसा जाएगा और एफआईएस का जो नजरिया था वो फॉर व्हाटएवर रीजन वो बदलेगा। और बाकी आपको बताऊं तो रिटेल मार्केट तो बहुत स्ट्रांग चल रही है, रिटेल फ्लोज और आपके पीएसयू बैंक्स, पीएसयू के स्टॉक्स के देखिए कहां और 10-10 20-20 साल के हाईएस्ट पे है। तो आई थिंक 22,200 भी एक नंबर है। हाँ, थोड़ा सा यहाँ पे आपको कॉशन भी रखना चाहिए because making money has become very easy, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग के साथ मुझे अब लार्ज कैप पे बहुत अच्छा फोकस दिख रहा है और मुझे लगता है न्यू हाई जरूर बन जाएगा।
ठीक है भसीन साहब, शेयर्स भी बता दीजिए अगर हैं तो आपके।
हाँ, आपको ये बता दूं, कल आपको और दो दिन तीन से कह रहा था हुडको हुडको हुडको, देखिए हुडको और NBCC कहां से कहां।
हम्म
कल हुडको 20% सर्किट पे था।
हम्म
Low cost housing, change in business model, इसका मतलब पीएसयूज भी बहुत ज्यादा अडेप्टेबिलिटी की तरफ है और वी शुड गिव क्रेडिट कि इतनी बड़ी इंस्टीट्यूशंस कैसे अडेप्ट कर रही हैं और सर्कमस्टांस के साथ के साथ बदल रही हैं। आज के लिए मुझे दोनों लार्ज कैप, तीनों लार्ज कैप पिक्स हैं। ग्रासिम जिसके नंबर्स बहुत अच्छे थे और जो बीएसएफ में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है, 2100 पे लीजिए, 2065 का स्टॉप लॉस, 2300 का टारगेट। नेस्ले मैंने दो तीन दिन पहले भी कहा, नेस्ले के 7 तारीख को रिजल्ट है और अगर कोई एफएमसीजी स्टॉक आउट परफॉर्म करेगा वो नेस्ले है। कल आपने देखा है मिल्क डेयरी प्रोडक्ट्स पे बहुत ज्यादा रियायत भी दी है, प्लस उसको बढ़ावा दिया है। अब direct beneficiary of that becomes Nestle.
और आपके पास एक क्वालिटी स्टॉक है, ये अब वन रुपी पेड अप हो गया है और मुझे इसमें न्यू हाई दिखता है। साढ़े सत्ताईस सौ पहला target, I don't rule out के तीन हजार भी आ जाए नेस्ले में over the next six month. And last but not least, as a proxy to fall in oil और वीक डॉलर, मेटल्स बहुत अच्छा करेंगे और सबसे बड़ा प्ले है JSW, best integrated steel plant in India और ऑल सिनर्जीज गोइंग। आठ सौ रुपए में लीजिए, stop loss of seven seven seventy five and target of nine hundred.
सीधे तौर पे तो जेएसडब्ल्यू स्टील में खरीदारी करने की सलाह, 900 का टारगेट 775 का। सर कल आपने Budget से पहले लास्ट सवाल होगा भसीन सर, कल Budget से ठीक पहले आपने कहा था कि NBCC को मैंने जोर से कहा था तीस बत्तीस सौ लगातार चल रहा, कल भी हमने देखा कि करीब बारह तेरह परसेंट की मजबूती देखने को मिली, 145 के आसपास का है। अगला लक्ष्य क्या होगा सर? जो लक्ष्य आप बता रहे हो सब हासिल होता जा रहा है शेयर में। तो
देखिए NBCC उनको मेरे बहुत मन के अजीज हैं और मैं इनको बहुत साल से सेक रहा हूँ। ये जैसे आप कहते हो ना, हम अपनी फैमिली मेंबर्स के हर उतार चढ़ाव को बर्दाश्त करते हैं, इनके विम्स एंड फैंसीज मैंने बहुत बर्दाश्त किए। मेरे लिए तो sky is the limit Manish ji, <laughs> क्योंकि मैं एज ए डिस्क्लोजर ये दोनों मेरे पास चार पांच साल से है और अंडर परफॉर्मेंस क्या पता था कि छह महीने में ही आउट परफॉर्मेंस हो जाएगी। अभी भी ये बहुत अट्रैक्टिव प्लेस है क्योंकि टीयर टू टीयर थ्री में जिस तरह से आप कंस्ट्रक्शन और एक्टिविटी देख रहे हैं, देखिए NBCC is a pure play on execution, वो आपको ग्यारह बारह परसेंट मार्जिन पे काम करता है और साथ में जितना आपको पता है, शायद पता ना हो कि अमरपाली की जितना था वो सारी इन्वेंट्री इन्होंने लेके सब बेच दी और अब इनके पास नौरोजी नगर या जो भी है, you know जिसको इनकैश करना था सब इनकैश कर दिया। तो एक सौ पचहत्तर का टारगेट मैं कह सकता हूं एज ए डिस्क्लोजर, ये दोनों मेरे स्टॉक्स मेरे पोर्टफोलियो में है और मेरी कोई इंटेंशन नहीं कि जल्दी इनमें से या बेचूं या कोई फेरबदल करूं। आप अपना डिलीजेंस चेक्स प्लीज कीजिए।
शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. थोड़ा आप, आप आराम भी कीजिए, आप रात को लेट पहुंचे और आपने अच्छे से शेयर्स दिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you very much sir, thank you. आगे बढ़ते हैं, कुछ हम ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स अभी मीमाक्षी हमको बता के गई थी। एक बार जरा जेफरीज की रिपोर्ट अगर आपके पास है तो एक बार स्क्रीन पे दिखा सकते हैं, जिसमें कुछ शेयर्स वगैरह लिखे हैं और उन्होंने बजटिंग के हिसाब से बताया। अगर है तो फिर लेके आइए, अगर नहीं है तो फिर मैं कुछ और पता करता हूँ। एक बार ज़रा है तो इस रिपोर्ट को जरा एक बार दिखाइए तो, जेफरीज की रिपोर्ट को। ठीक है, नहीं तो एक काम करो, पहले Paytm पे ही आ जाते हैं। Paytm की काफ़ी पिटाई हो रही है, ज़ोरदार पिटाई हो रही है। Paytm वाले भी शीट से अगर है तो ग्राफिक्स की वो भी लेके आइएगा ज़रा। सुमित जी एक बार ज़रा चेक करना Paytm और कहाँ तक जा सकता है नीचे।
डिम्पी जी, एक सिंपल सी लैंग्वेज में बोला जाता है previous resistance will act as a current support. तो कल का जो क्लोजिंग है दैट वाज अराउंड 600, जो प्रीवियस एक सपोर्ट मुझे दिख रहा है वो करीबन 550 से 560 का है। तो अगर स्टॉक का आज भी जो लोअर सर्किट का एक एक्सपेक्टेशन है अगर उसके नीचे सस्टेन कर रहा है तो फिर स्टॉक और नीचे जा सकता है टिल द लेवल्स ऑफ 470, लेकिन पहला सपोर्ट जो रहेगा वो करीबन 550 के आसपास।
ठीक है, डन। इसके अलावा मेरे को कुछ एक दो शेयर और पता करने जिसमें कल मार्केट के अंदर अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा था। एक बार जरा आप दिखाएंगे जीआईसी हाउसिंग, कल की क्लोजिंग काफ़ी अच्छी हुई है। ये हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज थोड़े री रेट हो सकती हैं। एक बार अक्षय आप चेक करके बताएंगे जीआईसी हाउसिंग को क्या करना चाहिए आज।
जी बिल्कुल डिम्पी जी, कल बहुत ही स्ट्रांग मोमेंटम गेन करा था डे ट्रेडिंग में। प्रीवियस स्विंग हाई जो 270 था उसको बहुत तेजी से पार करा है, तो चार्ट सेटअप बहुत ही स्ट्रांग है, मोमेंटम ड्रिवन काउंटर है। आपके टारगेट एरिया करीबन 320 से 325 बनेंगे, पर शॉर्ट टर्म के लिए। डे ट्रेडिंग के लिए हल्का सा एक रेजिस्टेंस है तीन सौ, दो सौ अस्सी के आसपास, पर आप इसे होल्ड करके चले 320 325 ही आपके टारगेट एरिया बनेंगे। स्टॉप सपोर्ट है करीबन 260 का, तो आपका स्टॉप लॉस सपोर्ट के नीचे रहेगा। 325 का टारगेट के लिए आप वर्क कीजिए।
बाय और होल्ड की हमने स्टैम्प इसलिए लगाई है, बाय नए वालों के लिए, होल्ड पुराने वालों के लिए। 325 तक का टारगेट आ सकता है जीआईसी के अंदर, ये आपकी लिस्ट में होना चाहिए शेयर। और काफ़ी सारे शेयर ऑलरेडी अक्षय ने पता पहले भी बताया आपको, बीएचईएल और ग्रेनुल्स उनकी लिस्ट में है, आप वो भी नोट करके रखेगा। जेफरीज की जिस रिपोर्ट की मैं बात कर रहा था, उन्होंने बजट के बाद अपना एनालिसिस किया हुआ है और उस रिपोर्ट के अंदर उन्होंने कुछ शेयर्स के नाम भी दिए हैं। मैं जरा आपको स्क्रीन पर दिखाता हूँ, आप भी उसको जरा देखेंगे तो आपको ठीक लगेगा। उन्होंने कहा कि जो पीएसयू बैंक है वो आप, आपके लिस्ट में एक बार देखेंगे, बजट को लेकर, कैपेक्स को लेकर एल एंड टी में वेटेज की उनकी बढ़ोतरी हुई है। जल्दी जल्दी स्पीड से चलाते हैं ये सारे पॉइंट्स ताकि उसमें थोड़ा और क्लियर होता जाए।
और आपका एक पसंदीदा शेयर किया इंडस्ट्रीज को उन्होंने जो है ना पोर्टफोलियो में शामिल है।
के आई इंडस्ट्रीज को बुलिश रखा, कल मैनेजमेंट भी थे हमारे साथ, हाँ काफ़ी थे, और उन्होंने रियल एस्टेट ऑटो शेयर्स के लिए भी अपने आप को पॉजिटिव बताया।
मैनेजमेंट काफ़ी पॉजिटिव थी इसको लेके।
एक काम करते जरा एल एंड टी पता करते हैं, पोस्ट नंबर्स ना काफ़ी तेजी से टूटा था। एक बार आप चेक करेंगे आयुष एल एंड टी के चार्ट, ये नंबर्स के बाद टूट गया था क्योंकि गाइडेंस उतनी अच्छी नहीं आई थी। कल भी इसने पार्टिसिपेट नहीं किया। इसका कहीं नियर टर्म बॉटम बन रहा है क्या एल एंड टी का? ये है पीएमएस का शेयर, ट्रेडिंग नहीं करेंगे, लेके रखना चाहते हैं।
Definitely Dimpy ji, no doubt L N T ने काफी टाइम से हमेशा अच्छा परफॉर्म किया है। लास्ट तीन दिन से थर्टी सेवन हंड्रेड के ऊपर के लेवल से रेजिस्टेंस फेस करी है, प्रॉफिट बुकिंग की है और अराउंड थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास की क्लोजिंग दी है। अ, इसमें जो नीचे का सपोर्ट जोन बन के आता है वो है थर्टी टू एट फाइव का लेवल्स का, जो तकरीबन और सौ रुपए के नीचे के आसपास है। और कल का जो सपोर्ट पॉइंट है थर्टी थ्री सेवेंटी का, तो मुझे लगता है अगर थर्टी थ्री सेवेंटी से लेकर नीचे थर्टी टू एटी के रेंज में कहीं पे भी मिलता है तो इस स्टॉक को डेफिनेटली ऐड करना चाहिए। जैसा कि आपने कहा, इसको पोर्टफोलियो का स्टॉक रखना चाहिए।
टेक्समैको रेल एक बार जरा दिखा सकते हैं। कल जब वैगन्स की बातचीत हो रही थी कि वो बदले जाएंगे चालीस हज़ार वंदे भारत के और तीन कॉरिडोर बनने जा रहे हैं नए एनर्जी के हिसाब से, तो टेक्समैको रेल के नंबर्स भी आए हैं। अगर आप स्क्रीन पर नंबर्स भी दिखा सकते हो तो दिखा दीजिएगा। इनका प्रॉफिट 26 करोड़ हो गया, एक सौ चौरासी परसेंट बढ़ा है। आपको स्क्रीन पे देखिए, इसका आय 43 परसेंट बढ़ी है, इसके मार्जिन्स में इंप्रूवमेंट हुआ है चौबीस चौबीस बिप्स का। तो एक बार सब कुछ आपके स्क्रीन पर आएगा। टेक्समैको रेल चेक करेंगे सुमित।
डिम्पी जी, ऑल ओवर स्ट्रक्चर अभी भी पॉजिटिव है, लेकिन एक न्यू एंट्री के लिए मैं फिलहाल थोड़ा सा वेट करूंगा क्योंकि कुछ नेगेटिव फॉर्मेशंस हैं कैंडलस्टिक में, लेकिन जिनके पास पुराना है आप अभी भी एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बने रहिए। Trailing stop loss will act as 197 levels. तो अगर 190 की लेवल्स कहीं पे ब्रेक हो रही है तो फिर ओवरऑल एक एग्जिट का रहेगा, लेकिन टिल द टाइम आप होल्ड रखिए। और जो 200 197 का लेवल्स है, अगर यहाँ पे मुझे कहीं पे पॉजिटिव मूवमेंट फिर से बनती हुई दिख रही है तब मैं यहाँ पे बाय ऑन डिप्स का एक स्ट्रेटेजी मेंटेन करूंगा।
इन होटल्स के भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग नंबर आए। एक बार जरा हम ग्राफिक्स भी दिखाते हैं और मैं अपने प्रोड्यूसर साहब से बोलूँगा थोड़ा सा स्टैंप लगाते जाएं, hold, avoid, buying on dips, buy, ताकि सिर्फ चर्चा ना हो, लिखतम और वक्तम दोनों होना चाहिए, लिखा भी होना चाहिए उस पर। आगे बढ़ते हैं इंडियन होटल्स पे जरा अक्षय अपने व्यू पॉइंट देना। इनका मार्जिन इंप्रूव हुआ है करीब ढाई परसेंट के आसपास, इनकी प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी आई है चार सौ सतहत्तर करोड़ की, अट्ठारह परसेंट बढ़कर, और रेवेन्यू वगैरह भी ठीक है। आप एक बार जरा देख के बताएंगे।
इंडियन होटल्स जैसे आपने कहा रिजल्ट्स बहुत ही तेज थे और स्टॉक में भी दो तीन दिन का स्लाइट कंसोलिडेशन था जहां पे सपाट चल रहा था 494 के आसपास। मोमेंटम आज रीगेन कर जाएगा स्टॉक, 500 पार कर जाएगा, 525, 530 ये आपके टारगेट एरिया जल्दी बन सकते हैं। ट्रेडिंग के लिए आप अगर सपोर्ट देख रहे हो तो 485 ये आपका सपोर्ट है, तो स्टॉप लॉस 483 का बनाइए और 525 से 530 ये टारगेट एरिया आपका इंडियन होटल्स में बनेगा।
आई के स्टैंप लगे और 525 तक ये शेयर जा सकता है। अच्छे से नोटिस कीजिएगा। स्पेंसर रिटेल के भी मैं नंबर्स आपको बता देता हूँ। ये लॉस टू प्रॉफिट आई हुई कंपनी, 18 करोड़ इसका प्रॉफिट आया, पिछली बार का 2 करोड़ का लॉस था। आज एक गैप के साथ खुल सकता है, लेकिन उसके बाद क्या करना है ये इंपॉर्टेंट सवाल है। सुमित जी जरा चेक करना, स्पेंसर रिटेल एक सौ पैंतीस रुपये का शेयर है, गैप के साथ आज खुल सकता है, फिर क्या करें?
बिल्कुल आप बने रहिए जिसके पास पोजीशन है। देखिए स्ट्रक्चर काफी बढ़िया बना हुआ है यहाँ पे, तो स्टॉक जो है अपना एक वेव थ्री की फॉर्मेशन भी, भी है। तो यहाँ पे जो मेरा पहला टारगेट है वो 140 का था, लेकिन जिस तरह से आपने बोला कि गैप अप, तो अगर ये गैप अप हो रहा है और सेम 140 का लेवल ही अगर सस्टेन हो रहा है तो नेक्स्ट टारगेट करीबन 160 का रहेगा, तो बिल्कुल बने रहिए।
ठीक है, इस बीच ईज माई ट्रिप पे भी कुछ क्यूआईपी के ज़रिए वो रकम जुटाना चाहते हैं। 6 फरवरी को उनकी बैठक है जिस पे रकम जुटाएंगे। ईज ट्रिप आपको मालूम ही है, सारी कंपनीज कल टूरिज्म के नाम पे बहुत अच्छे से प्लेस्ड होती हुई दिख रही हैं सिस्टम के अंदर कि इनको वापस से चेक किया जाए। ईज ट्रिप एक बार चेक करेंगे। आयुष, आप ईज ट्रिप?
तो ऊपर से 52 के लेवल से हमने एक प्रॉफिट बुकिंग देखी है, बट कंटिन्यूसली स्टॉक अपने 20 डे मूविंग एवरेज को होल्ड करके रख रहा है और उसका सपोर्ट ले रहा है। तो मुझे लगता है जब तक ये 20 डे मूविंग एवरेज जो है इसका 46 रुपीस का जो क्लोजिंग बेसिस पे इंटैक्ट है तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसको यहाँ से बाय किया जा सकता है और इसके पास है तो होल्ड किया जा सकता है। इसमें जो फर्स्ट रेजिस्टेंस या फर्स्ट लेवल बन के आएगा वो 52 का ही रहेगा। जैसे ही स्टॉक 52 के ऊपर निकल के ट्रेड करना शुरू करेगा इसमें हम 60 तक के टारगेट्स भी देख सकते हैं।
नतीजे आए, नतीजे काफ़ी बेहतर देखने को मिले। एक ऑटो इंडस्ट्री सेक्टर कंपनी है और लगातार हमने देखा है कि शेयर में एक अच्छी रैली देखने को मिली है। क्या करना चाहिए प्रिकॉल में यहाँ से और तेजी कितनी दिख रही है आपको सुमित जी?
जी मनीष जी सॉरी, प्रिकॉल में देखिए अभी भी आप देखेंगे तो एक मल्टीपल टॉप का फॉर्मेशन बना हुआ है, जो लेवल है 390 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है, तो न्यू एंट्री के लिए फिलहाल आप वेट कीजिए। पुरानों का एक सिंपल सा स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए 366 का। So till the time it will be a no trade zone, तो वेट कीजिए 393 के एक लेवल्स को क्रॉस करने का।
आयुष इंडियन होटल का चार्ट चार्ट देखिए, इस कंपनी के भी नतीजे बेहतर देखने को मिले। जिस तरीके से टूरिज्म बढ़ रहा है और कंपनी अब एक्सपेंशन कर रही है, खासतौर पर अयोध्या जैसे शहरों में जो नए शहर अब होते हुए दिख रहे हैं। इंडियन होटल्स को लेके क्या राय है आपकी?
इंडियन होटल्स की बात करें तो इसमें कल के इंट्राडे चार्ट्स में एक 60 मिनट चार्ट में ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट ऑलरेडी आ चुका है। इसका जो ब्रेकआउट लेवल था 493 के आसपास का था। मुझे स्टॉक में ऊपर में 525 से 530 तक के टारगेट लग रहे हैं। इसमें जो आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 484 का है। इसका चार्ट काफी पॉजिटिव है, हायर टॉप हायर बॉटम का फॉर्मेशन है, तो डेफिनेटली यहाँ से बाय किया जा सकता है for a short term target of 425 से 430।
ठीक है, अब हमारे साथ सृष्टि जुड़ रही हैं और सृष्टि को आपने दो दिन पहले भी देखा होगा जब डॉक्टर रेड्डीज के नंबर आने वाले थे तो उन्होंने प्रीव्यू बताया था। सृष्टि के बाद जरा विंडो में दिखाना। सृष्टि, मैंने आपसे ये भी पता किया था कि डॉक्टर रेड्डीज के नंबर्स के प्रॉफिट तो बढ़कर आएंगे लेकिन मार्जिन्स करीब 27-28% के आसपास के थे, जो करीब एक डेढ़ परसेंट का कट आ रहा था। तो मैंने आपसे कैटेगोरिकली पूछा भी था कि इनका मार्जिन्स का प्रेशर रहेगा या कि प्रॉफिट जीत जाएगा। आपने बोला कि नहीं, डोमेस्टिक कारोबार ठीक है। इसका मेरे को एक एक वर्ड आपका याद है, डोमेस्टिक कारोबार अगर ठीक आया तो ये शेयर चल सकता है। आप बिलीव करेंगे उसके बाद जब रिजल्ट्स आए तो ये शेयर अगले दिन चार परसेंट चला, जबकि मार्केट उतना ठीक नहीं था उस दिन भी। तो इसके लिए बहुत शुक्रिया। सृष्टि का एनालिसिस काफ़ी काफ़ी अच्छा रहता है। इनके दो सेक्टर्स हैं, फार्मास्यूटिकल्स और ऑटो, और इस पे जो भी शेयर्स पे एनालिसिस या अनुमान वगैरह देती हैं वो काफ़ी काफ़ी अच्छा रहता है। सृष्टि, इसके लिए बहुत शुक्रिया दर्शकों की हेल्प करने के लिए। एक तो ऑटो सेल्स के नंबर आए हैं, पहले जरा आप उसके बारे में बता दीजिए और उसके बाद फिर हम जरा टाटा मोटर्स के नंबर्स के बारे में भी जिक्र करेंगे आपसे।
तो पहले मैं आपको शुक्रिया कर दूं डिम्पी जी, जिस तरीके के डॉक्टर रेड्डीज़ के नंबर आए, जी हाँ, उम्मीद से बेहतर भी रहे और साथ ही हमने भी।
Thank you.
दर्शकों को ठीक तरीके से गाइड किया और साथ ही पूरे फार्मा स्पेस में जो यूएस बिजनेस चल रहा है वो काफ़ी अच्छा है, जिसके चलते सिप्ला में भी अच्छी तेज़ी देखने को मिली, डॉक्टर रेड्डीज़ और सन फार्मा से भी हमने देखा कि अच्छे नतीजे आए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इसका। पर अब चलिए अब ऑटो सेल्स की बात कर लेते हैं, किस तरीके के नंबर्स आए हैं, हमने क्या बताया था और उसके मुकाबले कैसे नंबर्स देखने को मिले हैं। सबसे पहले पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट से सरप्राइज देखने को मिला है। हमने बोला ही था कि तिमाही दर तिमाही यहाँ पे बढ़ते हुए नंबर्स दिखेंगे, जिसका कारण ये था कि दिसंबर में होलसेल्स पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं था, इन्वेंट्री बहुत ज़्यादा थी, जिसके चलते जनवरी में फिर से सेल्स कैचअप करती हुई दिखी, पर उम्मीद से बेहतर नंबर्स आए हैं टाटा मोटर्स, एम&एम और मारुति की तरफ से। वहीं टू व्हीलर्स में जैसा कि हमने बताया था कि नतीजे अच्छे ही देखने को मिलेंगे। जो फेस्टिव सेल्स के बाद जो डिमांड है वो अभी भी कैचअप करती हुई दिख रही है और अक्रॉस द बोर्ड हमने अच्छे नतीजे देखे, पर सबसे स्टैंड आउट नंबर्स जो हैं इस बार Eicher Motors, रॉयल एनफील्ड के आए हैं, जहाँ पे दिसंबर महीने में काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली थी। सत्तर हज़ार के आसपास हमारा उम्मीद थी कि कंपनी के नतीजे घोषित करेगी, सेवेंटी थाउजेंड के आसपास यूनिट्स, 76,187 यूनिट्स इस बार कंपनी ने बेचती हुई दिखी है। इसके अलावा कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट से डिसअपॉइंटमेंट ज़रूर है। हम बता रहे थे कि इलेक्शन के पहले, Budget के पहले जो फोकस है यहाँ पे कमर्शियल व्हीकल बिक्री की तरफ वो थोड़ा सा कम होता हुआ दिखेगा, एक इम्पैक्ट हो सकता है, पर उम्मीद से भी कमज़ोर नतीजे आए हैं Eicher Motors वीईसीवी के, टाटा मोटर्स और अशोक लेलैंड के नंबर्स। अशोक लेलैंड के नंबर्स महीने दर महीने दो परसेंट गिरते हुए दिखे हैं। वहीं टाटा मोटर्स वीईसीवी में भी छः से बारह परसेंट की हमने गिरावट देखी है। वहीं ट्रैक्टर्स के नतीजे एक वीक दिसंबर के बाद एक बार फिर से यहाँ पे पुश देखने को मिला है। Twenty five to thirty six percent महीने दर महीने इनकी बिक्री बढ़ी है। एम एन एम और ट्रैक एस्कॉर्ट्स की, वहाँ पे एस्कॉर्ट्स का ये भी कहना है कि जो रबी की सोइंग है, बुआई है, उसमें कमी ज़रूर हुई है, जिसके चलते एक इम्पैक्ट है, पर आने वाले महीनों में वो फिर से पॉजिटिव है कि डिमांड कैचअप करती हुई दिखेगी। तो आज अगर फोकस करें तो पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट और टू व्हीलर सेगमेंट, यहाँ से खुशखबरी ज़रूर मिली है, पर कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट ने डिसअपॉइंट किया है।
अच्छे से आपने सारी चीज़ें एनालिसिस करके बताया और इस जो प्लेट है ना ये काफ़ी अच्छी लग रही है कि अनुमान ज़्यादा और कम कहाँ कहाँ पे है, तो आपको थोड़ा समझना और आसान हो जाएगा। सृष्टि, जरा टाटा मोटर्स के नंबर्स कैसे आ रहे हैं, जरा इसके बारे में भी गाइड कीजिए।
अच्छे नतीजों की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा था कि वॉल्यूम्स जो जेएलआर की थी स्पेसिफिकली वो काफ़ी अच्छी रही थी और जेएलआर के इबिट मार्जिन में भी हम सुधार की उम्मीद कर रहे हैं। सबसे की नंबर होता है टाटा मोटर्स में उनके कैश फ्लो, डेट लेवल्स और जेएलआर के इबिट मार्जिन को ट्रैक करना, और जेएलआर के इबिट मार्जिन जो कि 7.3% पे थे क्यू टू में, वो अब बढ़ के 7.4% हमारी रहने की उम्मीद है, क्योंकि तिमाही दर तिमाही देखें तो जेएलआर की वॉल्यूम्स जो है वो चार परसेंट बढ़ी है। वहीं इंडिया पैसेंजर व्हीकल्स वॉल्यूम्स जो है फ्लैट रही है, पर कमर्शियल व्हीकल वॉल्यूम्स जो है नौ परसेंट गिरती हुई दिखी है। तो जेएलआर से एक पुश रहेगा, इंडिया बिजनेस जो है एक मिक्स आता हुआ दिखा है। अगर नंबर्स की बात करें तो तिमाही दर तिमाही इनकी आय करीब डेढ़ परसेंट बढ़ सकती है, इबिटा में करीब तीन परसेंट का मुनाफा हो सकता है और कंसोलिडेटेड बेसिस पे भी मार्जिन जो है वो अच्छे आते हुए दिखेंगे। थर्टीन पॉइंट थ्री परसेंट हम उम्मीद लगा के चल रहे हैं। मारुति सुजुकी ने इंडिया बिजनेस में उम्मीद से बेहतर नतीजे घोषित किए हैं मार्जिन्स के फ्रंट पे, तो टाटा मोटर्स के भी इंडिया बिजनेस के मार्जिन्स पे भी हमारी नजर रहेगी। वहीं मुनाफे में 23 परसेंट की हम बढ़त की उम्मीद कर रहे हैं। 4660 करोड़ ये कंपनी का मुनाफा आना चाहिए, पर इसके अलावा किस तरीके का डिमांड आउटलुक है उस पर नजर रहेगी। और जेएलआर के Q3 के अपडेट में उन्होंने इस बार कैश फ्लो नंबर्स नहीं दिया, जो कि थोड़ा सा सरप्राइजिंग ज़रूर था। तो इस बार कैश फ्लो किस तरीके का आता है उस पर भी हमारी पैनी नजर रहेगी। तो टाटा मोटर्स से अच्छे ही नतीजों की उम्मीद है।
सृष्टि, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. आपने काफ़ी मेहनत करके नंबर्स को बनाया और दर्शकों के सामने रखे। उम्मीद करते हैं जैसे आप बता रहे हैं वैसे ही नंबर्स आए और आपको इसका फ़ायदा भी मिलेगा। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. मेरे साथ एक मेहमान और जुड़ चुके हैं, जय पटेल। उनसे हम पता कर लेते हैं कि टाटा मोटर्स टेक्निकली कैसा दिख रहा है। नंबर्स तो पता लग गए, चार्ट भी पता कर लेते हैं। जय, पहले तो जरा टाटा मोटर्स चेक कर लो, फिर अपनी ट्रेडिंग कॉल्स बाद में बताना।
तो good morning Dimpy ji and good morning everyone.
Good morning.
So मुझे लगा टाटा मोटर्स डेफिनेटली एक uh, बड़े मार्जिन के साथ ये स्टॉक में uh, एक अच्छा रिजल्ट आएगा। जैसे मारुति में हमने रिजल्ट आते हुए देखा, मुझे लग रहा है Tata Motors one of the leading passenger vehicle company है और काफी अच्छा अभी सेलिंग हुआ है यहाँ पर। तो मुझे लग रहा है ये स्टॉक चार फिगर में जाने के लिए ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। मुझे लग रहा है वन थाउजेंड के मार्क ये स्टॉक जल्दी छू सकता है, बट थोड़ा मुझे लग रहा है यहाँ से आज के रिजल्ट के बाद ये स्टॉक में पहला जो लेवल आएगा वो होगा 920 का। 920 का लेवल मुझे लग रहा है ये स्टॉक में आते हुए दिख रहा है। सो टाटा मोटर्स को डेफिनेटली लॉन्ग करके जाना चाहिए। और इवन मुझे लग रहा है ये जो स्टॉक्स है टाटा मोटर, मारुति जैसे, इनको अगर हम छह से सात महीने के लिए भी रखें तो मुझे लग रहा है काफी अच्छा ये स्टॉक में मोमेंटम आ सकता है। कल बजट में हमने देखा कि ईवी को पुश मिल सकता है, तो Tata motor would be one of the beneficiary selling के लिए का, कार्स की पर्टिकुलरली। सो मुझे लग रहा है ये स्टॉक काफी बेहतर है। टेक्निकली हम देखें तो 21 डे मूविंग एवरेज का जो सपोर्ट लिया है ये स्टॉक ने, उसके बाद कंटिन्यूसली अपसाइड मोमेंटम में ये स्टॉक रखा है। और जो लेवल था एक्यूमुलेशन का अराउंड 827 के अराउंड काफी टाइम वहां पर रुका रहा, उसके बाद ये स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया। सो ये स्टॉक काफी अपसाइड के लिए रेडी हो रहा है और काफी अच्छा मोमेंटम ये स्टॉक में दिखेगा रिजल्ट के बाद।
ठीक है, अब मेरे को अपने जरा आप शेयर्स आप बता दो। टाटा मोटर्स पे आपने बाय बता दिया, आपके ट्रेडिंग कॉल्स थोड़ा जल्दी से बता दीजिएगा जय।
या सो मेरे ट्रेडिंग कॉल्स रहेंगे जेंसोल इंजीनियरिंग अराउंड नाइन वन टेन के भाव पर है, काफी एक्यूमुलेशन के वहां पर है ये स्टॉक, रेजिस्टेंस को छूने का ट्राई कर रहा है वापस से। मुझे लग रहा है ये स्टॉक कल के दिन में काफी अच्छा रहा, आज वापस से अच्छा मोमेंटम आ सकता है ये स्टॉक में। 976 के टारगेट के लिए ये स्टॉक को हम ट्रेड ले सकते हैं और 865 का स्टॉप लॉस रखे ये स्टॉक में डेफिनेटली एक स्टॉप लॉस रखे ये स्टॉक में लॉन्ग पोजीशन ले सकते हैं। दूसरा जो स्टॉक रहेगा PNB हाउसिंग पर, मुझे लग रहा है काफी अच्छा यहाँ पर कल के दिन में जो एक करोड़ घर, दो करोड़ घर जितना अनाउंस किया, तो उसके वहां से ये स्टॉक ने 100 डे मूविंग एवरेज से बाउंस बैक किया, मूविंग एवरेज की कंजेशन को पार करके ये स्टॉक 820 के वहां पर कल के दिन में क्लोज हुआ। मुझे लग रहा है ये स्टॉक में 854 तक के टारगेट हमें आते हुए दिख सकते हैं और स्टॉप लॉस के तौर पर अराउंड हम देखें तो एट, सेवन एटी फाइव का स्टॉप लॉस रख के ये स्टॉक में ट्रेड कर सकते हैं।
ठीक है, इंटरेस्टिंग, बहुत ही बढ़िया आपने सबको शेयर्स बता दिए। जेंसोल तो इनफैक्ट मेरे को लगता है पाँच परसेंट के सर्किट पे ही है, कल सर्किट फिर से लगा इसके अंदर, काफ़ी अच्छा चलता है, बट थोड़ा ध्यान रखना सर्किट वाला शेयर है वो। और दूसरा PNB हाउसिंग है। एक काम करेंगे आप, अभी दो मिनट है, हमारे साथ शरद भी जुड़ जाएंगे बाद में नवरत्न के लिए, लेकिन उससे पहले सभी मेहमानों के एक बार ट्रेडिंग कॉल्स वापस से दिखा दीजिए। वजह यह है कि मान लो कोई थोड़ा आदमी लेट जुड़ा है ना तो उसको पता लग जाए कि हाँ कहाँ पे कौन सी चीज़ बोली गई है। <clears throat> पहले जरा सुमित जी के ट्रेड दिखाना, मैं नाम बोलता जाऊंगा फिर वैसे फायर फायर करना और स्पीड से फायर करना। सुमित जी ने जो सौदे बताए उसमें एक तो बिरला कॉर्प है और साथ ही साथ फोर्स मोटर है, ये उनकी दो खरीदारी के ट्रेड है। उसके बाद आप आयुष की कॉल भी दिखाना, आयुष का जो ट्रेड है वो HEG है और ग्लैंड फार्मा है। अक्षय ने जो बताया वो BHEL है और ग्रेनुल्स इंडिया है। और इसके अलावा जय ने जो शेयर्स बताया आपको है जेंसोल और PNB हाउसिंग। ये कुछ एक ट्रेड है, ये आपको स्टॉप लॉस टारगेट के रूप में आपको मिल जाएंगे, आप इसको देख लीजिएगा। और भसीन साहब ऑलरेडी नेस्ले, JSW स्टील जैसे शेयर्स आपको बता के जा चुके हैं। अब एक मिनट है, एक काम करते हैं, जरा दो शेयर में और पता करना है, फिर हम शरद को अपने साथ जरा जोड़ लेंगे। कंटेनर कॉरपोरेशन क्या ये चल सकता है क्या? वो वजह मैं बताता हूँ, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि लॉजिस्टिक को ना काफ़ी हद तक कम किया जाएगा और रेलवे पे भी शिफ्ट हो सकता है, क्योंकि तीन एनर्जी के जो है सीमेंट के, माइनिंग के और कोल के अलग अलग फ्रेट कॉरिडोर बनने जा रहे हैं, जो कल अनाउंस हुआ है। कल डेज हाई पे बंद हुआ है, चला डिले इफेक्ट के साथ है। एक बार जरा आप देख के बताएंगे आ, सुमित जी, कंटेनर कॉरपोरेशन हज़ार आ जाएगा?
जी डिम्पी जी बिल्कुल, स्टॉक का स्ट्रक्चर बहुत बढ़िया है और एक रिबाउंड डबल बॉटम बना था 820 के करीबन। ट्यूसडे के सेशन में हमने इसको बाय कॉल दिया था 890 के लेवल से, कल 920 का क्लोजिंग आया है। तो जो टारगेट्स हमने सजेस्ट किए थे दैट वाज 965 एंड 1006, तो दोनों का टारगेट लेवल ऑलमोस्ट सेम है, तो 1000 के कंटेनर बिल्कुल है ये।
डन। इसके अलावा कुछ कुछ और खबरें भी हैं जो मैं ज़रा आपके सामने रखना चाहता हूँ और इस पर भी ज़रा आप एक बार ज़रा मेरे को बताइएगा। अक्षय ज़रा आपसे पता कर रहा हूँ, NMDC इसका अपडेट ये है कि इसकी तीसरी तिमाही में इसकी जो बिक्री है करीब 19% के आसपास की बढ़ी है और कुछ नंबर्स भी हैं, वो मेट्रिक टन्स में आप उसको नाप समझें, सिर्फ 19% समझें। डेज हाई पे बंद हुआ है। ये सीरीज़ का one of the finest stock हो सकता है। हमने Budget से आपको पहले बताया था कि ये एनर्जी और माइनिंग वाले शेयर्स पर ज़रूर ध्यान रखना। मैम ने अनाउंसमेंट कर दी है कल इसकी।
एनएमडीसी अगर आप आज देखें प्राइस तो एक रेजिस्टेंस पे ट्रेड हो रहा है। अब पिछली बार देखें 225, 226 के स्तर से थोड़ा सा करेक्शन आया था 200 तक, तो हल्का सा डे ट्रेडिंग के लिए एक रेजिस्टेंस है। बाकी अगर आप मीडियम टर्म से होल्ड करो तो कोई दिक्कत नहीं है, इवेंचुअली ये रेजिस्टेंस पार कर जाएगा। बस टाइमिंग के लिए एकदम माइक्रो टाइमिंग अगर आप डे ट्रेडिंग के लिए कर रहे हैं तो मैं कहूंगा कि एक बार 226, 227 पार करने दीजिए, तभी आपको फ्रेश मोमेंटम मिलेगा। थोड़ा सा डर है इंट्राडे में ठंडा पड़ सकता है यहाँ पे क्योंकि रेजिस्टेंस पे है। बाकी पोजिशनल भी उसे काम करेंगे आप तो 240 से 250 ये मेरे टारगेट जोन बनेंगे एनएमडीसी के लिए। सपोर्ट एरिया है 210 का, और तो 205 207 अप्रोक्सीमेटली आपका स्टॉप लॉस बनेगा for larger target till 250।
तो एनएमडीसी पे हमने स्टैंप लगा दी, बाकायदा एक गैप के साथ खुल रहा है, अभी तो फ्रीज नहीं हुए लेवल, लेकिन लग रहा है कि एक से डेढ़ परसेंट ये गैप के साथ और खुलने जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, जरा टाइटन को एक बार स्क्रीन पे दिखाएंगे, इनकी ना ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स है, जरा वो दिखाइएगा। खासकर गोल्डमैन सैक की रिपोर्ट है, इसमें टारगेट उन्होंने चार हज़ार पचहत्तर से सॉरी इकतालीस सौ पच्चीस से कट किया है फोर ज़ीरो सेवन फाइव। एक बार गोल्ड में ये टाइटन की शेयर चेक करेंगे आप आयुष? टाइटन
टाइटन में हम लास्ट तीन दिन से काफी सेल ऑफ देख रहे हैं ऊपर के अप्रोक्सीमेटली थर्टी नाइन हंड्रेड के लेवल से, और कल के सेशन में एक उसने अपने फिफ्टी डे मूविंग एवरेज का ब्रेकडाउन दिया है जो था थर्टी सिक्स फोर्टी का। तो मुझे लगता है जैसे ही स्टॉक थर्टी सिक्स फोर्टी के नीचे जब तक ये अपने आप को नीचे ही रख रहा है तो इस स्टॉक में अभी कुछ ऐसा पॉजिटिव नहीं दिख रहा है डेटा। तो मुझे लगता है अगर थर्टी सिक्स फोर्टी के नीचे स्टॉक रहता है तो नीचे हम थ्री फाइव टू फाइव के लेवल्स भी देख सकते हैं, लेकिन जैसे ही स्टॉक थर्टी सिक्स फोर्टी से मूव होकर ऊपर की तरफ ट्रेड करना शुरू करता है तो हम इसमें थर्टी सेवन फिफ्टी तक के लेवल्स देख सकते हैं।
टाइटन पे आज थोड़ा फ्लैट खुल रहा है, एक बार इसको देखना होगा। हालांकि मेंटेन सबने बाय रखा हुआ है, कुछ ज़्यादा रेटिंग में चेंज नहीं हुआ, बट काफ़ी सारे लोगों ने इसके प्राइस कट किए हुए हैं, तो एक बार इसको ज़रा चेक करेंगे वापस खुलने के बाद। नौ बज चुके हैं, शरद हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आपको नवरत्न शेयर बता रहे हैं, आज भी बताएंगे। शरद गुड मॉर्निंग। अच्छा, एक थीम जो आप कह रहे थे कि अर्निंग्स के अंदर की जो छोटी कंपनीज के नंबर्स हैं वो काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। कल मैं स्पेंसर्स के नंबर देख रहा था, लॉस टू प्रॉफिट हुई है, लेकिन बड़ी कंपनीज उतना निराश कर रही है। ये थीम अभी भी है, अभी भी चल रही है या फिर इसमें कुछ चेंज हुआ है शरद?
देखिए, अर्निंग्स के बाद तो कल बड़े कोई Nifty के अर्निंग्स नहीं थे, टाइटन का मार्केट आज में आ गया था, लेकिन मिड कैप स्मॉल कैप में ना बहुत अच्छा परफॉर्मेंसेस देखने मिल रहा है।
हम्म हम्म अच्छा परफॉर्मेंस है। हम्म
और ऑफकोर्स हमने जो ट्रेन की बात की थी तो ट्रेन सेगमेंट में जुपिटर वैगन ले लीजिए, टीटागढ़, बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं।
हम्म
तो अब मैं पिकअप करता हूँ नौ स्टॉक्स आज कौन से रहेंगे।
ठीक है।
बात करें जुपिटर वैगन के तीसरे तिमाही के नतीजे बहुत स्ट्रॉन्ग आए थे और जो नेट प्रॉफिट की बात करें वो लगभग 90% का जो है ग्रोथ देखने मिला है। इंडियन होटल्स जो है सबसे बेहतरीन रेवेन्यू, पैट, एबिडा अपने कंपनी के हिस्ट्री में जो है रजिस्टर किए हैं और मैनेजमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये double digit revenue growth consolidated basis पे वित्त साल 2025 में देखने मिलेगा। पीबी फिनटेक की भी बात कर लेते हैं, जहां पे कल बड़ी ब्लॉक डील हुई थी, जहां पे टेमासेक होल्डिंग्स अपनी पूरी स्टेक की बिकवाली की 2400 करोड़ रुपए में। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो बायर्स थे फॉरेन के, वो जो थे कैपिटल ग्रुप के थे और एक बड़ी एफआई है यूएसए की, तो एक अच्छी अब्जॉर्प्शन भी देखने मिली पीबी फिनटेक की।
बात करेंगे थोड़े टीवीएस मोटर और ईवी के ऑटो रिलेटेड स्टॉक्स को लेके भी। यहाँ पे गवर्नमेंट ने जो फेम की एलोकेशन होती है सब्सिडी, उसको घटा दिया गया ऑलमोस्ट 44 परसेंट से। अब ये जो है एफ आई ट्वेंटी फाइव से लागू होगा, तो इसको जो, जो है एक टाइप से नेगेटिव कह सकते हैं। इजी ट्रिप प्लानर्स की भी बात कर लेते हैं। क्यूआईपी इशू की बोर्ड मीट है और ये फरवरी सिक्स्थ को होगा। एनएमडीसी में भी वॉल्यूम्स में स्ट्रेंथ देखने मिली है और ओवरऑल सेल्स की बात करें तो 19 परसेंट का ग्रोथ क्यू थ्री में देखने मिला है। हाँ, और सातवां स्टॉक जो है स्पेंसर्स रिटेल है। बहुत क्वार्टर्स के बाद पहली बार कामकाजी मुनाफे में जो है पॉजिटिव नंबर्स देखने मिले हैं। एबिडा प्रॉफिट हो गई है, पहले लॉस था दो करोड़ का, अब जो है बढ़ के 18 करोड़ हो गया। स्टॉक में भी बहुत अच्छी तेज़ी देखने मिली है रिसेंट डेज में और भी एनालिस्ट का मानना है कि और एच एन आई बाइंग इस स्टॉक में देखने मिल सकती है। हमारा आठवां स्टॉक वो है बिग बोल्ड ब्रोकरेज में, वो है Paytm. हमने कल भी कहा था कि और ब्रोकरिंग डाउनग्रेड्स देखने मिल सकते हैं और कल साढ़े तीन बजे उनकी कॉन कॉल हुई थी जहाँ पे वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अब वो थर्ड पार्टी बैंक के साथ करार करेंगे और उन्होंने ये भी कहा कि मार्च की शुरुआत तक जो है ऑपरेशंस नॉर्मल हो जाएंगे। यहाँ पे जेपी मॉर्गन डाउनलोड किए हैं, अभी जो है अंडरवेट पे किए हैं, अब पहले न्यूट्रल था, लक्ष्य घटा दिया गया है नौ सौ रुपये प्रति शेयर से अब घटा के अब छः सौ रुपये प्रति शेयर कर दिया गया है। तो आप कह सकते हैं कि एक बड़ा डाउनग्रेड यहाँ पे आया है और इसके कारण जो है Paytm में आज भी सेलिंग प्रेशर शायद देखने मिल सकती है। आखिरी स्टॉक जो फोकस में रहेगा वो हमारा खबर है, वो है एपीएल अपोलो ट्यूब्स। इसमें बात करें तो कंपनी एक्सपेक्टेड है कि अपनी इंटरनेशनल एक्सपेंशन प्लान में यूएस और ऑस्ट्रेलिया जैसे प्ले जगह में जो है अपनी प्लांट्स खोल सकते हैं और दुबई की प्लांट्स की बात करें तो उनकी कैपेसिटी में भी बढ़ोतरी देखने मिलेगी लगभग 50 परसेंट का। अब ये इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल मार्केट्स इसलिए क्योंकि मार्जिन्स बड़े होते हैं कंपेयर टू डोमेस्टिक मार्केट्स और इम्पोर्टेंटली जो इनकी जो मार्केट साइज़ है वो भी बहुत बड़ी है और एपीएल अपोलो ट्यूब्स जो है वो चाहते हैं कि वो एक्सपोर्ट मार्केट्स में भी अपनी मार्केट शेयर बढ़ाएं, तो इस स्टॉक को भी ज़रूर अपने रडार में रखिएगा।
ठीक है शरद, बहुत बढ़िया, आपने अच्छे से बताया, मेरे को अच्छे से याद है आपने कंटेनर कॉरपोरेशन इसी सेगमेंट में बताया था। आपने एक और शेयर था जो सोनी के साथ आपका मैच हुआ है, मैं शेयर को भी थोड़ा रिकॉल नहीं कर पा रहा, बट वो शेयर भी आपने नालको, यस नालको आपने बताया था, वो भी मैच हुआ और आज आप एपीएल बता रहे हैं।
वो है नालको।
ठीक है sir, thank you very much Sharad, thank you very much. आगे बढ़े, 67 पॉइंट अभी तक आपको Nifty पे दिख रहे होंगे, लेकिन ये 67 पॉइंट को ना देखिए, अभी अभी तीन चार मिनट हो रहे हैं, आपको इक्कीस आठ सौ को देखना है। अभी भी इक्कीस आठ सौ दिख नहीं रहा आपको, डेढ़ सौ पॉइंट एस जी एक्स Nifty दिखा रहा था, बट हम Nifty के लिहाज से उतना ऊपर नहीं खुल रहे। देखते हैं एक बार फ्रीज हो जाए लेवल, फिर हम आएंगे, लेकिन फिलहाल मेरा थोड़ा मन एक नॉच नीचे हो गया है क्योंकि इक्कीस आठ सौ के आप ऊपर क्यों नहीं खोल रहे हो? आपको कहाँ पर डर है इक्कीस आठ सौ के ऊपर ना खोलने में? क्या ऑप्शंस राइटर्स का बहुत डर है? देखते हैं ऑप्शंस राइटर्स अभी क्या करते हैं, लेकिन इक्कीस आठ सौ के ऊपर खोलना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ट्रैप नहीं होगा, फिर बाजार का आज का मोमेंटम नहीं बन पाएगा। बट एनी how <clears throat> कुछ कुछ और शेयर्स हैं जो अभी फ्रीज हो रहे हैं, मैं जरा उसमें से कुछ शेयर पकड़ के आपके सामने रखता हूँ। अच्छा, एक शेयर मैंने पहले नोटिस कर रखा है, एक जीनस पावर दिखाएंगे आप? जीनस पावर, सुमित जी आप ब्रेकआउट शेयर्स ढूंढते हो ना, जरा जीनस पावर देखना, ये एक फ्रेश राउंड का ब्रेकआउट कर रहा है क्या जीनस पावर?
जी डिम्पी जी, आप देखिए स्टॉक ने अभी रिसेंटली अपना एक 100 डे मूविंग एवरेज को काफी अच्छा एक सपोर्ट लेके बाउंस दिया है और जो 245 का एरिया है उसको एक सपोर्ट बनाया है। लेकिन अगर पिछला हाई हम देखें तो यहाँ पे करीबन 285 से 290 का जो जोन है वो एक फ्रेश ब्रेकआउट जोन हम बोल सकते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे वेट कीजिए, लेकिन अगर कोई अग्रेसिव प्लेयर है बिल्कुल आप यहाँ पे एंट्री लीजिए। कंसोलिडेशन ब्रेकआउट ऑलरेडी आ चुका है, तो जिन्होंने पोजीशन बनाई है या फिर जो एग्रेसिव की हम बात कर रहे हैं 258 हमारा एक स्टॉप लॉस रहेगा और 317 का टारगेट रहेगा।
एक शेयर मेरे को और पता करना है, काफ़ी सारे लोगों के पास भी होगा, उसके नंबर्स भी आ चुके हैं, वो है वोडाफोन आइडिया। संजीव शर्मा हमारे एक व्यूअर हैं, वो यूट्यूब पे हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जुड़ते हैं इनफैक्ट अभी भी हैं, शायद वो देख ही रहे होंगे। तो उन्होंने मेरे को सवाल पूछा था, मैं दोनों चीज़ें एक साथ देख रहा था, टीवी और यूट्यूब, तो अगर आपको कुछ पूछना है तो स्पेसिफिकली वहीं डाल देना, मैं मौका देख के अपने आप से पूछ लूँगा। कई बार आपका क्वेश्चन मेरे लिए बड़ा इंटेलिजेंट हो जाता है, मैं उसको अगर अच्छे से आपके लिए रख पाऊँ तो मेरे को भी अच्छा लगेगा। आ, सर आइडिया एक बार आप देखेंगे, आ, अक्षय आइडिया
वोडाफोन आइडिया में अगर आप देखें तो रिजल्ट के बाद थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर रहा है स्टॉक में। ओवरऑल ब्रॉडर आप लास्ट फ्यू ट्रेडिंग सेशंस भी देखें, 17 के लेवल से काफी स्ट्रॉन्ग बिकवाली देखने को मिली है। टेम्परेरी सपोर्ट है 13.5 का और यहाँ से एक आपको हल्का सा उछाल देखने को मिल सकता है। तो मैं कहूँगा यहाँ पे ट्रेडिंग वाला मामला है, शॉर्ट टर्म वाला मामला है, तो एक उछाल जरूर मिलेगा आपको करंट रेट से 14 या 13.5 के रेंज से। एक बार वापस रिटेस्ट कर जाएगा 14.5, 14.75। तो अगर 50 टू 70 पैसे के लिए आप वर्क करना चाहते हैं टारगेट एरिया के लिए, तो आप 14.75 ये टारगेट एरिया से वर्क कीजिए। सपोर्ट करीबन 14 के आसपास बनेगा, तो 13.5 तक आपको स्टॉप लॉस रखना ही पड़ेगा। तो ट्रेडिंग का मामला है, शॉर्ट टर्म बाउंस का एक्सपेक्टेशन है करंट लेवल से।
5 पॉइंट ऊपर जाके फ्रीज हुआ है लेवल <clears throat> और 800 के ऊपर हुआ है फ्रीज, लेकिन कितना, 21,802। तो कांटे की टक्कर है, बियर्स अपनी पोजीशन छोड़ना नहीं चाहते, बिल्कुल डॉट पे हम ओपन कर रहे हैं। ये सभी मेहमानों से आप 3-4 दिन से सुन रहे होंगे, हमसे भी सुन रहे होंगे। तो आज देखते हैं पहले 10 मिनट में क्या करता है।
डिम्पी इक्कीस आठ सौ के ऊपर वही जगह है जहाँ सबकी सांस अटकी हुई है।
हाँ सबका पता है ये क्या ना, आपके 200 पॉइंट का रास्ता खुलेगा एक्चुअली, 200 से 300 पॉइंट का।
ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं है कि जिन जिन्होंने मंदी की उनकी अटकी हुई है, स्टॉप लॉस हुआ, तेजी वालों की भी अटकी हुई है कि भाई उस जगह पे आ गया हो जहाँ से मामला कैसे गिर सकता है, क्या करे।
हाँ। वापस गिरते हैं बार बार। दस मिनट के लिए रुक जाओ मनीष जी, मेरे को एक्सपेक्ट था कि साढ़े आठ सौ खोलेगा कम से कम, हाँ, लेकिन उस हिसाब से नहीं खोल रहे अभी।
इसलिए बाजार हम सबसे ज़्यादा स्मार्ट है।
स्मार्ट भी वो तो हमेशा भी रहेगा ही, लेकिन इसके अंदर बस एक ही प्रॉब्लम है, ये ना कन्वर्जन कितना होता है, यानी कि शॉर्ट कवरिंग आनी चाहिए, जो शॉर्ट्स पड़ा हुआ है, यानी कि जो कॉल राइटर्स हुए हैं वो कितनी जल्दी अपने सौदों को कवर करते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
रुक रुकता है कि नहीं कितना हम्म, निकलते हैं।
और उनका कितनी स्पीड से होता है तो पहले दस पंद्रह मिनट में तो आपको पता लग जाएगा, क्योंकि प्रीमियम्स बहुत तेज़ी से ऊपर नीचे होंगे, क्योंकि आप गैप खुल रहा है तो प्रीमियम्स ऊपर नीचे होंगे ना। <clears throat> तो इस पर पहले दस मिनट देख लेते हैं, अगर ये टिक गया ना तो फिर आपका आज का दिन अच्छा जाएगा, आपका दिन अच्छा जाएगा आज का।
अच्छा, Nifty बैंक में आपने जो कहा था कि टिल्ट तेजी की तरफ थोड़ा है, वो अभी भी दिख रहा है, ठीक है। आज Nifty बैंक ज़्यादा मजबूत खुल रहा है, छियालीस पाँच सौ के ऊपर मजबूती के साथ खुल रहा है।
हाँ। हाँ।
छियालीस आठ सौ का आपने जो मैंने लिखा है उसमें टारगेट दिया था आपने, तो अगर छियालीस पाँच सौ के ऊपर टिकता है तो छियालीस आठ सौ लगता है हासिल हो जाएगा,
टारगेट है। हम्म हम्म। तो ज़्यादा आपके पास कुछ बचेगा नहीं प्रॉफिट लेने के लिए।
पर जिनके पास है उनके लिए
हाँ, जिनके पास है उनका तो सर जैकपॉट ही लग रहा है ना, उनको तो 400 पॉइंट ही मिल रहे हैं, और कल भी मिले, कल भी मिले, बाद में बता दो, कल शॉर्ट कवरिंग कल bank nifty में थी, Nifty नीचे बंद हुआ बट bank nifty हरे निशान में बंद था
लग रहा है वो निकल जाए खुलते या रुके तो। हाँ बिल्कुल भी, हाँ कल कल हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही। तो नई खरीदारी नहीं करे ना bank Nifty में,
न। अब वो, वो आपको क्योंकि छियालीस आठ सौ तक जाना है तो आप थोड़ा सा देख के करना फिर, क्योंकि आपको पता है कि आपका रजिस्टर पॉइंट्स आपको 300 पॉइंट मिलने वाले हैं, या तो वेट कर लो या तो छोड़ दो, है ना।
रिस्क थोड़ा बढ़ गया मिल हम्म।
लेकिन शॉर्ट नहीं करे bank nifty में, हम दो तीन दिन से आपको बता रहे हैं bank Nifty शॉर्ट करने के लिए नहीं है, बिल्कुल शॉर्ट नहीं करना आपको।
हाँ वो तो आपने खुल्लम खुल्ला कहा कि शॉर्ट नहीं करना है। वो जो पैंतालीस हज़ार का जब स्टॉपलॉस लगाया था तो पैंतालीस हज़ार मुझे याद है कि इकहत्तर के आसपास आया, तब भी आपने कहा रुकिए, और उसके बाद हमने 800 पॉइंट साढ़े आठ सौ पॉइंट एक शानदार रिकवरी देखी थी उस दिन।
हम्म हम्म बिल्कुल सर, ये कंटिन्यू है अभी तक, आप एक हाँ तब से रुक ही नहीं रहा खैर मार्केट।
हम्म, तब से रुका ही नहीं है।
अब मैं जरा एक दो चीज़ और पता कर लेता हूँ, मैंने ना कुछ एक कैश के स्टॉक्स भी निकाले हैं जहाँ पर आज अच्छा मोमेंटम मिल जाएगा वापस से। कैस्ट्रॉल इंडिया एक बार दिखाएंगे जरा, कैस्ट्रॉल इंडिया स्क्रीन पर। आयुष मैं जरा स्पीड से पूछूंगा, जल्दी जल्दी बताते जाइएगा, तीन मिनट में रैपिड फायर राउंड शुरू करते हैं। आयुष, कैस्ट्रॉल इंडिया प्लस करना है कि आज नहीं करना? ओ ठीक है, आयुष से भी बात नहीं हो पाएगी, कनेक्शन वीक है। सुमित जी स्पीड से बताइए, कैस्ट्रॉल इंडिया हाँ या ना, प्लस करूं कि छोड़ दूं?
मैं वेट करूंगा यहाँ पे कल का हाई क्रॉस करने के लिए।
आप वेट करेंगे, ठीक है, छोड़ देते हैं sir. Central bank, Sumit ji central bank type कीजिए, इकसठ रुपए का शेयर है, प्लस करेंगे या नहीं?
जी बिल्कुल प्लस करेंगे, गैप अप भी हो रहा है तो भी यहाँ पे मैं और एडिशन करूंगा।
ठीक है, एक है और एनएमडीसी, अक्षय प्लस करोगे या नहीं एनएमडीसी खुलते ही?
जी, रेजिस्टेंस के ऊपर है, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आपको बनाना है 223 का, क्योंकि एक ब्रेकआउट ट्रेड है, चल पड़ा तो 235 तक टारगेट बनेगा डे ट्रेडिंग के लिए।
ठीक है। जय पटेल, यूको बैंक कल का ब्रेकआउट है, सुमित जी ने देखा था इस शेयर को अच्छे से, आप जरा वापस से चेक कीजिए यूको बैंक, जय पटेल इसको खुलते प्लस करें कि नहीं?
डेफिनेटली प्लस करना चाहिए, पब्लिक सेक्टर बैंक में मोमेंटम भी है और मुझे लग रहा है ब्रेकआउट के जोन पर है, तो 52 के टारगेट के लिए स्टॉक को लॉक करना चाहिए पहले।
ठीक है, एक और शेयर है NHPC, कई बार ये थोड़ा फील करता है कि मेरा बड़ा भाई NBCC बहुत आगे निकल गया। जरा NHPC चेक करेंगे आप आ, सुमित जी, NHPC टाइप कीजिए, 92 का शेयर होगा, जरा बताइए।
हम्म जी आ, मैं यहाँ पे वेट करूंगा, इसको मैं जल्दी से प्लस नहीं करूंगा क्योंकि एक ओवर बॉट टेरिटरी में है और कल का हाई क्रॉस होगा तो ही मैं एडिशन करना चाहूंगा।
बाटा इंडिया आज 2% डाउन खुल रहा है, अक्षय शॉर्ट मारे क्या बाटा इंडिया पे?
जी, बाटा इंडिया में वेट एंड वॉच रहेगा, शॉर्ट का मार्केट अभी भी है नहीं तो कंफर्ट नहीं है मेरा शॉर्ट।
ठीक है, इसके अलावा अशोक लीलैंड ये चल नहीं रहा टाटा मोटर्स के मुकाबले, कंपेयर करेंगे जय पटेल। अशोक लीलैंड कोई ट्रेड बनता है तो फिर बताओ, नहीं तो छोड़ेंगे इसको।
नहीं सर, इसको छोड़ दो, मोमेंटम वाले काफी दूसरे स्टॉक है ऑटो सेक्टर में, तो इसको छोड़ देना चाहिए।
ठीक है, इसके अलावा एक शेयर मेरे को और दिख रहा है आज, वो है इंडियन होटल्स। नंबर्स के बाद चार परसेंट ऊपर खुल रहा है सुमित जी, चार परसेंट ऊपर खुल रहा है इंडियन होटल्स, खुलने के बाद भी प्लस करना है क्या?
जी बिल्कुल लग रहा है कि मोमेंटम यहाँ भी बनेगा, टूरिज्म सेक्टर को काफी अच्छा बेनिफिट मिलने वाला है, हमने दो दिन पहले भी डिस्कस किया था, बिल्कुल एडिशन कीजिए।
एक और शेयर है वी गार्ड, आज काफी इंटरेस्टिंगली खुल रहा है ये, अमूमन ये हमको दिखता नहीं है शुरुआत में। वी गार्ड जरा स्क्रीन पे लाएं और जय पटेल जरा चेक करना, वी गार्ड तीन सौ तीन रुपए का शेयर है, खुलते प्लस करें।
सो 305 के ऊपर अगर ये स्टॉक जाए तो प्लस करना चाहूंगा। अक्यूमुलेशन के बाद ये स्टॉक में ब्रेकआउट आया, वॉल्यूम है काफी है, तो 305 के बाद ही मैं इसको लॉक करूँ।
एनबीसी देखो।
ठीक है, गेल आ गया 175, 190 से 200 तक के टारगेट के लिए अक्षय पी भागवत पूरी सीरीज में बना रहा हूं गेल में, आज थोड़ा गैप कर रहा है दो रुपए का।
जी, बहुत स्ट्रॉन्ग चार्ट स्ट्रक्चर है, पूरे सीरीज की बात करें तो 190 तक टारगेट बन सकता है, तो बिल्कुल बाय करके चले GAIL, support area 170, stop loss 168, target 190 to 195।
Sumit एक आखिरी क्वेश्चन है इंडिगो, कल जब अनाउंसमेंट हुई कि 517 नए रूट खोले जाएंगे, इंडिगो लास्ट में चला और क्लोजिंग बहुत अच्छी करके गया, आज ओपनिंग एक परसेंट ऊपर कर रहा है, क्या करूं?
For the day and for portfolio also, बिल्कुल आप ऐड कीजिए।
ठीक है सर, डन, बहुत शुक्रिया। आप रैपिड फायर राउंड में हमने जितनी कोशिश कर सकते थे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर्स लेने की हमने ली। इक्कीस आठ सौ के ऊपर खुल रहे हैं, पहले तो गैप वालों को बहुत उनका छियालीस पाँच सौ लग गया, तो हमने जो आपके सामने बात रखी थी भगवान की कृपा से धीरे धीरे करके हम वैसे उसी तरफ ही बढ़ रहे हैं। अब जरा आप देखेंगे चौदह सौ शेयर आपके एडवांसेस के साथ खुल रहे हैं, बाजार अपने आप को आज टिकाने की कोशिश करेगा, थोड़ा 800 के ऊपर जितना ऊपर जाएंगे उतना कंफर्ट का लेवल आएगा और उतना भय पैदा होगा इक्कीस आठ सौ को शॉर्ट करने वालों का। 136 पॉइंट ऊपर आ चुका है, 320 पॉइंट ऊपर bank nifty है। bank nifty को छियालीस पाँच सौ पे हाथ बदला करना है, इसलिए थोड़ा समय लेगा यहाँ पे आके, बट ज़्यादा इंटरेस्टिंग पार्ट Nifty पे है, कवरिंग स्पीड वहां से भी हो सकती है। 842 पैंतालीस हो चुका है। आते हैं सीधा सीधा शेयर्स पे कि आज चलने वाले शेयर्स कौन से हैं। अगर आज आप शुरुआत में देखेंगे तो BPCL दो परसेंट ऊपर है, टाइटन डेढ़ परसेंट ऊपर है। सभी ने मेंटेन बाय किया था, थोड़ा कट लिया था, इसलिए मेरे सेंस थोड़ा कंफ्यूजन का था कि मैं शुरुआत में क्या करूं। मैंने आपको बोला कि अब रुकना, शुरुआत अच्छी कर रहा है तो अब टाइटन को चेक करेंगे हम अभी कि इसमें क्या किया जा सकता है। आईसीआईसीआई बैंक, एसबीआई लाइफ, कल सोनी पटनायक हमारे साथ थी, उन्होंने आपको एसबीआई लाइफ के कॉल भी दिलवाई थी चौदह सौ अस्सी की, मेरे को याद है अच्छे से, तो उसका बेनिफिट भी आपके अकाउंट में आ रहा होगा। टेक महिंद्रा आज डेढ़ परसेंट ऊपर है। इसके अलावा आज एचसीएल टेक भी ऊपर है। आज शुरुआत में आईटी कंपनीज हेल्प करने के लिए आए हैं, इसलिए थोड़ा आप bank nifty को nifty को थोड़ा स्पीड से ऊपर देख पा रहे हैं as compare to bank Nifty, क्योंकि bank Nifty ऑलरेडी गैप के साथ आके उसने अपना काम कर दिया था। लेकिन Nifty देखो बहत्तर पॉइंट ऊपर आ गया। इक्कीस आठ सौ के ऊपर नहीं रुकना, नहीं शॉर्ट करना, कवरिंग आएगी, करीब साठ पॉइंट आप और जोड़ चुके हो। लेकिन फिर भी मैं बोलूंगा अभी और पक्का हो जाने दो, फिर आपको बाईस हजार का रास्ता भी खोलेगा। रिलायंस इंडस्ट्रीज शुरुआत में आज ऊपर है, इसको भी आप चेक कर लीजिए। बजाज फिनसर्व ये टूटा था दो चार दिन पहले, ये भी आज ऊपर है, इसमें भी आपको अच्छा ट्रेड आपको देखने को मिल रहा है। करीब करीब 170 पॉइंट की बढ़त है। अच्छा, कमजोर वाले शेयर्स भी मैं आपको बताता हूं। Eicher Motors दो परसेंट नीचे, आपने देखी होंगी प्लेट्स वो जिसमें इनके नंबर्स आए हैं। इसके अलावा मारुति कल चला था, आज नहीं चल रहा। कल इसके क्लोजिंग ठीक थी बट आज ओपनिंग में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग है। हिंदुस्तान यूनिलीवर बड़ा शेयर ऑलमोस्ट फ्लैट है, तो मेरे को स्क्रीन पे कोई ऐसे शेयर दिख नहीं रहे जिसकी वजह से बाजार ड्रैग करके एकदम से नीचे आ जाएगा। या तो ये यहीं टिकेगा या तो थोड़ा और बढ़ेगा। अभी तक तो स्क्रीन देख के ऐसा लग नहीं रहा कि बाजार टूटेगा। एक बार आप इंडिया विक्स दिखा सकते हैं। देखो कल इंडिया विक्स दस परसेंट टूटा था, तो उसने जो बजट का फीवर है ना उतार दिया अपना, और आज ढाई परसेंट शुरुआत में टूट गया और फीवर उतर गया। ये सोलह वाला इंडिया विक्स ऑलरेडी फोर्टीन आ चुका है। तो बाजार क्या करेगा, यही रुकेगा या धीरे धीरे करेगा। और मेरे को लगता है थोड़ा फ्राइडे है आज, तो आज थोड़ा थक भी गए हैं सारे लोग बजट की वजह से, तो मार्केट में आज आराम से काम होके शांति से निपट जाएगा। ये गैप हमारे काम है। हीट मैप एक बार आपकी स्क्रीन पर लेके आते हैं, फिर मनीष जी आपको जल्दी से छोटे मझोले शेयर्स के बारे में बता देंगे एक मिनट के अंदर, फिर हम मेहमानों से ओपनिंग के ट्रेड लेंगे। सुमित, अक्षय, आयुष, जय, आप तैयार हो जाइएगा, आपको ओपनिंग के सौदे देने हैं। आज आप स्क्रीन देख पा रहे हैं तो Eicher Motors सिर्फ दो परसेंट नीचे आपको एक लौता शेयर दिख रहा होगा, ज्यादातर शेयर्स चल रहे हैं। इसी स्क्रीन में आपको आईटी की थोड़ी पोजीशनिंग ज्यादा दिख रही होगी, इन्फोसिस दिख रहा होगा आपको, विप्रो टेक दिख रहा है, इसके अंदर टेक महिंद्रा दिख रहा है आपको, और एक अच्छा शेयर है रिलायंस इंडस्ट्रीज, इसकी तो वेटेज ही कमाल की है। अब आप ये सोचो रिलायंस इंडस्ट्रीज डेढ़ परसेंट ऊपर हो, आईटी चल रहे हैं, तो Nifty ज़्यादा नीचे आने के चांसेस नहीं है।
देखते हैं अभी क्या होता है। bank nifty इस बीच छियालीस हजार छह सौ पैंतीस हो चुका है, करीब एक परसेंट की बढ़त आपको यहां पर भी दिखी है। मनीष जी, जैसा कहा वैसा ही किया।
बिल्कुल वैसा ही वैसे ही तेजी देखने को मिल रही है। और आपने एक मिनट का कैप लगा दिया तो एक मिनट में मैं साठ सेकंड में सब कुछ बता देता हूँ फटाफट। <laughs> स्मॉल कैप इंडेक्स में देखिए करीब एक परसेंट की मजबूती है, वहाँ एक अच्छी मजबूती देखने को मिली। मिड कैप इंडेक्स में देखिए वहाँ करीब आधे परसेंट की मजबूती है। लेकिन स्टॉक्स देखिए आज के ट्रेड में जो कल चल रहा है तो वही चल रहा है। हुडको देखिए शानदार मजबूती दिखता हुआ। NBCC देखिए वहाँ भी आज के ट्रेड में एक अच्छी मजबूती देखने को मिल रही है। इरेडा देखिए वहाँ खरीदारी है, कहीं ना कहीं सरकारी बैंकों के शेयरों में एक अच्छी मजबूती आज के ट्रेड में भी देखने को मिल रही है। कुछ और स्टॉक्स देखिए आज के ट्रेड में, टेक्समैको रेल देखिए वहाँ खरीदारी देखने को मिली है। जुपिटर वैगन्स देखिए मजबूती वहाँ देखने को मिल रही है। नतीजों के दम पर कैस्ट्रॉल देखिए अच्छे नतीजे हैं, उसके बाद से हम देखें कैस्ट्रॉल में एक अच्छी मजबूती देखने को मिली। छोटे बैंकों में देखिए आज सेंट्रल बैंक में थोड़ी खरीदारी देखने को मिली है। इसके अलावा साउथ इंडियन बैंक एक शेयर है, वहाँ भी आज के ट्रेड में मजबूती देखने को मिल रही है। यूको बैंक छोटे बैंक में वहाँ भी थोड़ी मजबूती देखने को मिल रही है। इसके अलावा अब आते हैं कुछ एक और सरकारी कंपनियों में, शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया देखिए वहाँ एक अच्छी मजबूती देखने को मिली है। नतीजों के बाद इंडियन होटल्स में आज अच्छी मजबूती देखने को मिली है। और डिम्पी का एक शेयर आज फिर से जो है लगता है रफ्तार के मूड में है। सुबेक्स देखिए आज के ट्रेड में वहाँ भी करीब तीन साढ़े तीन परसेंट की मजबूती के साथ कारोबार होता हुआ दिख रहा है। इसके अलावा और एक स्टॉक्स देखिए और इस पर मैं फटाफट राय भी लूंगा। ताज जीबी का अगर शेयर देखें करीब आठ परसेंट की मजबूती के साथ जो है कारोबार कर रहा है, दिन के ऊपरी स्तर के साथ मजबूत। और आज होटल स्टॉक्स में तेजी है, होटल लीला वेंचर देखिए वहाँ मजबूती है। टीजीबी बैंक्वेट देखिए वहाँ खरीदारी देखने को मिली है। रॉयल ऑर्किड देखिए वहाँ मजबूती देखने को मिली है। सुमित जल्दी से मैं समझना चाहता हूँ, ताज जीबी के अच्छी मजबूती साढ़े सात परसेंट की मजबूती के साथ जो है रफ्तार बढ़ता हुआ दिख रहा है काफी दिनों के बाद, क्या राय होगी ताज जीबी के पे?
जी बिल्कुल, स्टॉक बहुत अच्छा है। आप अगर वीकली चार्ट देखेंगे तो पिछला जो हाई था वही को आज क्रॉस भी कर रहा है, तो बिल्कुल और आगे अपसाइड का इसमें मोमेंटम बन सकता है। जिनके पास ऑलरेडी होल्डिंग है 280 के एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ आप बने रहे। Next target will be around 315 320।
Banking stocks देखिए सुमित, इंडियन ओवरसीज बैंक छह परसेंट की मजबूती के साथ खरीदारी देखने को ताज जीबी के में और मजबूती बढ़ गई। इंडियन ओवरसीज बैंक का शेयर देखिए एक अच्छी मजबूती दिखा रहा है, छह परसेंट की मजबूती के साथ कारोबार कर रहा है।
डिम्पी जी अगर याद हो तो यूको बैंक के साथ हमने आइडेंटिफाई किया था इंडियन ओवरसीज बैंक को, तो बिल्कुल स्टॉक में काफी अच्छा मोमेंटम है और सिक्सटी रुपीज के टारगेट के लिए आप बने रहिए।
सुमित जी, आपने मेरे को बधाई नहीं दी आईओबी के लिए। यूको बैंक तो आपने बताया था, मैंने तो आईओबी मैंने अपनी तरफ से रखा था, आप एक बार मेरे को बधाई तो दो।
डिम्पी जी बधाई बिल्कुल दोनों को रहेगी, क्योंकि सिर्फ रिवर्सल है। आपने यूको बैंक ट्राई किया था और हमने आईओबी ट्राई किया था।
मेरी तरफ से तो लाख लाख बधाई।
ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर।
<laughs>
कई बार ना क्या होता है कि चीज़ लेनी पड़ती है, आप बुरा ना माने, मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था, ऐसा कुछ नहीं है।
सुबेक्स में मजबूती है और क्या करें,
हाँ अभी थोड़ा बना रहे, सुबेक्स तो चलेगा और थोड़ा पोर्टफोलियो वाले शेयर है उसको रखें, वो तो बहुत चलेगा अभी तो। खैर उसके अंदर काफ़ी गुंजाइश है। मैं जरा एक काम करता हूँ, ओपनिंग के सौदे अभी तक हमने ले लिए, जय पटेल से शुरू करते हैं। जय, आपका ओपनिंग का ट्रेड आज का।
तो ओपनिंग का ट्रेड एनएलसी इंडिया पर रहेगा। 264 के अराउंड भाव चल रहा है। आज के दिन में मोमेंटम काफी मुझे दिख रहा है आते हुए और दिन के उच्चतम स्तर पर अभी ट्रेड कर रहा है। मुझे लग रहा है 275 तक के लेवल इनिशियली दिखा सकता है, उसको पार करने के बाद 282 के लेवल आज के दिन में दिखा सकता है। स्टॉप लॉस के तौर पर अराउंड 258 का स्टॉप लॉस रख के स्टॉक में ट्रेड ले सकते हैं।
है, बाय का ठप्पा लगाइए। और अच्छा, इसमें सभी मेहमानों से बोलूंगा अपने ना टारगेट स्टॉप लॉस आप भी याद रखना, जैसे लगे हमको बता देना, हम टारगेट हिट करवा देंगे, यहाँ पे प्लेट दिखा देंगे ताकि लोगों को बाहर निकलने का रास्ता भी तो मिले ना अंदर आने पे बाद। सुमित जी, आपका ओपनिंग ट्रेड।
आईसीआईसीआई बैंक पे ध्यान रखिए, काफी अच्छा एक ब्रेकआउट दे रहा है लोअर टाइम फ्रेम पे, तो अपना पिछले हाई की तरफ अप्रोच कर सकता है स्टॉक। 1048 करंट मार्केट प्राइस है, 1035 का स्टॉप लॉस, पहला टारगेट रहेगा अप्रोक्सीमेटली 1063 एंड 1075।
जी, आपका ओपनिंग ट्रेड।
जी, यहाँ पे आईटी में मैं बाय की राय रखूंगा। आईटी सेक्टर कल यूएस में भी टेक जायंट्स ने काफी स्ट्रॉन्ग रिजल्ट्स पोस्ट किया था, उसका रब ऑफ आज ओपनिंग ट्रेड्स में आपको आईटी सेक्टर में दिख रहा है। यहाँ पे चुनाव है टीसीएस 3907 का रेट है, 3950 का टारगेट एरिया है और आपका स्टॉप लॉस बनेगा करीबन 3879 का।
ओके, बहुत ही बढ़िया, आपका ओपनिंग ट्रेड तीनों मेहमानों के मिल गए हैं। आ, मैं आपको जरा बार Nifty दिखाना चाहता हूँ, मेरे को थोड़ी खुशी भी हो रही है बता के और अच्छा भी लग रहा है कि बाजार वैसे ही चल रहा है और कवरिंग करवाना उसने शुरू किया है। आज इक्कीस आठ सौ का पहला दिखाया था, फिर उसने चलाया और आप देखो 231 पॉइंट की बढ़त, ऑलमोस्ट हम बाईस हजार के मुआयने पर आके खड़े हो रहे हैं। बाजार डेज हाई पर इक्कीस नौ को पार कर दिया, इसे कहते हैं शॉर्ट कवरिंग, क्योंकि इक्कीस आठ सौ ने इतना डिस्टर्ब कर रखा था कि आपको 100-150 पॉइंट देने में बाजार को सिर्फ 10 मिनट लगे और उसने उड़ा के फेंक दिया कि आप करो शॉर्ट मेरे को। हालांकि ऐसा नहीं है कि शॉर्ट्स वालों को गलत ही है, शॉर्ट्स करना गलत होता है, लेकिन मार्केट का मोमेंटम बहुत फास्ट है और आज आईटी और कुछ एनर्जी शेयर्स ने वापस दम लगा के उड़ा के साइड में रख दिया bank nifty को। आप देखेंगे ना शुरुआत के बाद bank nifty में उतनी स्ट्रेंथ नहीं आई है, वो 500-600 पे था करीब, लेकिन उसको 800 पाने में थोड़ी मेहनत करनी पड़ रही है क्योंकि उसने ऑलरेडी गैप के साथ पहले से ट्रैप कर रखा है और थोड़ी उसकी कवरिंग कम हो रही है क्योंकि कल भी शॉर्ट कवरिंग हुई थी। लेकिन Nifty के पास एक ड्यू था कि आप मेरे को इक्कीस आठ सौ पार करवाना, और हमने मनीष जी आपको सुबह बताया था कि एफ I S की खरीदारी हुई हुई है। एफ I S जब थोड़ा बेस बनाते हैं ना अपना, तो फिर ना बहुत जल्दी जल्दी रेजिस्टेंस तोड़ते हैं।
आप फोर्स देखिए ना, आप फोर्स देखिए ना, इक्कीस आठ सौ के ऊपर थोड़ी देर टिका है, थोड़ी देर इक्कीस आठ सौ चार के आसपास जब प्री ओपनिंग में चर्चा कर रहे थे और वहाँ से फोर्स देखिए करीब करीब 140 अंकों की तेजी, डेढ़ सौ अंकों की तेजी जो है हमने एक फोर्स से तेजी देखने को मिला लगातार जो है ना वर्तमान
हाँ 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 हाँ, वो कवरिंग है, जो ऑप्शंस की कटी है वो पहले 10 मिनट देखते हैं और वही कटती है।
वही
आजकल तो एल्गो लगा हो तो आप सिस्टम काटते हैं, हम तो नहीं काट सकते क्योंकि हम भावनाओं में रह जाते हैं।
बाईस हज़ार तक, बाईस हज़ार, बाईस हज़ार तक पहुंचेगा आज।
रास्ता खुल गया बाईस हज़ार का, और मैं एक काम करता हूँ सुमित से पता कर लेता हूँ। मैं सोचता हूँ कि बाईस हज़ार दो सौ तक का भी रास्ता खुला, एक बार जरा ये भी पता कर लेते हैं। सुमित जी जरा इंडेक्स के बारे में बताइएगा, बाईस हज़ार दो सौ तक का भी रास्ता खुल रहा है क्या? ये तो कंफर्म हो रहा है कि हम बाईस हज़ार तक आ ही जाएंगे।
डिम्पी जी, जो पहला रेजिस्टेंस रहेगा अगर मैं स्पॉट की बात करूं तो 21,960, क्योंकि आप देखेंगे तो 16 जनवरी के बाद जो 17 जनवरी का एक गैप डाउन हुआ था, ये पूरा एक गैप फिल होने पे है। तो जो पहला रेजिस्टेंस रहेगा स्पॉट लेवल पे 21960, यस, अगर ये क्रॉस कर रहा है और आज मुझे क्लोजिंग बेसिस पे मिल रहा है, then we can approach for the new highs also.
आप स्वदेश को लगातार देखते रहिए, क्योंकि हम यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं एक्सपर्ट्स की हेल्प से, थोड़ा अपना डाटा एनालिसिस से, ताकि आपके पास अच्छे से अच्छे सौदे पहुंचा पाएँ और आपके सामने यहाँ पे कुछ ना कुछ और रख पाएँ।
एक शेयर डिम्पी देखिए, और संजीव सर को सुन रहे होंगे पक्का स्वदेश को। NBCC देखिए तेरह परसेंट की मजबूती के साथ दिन के ऊपरी स्तर के आसपास, और संजीव सर कह रहे हैं कि इसमें कितनी तेजी होगी कहना मुश्किल है। मुझे याद है कि शेयर हमेशा हमेशा उनके ना दिल के करीब रहा, हमेशा उन्होंने इस शेयर को रिकमेंड किया। सुमित, आज के ट्रेड में और अच्छी मजबूती रुक नहीं रहा ये तो।
जी बिल्कुल सर, ये राइडिंग द ट्रेंड वाला शेयर है, आप इसको राइड करते जाइए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बनाते जाइए। तो बिल्कुल ये पोर्टफोलियो में आपके जो, जैसे कि वॉरेन बफे भी बोलते हैं कि सिर्फ दो स्टॉक ही काफी है जो आपके पोर्टफोलियो का पूरा वैल्यूएशन बढ़ा देता है। So this is one of the stock. तो अभी भी आप एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बने रहिए, वन फोर्टी नाइन जो आज का ही लो है।
ठीक है, इंटरेस्टिंग, बहुत बढ़िया। आपको मैं जरा दिखाता हूँ आप कौन सा लीड करवा रहा है मार्केट को। करीब ढाई सौ पॉइंट ऊपर आ चुका है Nifty. आप हीरो मोटोकॉर्प के एक बार स्क्रीन पे दिखाइए। ये थोड़ा बदले की भावना से आता है हीरो मोटोकॉर्प। मेरे को ना ऐसे शेयर को देख के ऐसा लगता है कि जिन लोगों ने इसको शॉर्ट किया है ना, ये थोड़ा रिवेंज वाला शेयर है। एक बार जय पटेल आप चेक करेंगे हीरो मोटोकॉर्प, ये सीरीज के अंत तक रखें।
सो हीरो मोटोकॉर्प में डेफिनेटली आज वॉल्यूम के साथ बाइंग आ रहा है, तो मुझे लग रहा है पहले अराउंड फोर सेवन थ्री जीरो का लेवल एक बार पार हो जाए, उसके बाद एक अच्छा मोमेंटम वापस से इस स्टॉक में आ सकता है। ऊपर के लेवल के लिए I would suggest के एक दो दिन के अंदर फोर एट फाइव जीरो के लेवल आ सकता है हीरो मोटोकॉर्प में, बट uh, काफी अच्छा ये स्टॉक में मोमेंटम है, बट फोर सेवन थ्री जीरो के लेवल पार करने के बाद ही फ्रेश लॉन्ग लेना चाहूंगा।
रिलायंस को देखिए, रिलायंस कहीं ना कहीं बाजार में भी जो फोर्स खरीदारी बढ़ी है Nifty में ना, रिलायंस ने कहीं कहीं लीड किया है और एक अच्छी मजबूती के साथ अब वो दिन के ऊपरी स्तर के दो परसेंट की मजबूती देखने को मिली है। लगातार सोनी पटनायक ने इसमें खरीदारी करने की सलाह दी थी, डिम्पी ने पॉजिटिव नजरिया दिया था। रिलायंस को लेकर क्या करना चाहिए सुमित इस लेवल पे?
जी देखिए, दो दिन पहले रिलायंस ने एक डीसीसी फॉर्मेशन किया था, लेकिन वही बेस अपना एक बना के जो 2800 का बेस है उसी को बना के स्टॉक ने एक रिवर्सल दिया है। तो बिल्कुल एक जो छोटा हर्डल है वो परसों का हाई रहेगा 2919, अगर ये क्रॉस हो रहा है तो 3000 के टारगेट्स के लिए जाएगा।
एक एक करके हम शेयर आपके सामने रख रहे हैं और उम्मीद करते हैं आपको फायदा होगा। एक बार जरा सुबेक्स भी दिखा दीजिए, पाँच परसेंट हो गया ये ऊपर। आप ना शांति से बैठिए। अभी क्या बोला आपको सुमित जी ने? सुमित जी ने कहा कि दो शेयर भी आपके पास आ गए तो आपका काम हो जाएगा। I F C I, Subex जैसे शेयर हम आपको उस जगह से बता रहे हैं जहां पे इसको कोई नहीं देखता था, कोई चर्चा नहीं करता था, किसी टीवी स्क्रीन पर नहीं आपको दिखेगा।
स्वदेश ने आपको सबसे पहले ऐसे वो शेयर्स बताना शुरू किए, उसके बाद धीरे धीरे देखिए अब आप दूसरी स्क्रीन से जाके चेक करेंगे ना, फिर उसके बाद बात कर रहे हैं, तो आप पहले गेनर बनो ना, आप फर्स्ट मूवर एडवांटेज आपके पास होना चाहिए ऐसे शेयर्स का। अभी क्या ना मनीष जी, चवालीस होगा, पचास होगा, फिर बहुत सारे लोग इस पर चर्चा करने के लिए आएंगे। तो
अब जनता आएगी कहने के लिए, हाँ कहने के कि भाई छोटे से ऊंचे सब छलांग जैसी बातें करते हैं।
नहीं, मैं लोगों की बात नहीं कर रहा, मैं मैं कई बार क्या होता है ना, एनालिस्ट के रडार पे आता है। अच्छा, उनकी भी गलती नहीं, थोड़ा शेयर पक जाए तो ज़्यादा आना चाहिए, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि आपके शेयर आपके स्क्रीन पर रख रहे हैं।
ताज जीबी की देखिए ना, पहला शेयर जो मैंने सुमित से पूछा कि क्या करना चाहिए, तभी करीब सात साढ़े सात परसेंट की मजबूती थी। अब देखिए ताज जीबी को दिखाइए चौदह परसेंट।
चौदह डबल हो गया जहां से बात हुई।
सुमित ने कहा कि मजबूती देखने को मिल सकती है और देखिए दिन के ऊपरी स्तर के आसपास आता हुआ दिख रहा है।
और मैं बोलूंगा एक कॉपी पेन लेके आप बैठो और अपना लिखते जाओ और उसके मार्किंग करते जाओ। सबसे आसान तरीका है ये काम करने का। मैं भी पहले मैं भी ऐसी था, मैं इधर उधर इधर कोई भी शेयर आ गया, कोई भी इधर उधर देखा, कुछ भी बोल दिया ऐसा ऐसी। फिर मैंने अपने आप को थोड़ा ठीक किया, मैंने कॉपी पेन लिया, लिखना शुरू किया और मैंने स्टार रेटिंग करना शुरू कर दिया। अच्छा ये फाइव स्टार है, थ्री स्टार है, टू स्टार है। तो उससे क्या होगा कि थोड़ा सा पता लगने लगा कि क्या चीज़ अच्छी है, थोड़ी ग्रेडिंग हो गई और कुछ नहीं हुआ। ठीक है, तो आप भी थोड़ा ऐसे ही फ़ायदा लीजिए। आप करीब 245 है। मनीष जी, अगर आप क्वेश्चन नहीं भी पूछेंगे ना, मैं अपनी तरफ से बता देता हूँ, जिनको भी ऐसा लग रहा है कि मेरा आज का काम हो गया Nifty का और उसको ऐसा लग रहा है कि मेरे को प्रॉफिट बुक करना चाहिए, तो भले आप थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लो। जिनको ऐसा लगता है कि मेरा bank nifty का काम हो गया, मैं तो तीन चार दिन से लेके बैठा हूं, मेरे को प्रॉफिट बुक करना चाहिए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस दे सकता हूं, वो इक्कीस आठ सौ का ही है, इक्कीस आठ सौ का, इक्कीस आठ सौ का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा के आप बैठ जाओ।
आप एक स्टॉप लॉस दे दीजिए ना, प्रॉफिट बुक करने ट्रेडिंग हो ज़्यादा बेहतर है, जितना मिले क्या दिक्कत है, है? थोड़ा नीचे नहीं होगा इक्कीस आठ सौ,
ज़्यादा नीचे तो फिर आप नौ सौ का लगा लीजिए, इक्कीस नौ सौ का आप एक स्टॉप लॉस लगाइए और आप बैठे रहिए, क्योंकि जो शुरुआती मोमेंटम है ना मेरे को दिख गया है, लेकिन उसके बाद ना मेरे को शेयर्स सुनने में, देखने में, डाटा को पकड़ने में ना थोड़ा मेहनत करनी पड़ रही है।
इक्कीस इक्कीस नौ सौ
इसका मतलब ये है कि बाजार के अंदर वो फोर्स नहीं आ रहा कि मेरे को रिपीट बहुत फास्ट आए, है ना।
और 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 तेजी देखने को मिला।
इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आया हुआ प्रॉफिट हाथ से मत जाने दो, पकड़ लो उसको और अच्छे से ट्रेल करो, इक्कीस नौ सौ लगाओ और ट्रेल करो।
bank Nifty
bank Nifty छियालीस पाँच सौ, उसको ट्रेल करो।
छियालीस पाँच सौ लगा। अभी और एक शेयर देखिए, कुछ वोरा से बात हुई थी तीन दिन पहले, हमने बीएमएल की बात की थी, तीन दिन का चार्ट दिखाई, उन्होंने कहा था खरीदारी की एक अच्छी मजबूती देखने को मिली, चार हज़ार तक का उन्होंने लक्ष्य बताया था। आज देखिए हासिल होता हुआ दिखा, तीन दिन में देखा क्या शानदार तेजी देखने को मिली है बीएमएल में, एक छब्बीस परसेंट की मजबूती केवल केवल इस हफ्ते में देखने को मिली है।
ठीक है,
सुमित, और कितनी तेजी दिख रही है बीएमएल में? सुमित
जी सर। मनीष जी, स्टॉक अभी एक ओवर ओवर बॉट टेरिटरी में आ चुका है। देखिए ऑलमोस्ट आरएसआई आप देखेंगे तो नियर बाय 85 है, तो न्यू एंट्री के लिए तो कोई भी यहाँ पे अभी मुझे नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर जिनके पास होल्ड है तो हमारा जो पहला टारगेट है दैट इज अराउंड 4192, यानी बयालीस का जो लेवल है वहां पे एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है।
ठीक है, डन।
इस बीच आपको एक शेयर मैं और नोटिस कराता हूँ, काफ़ी दिनों बाद उसकी भी ओपनिंग में पोजीशनिंग काफ़ी अच्छी हो रही है और मेरे को लग रहा है कि आने वाले दिन थोड़े ठीक हो सकते हैं भाव के हिसाब से। वो है जी एंटरटेनमेंट। एक बार ज़रा वापस से दिखाएं, इसने क्या किया, 150 160 वाला ना नया बेस बना लिया। अभी इस बेस को ना पक्का कर रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप इस शेयर के अंदर आओ, मैंने कई बार आपको बताया कि अगर आप शेयर खरीदना, कंपनी खरीदनी है तो आओ, डील खरीदनी है तो मत आओ। डील पता नहीं क्या होगी और किस रूप में होगी ये भी नहीं पता, लेकिन कंपनी अच्छी है, कंपनी का प्रॉफिट अच्छा है, कंपनी का मार्केट शेयर अच्छा है, बैलेंस शीट अच्छी है, कैश पोजीशनिंग अच्छी है। आप उस हिसाब से इसको चेक करो ना वैल्यूएशन पे, आपको जमता है तो आओ, नहीं तो छोड़ दो। एक बार जय पटेल, मेरे को आपसे थोड़ी हेल्प चाहिए इस शेयर के बारे में, जरा जी एंटरटेनमेंट के बारे में बताइए। मैं एक पोजिशनल प्लेयर हूँ, 150 से 170 के बीच में इसको रखना चाहता हूँ और करीब मेरा टारगेट 300 रुपये का होगा। क्या मैं सही फैसला ले रहा हूँ और मैं पोजिशनली रखूँगा?
सबसे पहले मैं आज के जो ओपनिंग ट्रेड था एनएलसी इंडिया, वो उस पर एक अपडेट देना चाहूंगा। अराउंड 265 पर दिया था, अभी 275 चल रहा है, तो टारगेट वहां पर 8 हो चुका है, 3.5% का अपसाइड थोड़े मिनटों में आ चुका है। सो वो अपडेट पहला है। और जी की बात करें तो जी में मुझे लग रहा है तीन सौ के लिए नहीं, एक
लगने दीजिए एक मिनट, एक मिनट, एक minute sir. NLC India target वापस से चलाओ, दो बार चलाओ। एनएलसी इंडिया आपका टारगेट हिट हो गया और मैं सभी मेहमानों से बोलूंगा जिस जिसकी जैसे सी कॉल है, अक्षय भगत एनएमडीसी आप चेक कर लेना, आपका भी शेयर चल रहा है, मैंने थोड़ी देर पहले ही चेक किया था वो।
जी
हाँ आप देख लेना, आपका जब टारगेट लगे तो बताना।
जी।
एनएलसी इंडिया टारगेट हिट हो गया। आप पहले मेरे को ये तो बताओ सर, ये बाहर आ जाए ना इससे एनएलसी इंडिया से। जय पटेल
यस सर, डेफिनेटली अभी इंट्राडे पर्सपेक्टिव से बाहर आ जाना चाहिए, बट अगर किसी का एक हफ्ते का व्यू तो डेफिनेटली अंदर होल्ड करके रखना चाहिए। काफी अभी अपसाइड मुझे लग रहा है नेक्स्ट वीक में भी आ सकता
आप जी के बारे में।
है। हेलो,
हाँ आप मेरे को बताओ आप जी के बारे में सर, आप जी के बारे में बताइए।
सो तो जी के बारे में मुझे लग रहा है सेग्रीगेटेड टारगेट रखने चाहिए। सबसे पहले मुझे लग रहा है 170 को कब दो दिनों से होल्ड करके रख रहा है, तो काफी अच्छा एक यहाँ पर बेस बन चुका है। सो किसी को एक्यूमुलेट करना तो वो लेवल काफी अच्छे थे अराउंड 160 टू 170 के बीच में। अपसाइड टारगेट के लिए मुझे लग रहा है पहला जो टारगेट रखना चाहिए किसी को वो 207 का रखना चाहिए। वहां पर एक मूविंग एवरेज का सुपर ट्रेंड लेकर दोनों का रेजिस्टेंस है और टेक्निकली, बट ये स्टॉक को अगर थोड़े लंबे होराइजन के लिए रखे डील के पर्सपेक्टिव से, जैसे आपने बताया वहां ना रखे, तो ये स्टॉक को डेफिनेटली 270 टू 290 के टारगेट के लिए रख सकते हैं। 300 मुझे थोड़ा अपसाइड की ओर पर ज्यादा लग रहा है, तो, तो अराउंड 270 टू 290 की रेंज में हम टारगेट के तौर पर रख सकते हैं आने वाले 6 से 8 महीनों के।
ठीक है, डन। 960 तक हम ऑलरेडी आ चुके हैं, 21,960 तक Nifty के हिसाब से।
और अगर भगवान की कृपा रही तो सब कुछ आज ही आज में ये बाईस हज़ार भी दिखा सकता है। आप सिर्फ ट्रेल करो, इक्कीस नौ सौ का स्टॉप लॉस लगाओ, आपको लगता है प्रॉफिट आया हुआ है, बुक करना है, आपकी अपनी मर्जी है। एक बार जरा रिलायंस इंडस्ट्रीज आप दिखाएंगे, ये ढाई परसेंट ऊपर है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज ना केवल बाजार को ठीक कर रहा है बल्कि बाजार को नए हाई पे ले जाने की कैपेसिटी रखता है और ये लेके जा रहा है। रिलायंस को देख के मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई है और मेरे को ऐसा लग रहा है कि रिलायंस ना केवल अपने रिकॉर्ड स्तरों पर चल रहा है बल्कि बाजार को भी ले जाएगा ऊपर रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का कोई ऑप्शंस का सौदा है तो जरा चेक करवा लेते हैं, क्योंकि सीधा रिस्क लेना भी खतरनाक है। कोई ऑप्शंस का ट्रेड है तो जरा सुमित जी चेक कर लो, है तो बताना, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है सर।
इसे सिर्फ दो मिनट दे दीजिए तो एक बेटर ऑप्शन रहेगा।
आप दो मिनट लीजिए, जब तक मैं एक काम करता हूँ, अक्षय पी भागवत से जरा उनका एनएमडीसी पता कर लेता हूँ। एनएमडीसी अक्षय पी भागवत, आपका टारगेट क्या था?
जी, अगर आप डे ट्रेडिंग करते हैं तो इसमें मैं करीबन 235 तक टारगेट मान के चल रहा हूँ।
35 का टारगेट अभी है, पांच रुपए इसमें बने रहे ना, कोई दिक्कत तो नहीं ना सर?
जी जी, बने रहिए। डे लो का स्टॉप लॉस बनाइए क्योंकि एक रेजिस्टेंस एरिया पार करा है गैप अप में, तो आपको 227 तक आपको स्टॉप लॉस बनाना ही है इसमें, क्योंकि एक ब्रेकआउट ट्रेड है।
ओके ठीक है, डन। मनीष जी।
ये तो कुछ और स्टॉक्स देखिए जिसमें आज के ट्रेड में मजबूती देखने को मिली। आदित्य बिरला कैपिटल देखिए आज के ट्रेड में एफएनओ का एक ऐसा स्टॉक जिसमें कि आज के ट्रेड में हम देख रहे हैं अच्छी मजबूती देखने को मिली है। सुमित, क्या राय हुई आदित्य बिरला कैपिटल पे? सुमित
जी जी, आदित्य बिरला का देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो एक स्ट्रॉन्ग बेस बनाया था। पिछली बार भी स्टॉक ने अपना प्रीवियस जो रेजिस्टेंस था 180 के लेवल्स पे वहीं से ही रिजेक्शन लिया था, लेकिन आज का जो कैंडल है वो काफी अच्छा एक फॉर्मेशन है। तो यहाँ पे अगर मैं वन से वन एटी का फिर से जो लेवल है वो एक रेजिस्टेंस का काम करेगा बिल्कुल। अगर आप क्लोजिंग मिल रहा है then we can go ahead. यहाँ पे ट्रेंड लाइन का आप एक ब्रेकआउट भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो स्टार्ट हो रही थी जुलाई से, तो 180 के ऊपर आप एक फ्रेश बाइंग अपॉर्चुनिटी देखिए for the levels of 196।
Patel engineering का शेयर देखिए अक्षय, यहाँ एक अच्छी मजबूती देखने को मिल रही है, बहत्तर तिहत्तर के आसपास वापस से ट्रेड कर रहा है। क्या राय होगी पटेल इंजीनियरिंग पे?
इंजीनियरिंग का ब्रॉडर चार्ट स्ट्रक्चर देखेंगे तो काफी टाइम इसने एक रेंज में स्पेंड करा है। एक बॉटमिंग का जो ब्रेकआउट है उसने करीबन 68 के आसपास दो दिन पहले ब्रेकआउट दिया है, तो पॉजिटिव चार्ट स्ट्रक्चर है। यहाँ पे जो टारगेट मैं देख के चल रहा हूँ 77 से 80 आपका टारगेट एरिया रहेगा। 67 का आपका स्टॉप लॉस बनेगा, तो 77 से 80 टारगेट के लिए आप पटेल इंजीनियरिंग बाय कर सकते हैं।
पटेल इंजीनियरिंग में खरीदारी करने की सलाह। एक शेयर और देखिए जिसमें हम काफ़ी दिनों के बाद अच्छी मजबूती देखने को मिली, रेपो होम फाइनेंस देखिए करीब करीब साढ़े चार पाँच परसेंट की मजबूती देखने को, जब मैंने शेयर को देखा था तब एक डेढ़ परसेंट की मजबूती थी, मजबूती थोड़ी और बढ़ी है रेपो होम फाइनेंस में। क्या राय होगी शेयर पे सुमित?
जी मनीष जी, रेपको में देखिए रिसेंटली कल आ, कल स्टॉक ने एक क्लोजिंग बेसिस पे भी 450 के ऊपर क्लोजिंग दिया हुआ है, जो इसका एक प्रीवियस हाई था, और आज स्टॉक ने गैप अप दिया हुआ था। अब गैप अप के बाद थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आया है, लेकिन ये 450 जो है स्ट्रॉन्ग जोन है, तो यहाँ पे आप यूटिलाइज कीजिए डिप्स को और एंट्री का यहाँ पे मौका देखिए। तो जिनके पास ऑलरेडी होल्डिंग है 434 का एक स्टॉप लॉस लगाइए और अपसाइड में 520 के टारगेट के लिए आप वेट कीजिए।
ठीक है।
एक शेयर और देखिए डिम्पी, कल भी चर्चा हुई थी जब हम लोग कर रहे थे ना मार्केट पंचायत, तो एक शेयर की चर्चा चर्चा हुई थी, वो शेयर था ट्रेंट।
हम्म हम्म
इस थीम में जब महिलाओं की नारी सशक्तिकरण के बाद ट्रेंट जैसे स्टॉक्स की चर्चा हुई थी उस दौरान ट्रेंट का शेयर देखिए करीब करीब तीन परसेंट की मजबूती के साथ दिन के ऊपरी स्तर के आसपास पहुंच रहा है।
हम्म
क्या रहा होगी जय ट्रेंट को लेकर?
Just a second. So Trent पर मुझे लग रहा है थोड़ा रेजिस्टेंस के वहां पर है, तो थोड़ा ये स्टॉक को अभी के लिए अवॉइड करना चाहिए। एक बार लेवल पार कर ले रहा हूँ थ्री टू सेवन जीरो, उसके बाद ही फ्रेश खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि ज्यादा अपसाइड यहाँ से मुझे रेजिस्टेंस के वहां नहीं दिख रही। सो उसको रेजिस्टेंस को क्रॉस करने के बाद ही फ्रेश खरीदारी यहाँ पर कर सकते
ठीक है। आ, सुमित जी, आपने वो रिलायंस की ट्रेड देख लिया ऑप्शंस का?
डिम्पी जी देखिए ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का जो पुट है काफी स्ट्रॉन्ग एक बेस बना चुका है और अब अपसाइड में एक मोमेंटम भी क्रिएट हो रहा है, तो 2900 जो एक आपका आईटीएम रहेगा वहां पे आप एंट्री कर सकते हैं। आ, लेकिन आज के ही सेशन में अगर से प्रीमियम की बात करें तो 60% का अभी तक अपसाइड आ चुका है, तो एक एग्रेसिव ट्रेड रहेगा। 2900 का कॉल आप बाय कीजिए। करंट मार्केट प्राइस है आपका 75, मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस मेंटेन करूंगा 62 का, और अपसाइड में इसका मोमेंटम अगर बन रहा है तो 104 के टारगेट के लिए ये जा सकता है।
ठीक है, अब आपको लाइव प्राइस हम दिखाने की कोशिश करते हैं ताकि आपको सामने टिक बाय टिक भी दिखे। आप इसको ना बहुत अच्छे से समझ लीजिए। ये जो एरो डाउन है, चेंज इन ओआई वाला, ये शॉर्ट कवरिंग का सूचक है, 58% है। एक बार मेरे को टारगेट और स्टॉप लॉस सर एक बार वापस से बताना, मैं लिख नहीं पाया। छिहत्तर पचहत्तर छिहत्तर पे दिलवा रहे हो target stop loss sir?
Stop loss रहेगा 62 का और टारगेट रहेगा 104 का।
एक सौ चार रुपये का, बासठ रुपये का स्टॉप लॉस है। प्रोड्यूसर साहब अगर आप लिख पाओ ना, ये भी लिख दिया करो। मैं आपको बताऊं, ऑप्शंस के अंदर आपको ना स्विंग ट्रेड का बड़ा बेनिफिट मिलेगा। अब आप देखो थोड़ी ही देर में अगर सब कुछ ठीक रहा ना तो आप देखेंगे थोड़ी देर में पिचासी भी हो जाएगा, नब्बे भी होगा, और थोड़ी ही देर में कर देगा। तो आपको ना फ्री जल्दी करेंगे ऑप्शंस, तो एक्टिव रहिएगा। बात करते करते मैं तीन रुपये ऊपर चला। सर इसका लॉट साइज क्या है सुमित जी? इसका लॉट क्या है रिलायंस का? मैं भूल गया।
टू फिफ्टी का।
250 का। तो 250 रुपए का लॉट है, हर एक रुपये यानी कि हर एक टिक से आपको ढाई सौ रुपये आएंगे। मान लीजिए तीन रुपये चला तो साढ़े सात सौ रुपये हो गए, चार रुपये चला तो हज़ार रुपये आपके अकाउंट में आए। आप लेवल्स नोट कीजिएगा, वापस से लाइव वाली प्लेट भी दिखा देना। हाँ, 104 का टारगेट है, 62 का स्टॉप लॉस है। अभी वापस से स्क्रीन पे दिखाओ, 78 अराउंड चल रहा है, 75 पे प्लस करवाया था, आप इस पर ध्यान रखिएगा। नीलेश जैन भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, ऑप्शंस का ट्रेड एक उनसे भी आपको दिलवाते हैं। लेके आइए नीलेश जैन को और ऑप्शंस का चैंपियन। नीलेश जी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच समय देने के लिए। सर कल ना मैं आपको सच्ची बताऊं, मैं आपको भी बहुत मिस कर रहा था। हालांकि कल राइटर्स का दिन था तो मेरे को ऐसा लगा अगर आप कल हमारे साथ होते तो एक दो राइटिंग वाली कॉल मैं आपसे पता कर लेता। कोई बात नहीं सर, लेकिन आज पूर्ति कर दीजिए, कॉल पुट जो भी आपको देख के बताना है sir.
Morning Dimpy ji. आ, बिल्कुल देखिए आज के सेशन में आ, हर तरफ ग्रीनरी देखने को मिल रही है और इस प्रकार की तेजी में हमें दिग्गज के साथ रहना चाहिए।
Good morning sir.
जहां पे लीडरशिप हमें आती हुई नजर आ रही है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। आज एक fresh all time high levels Reliance Industries में देखने को मिल रहे हैं और काउंटर काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है।
एक मिनट, एक मिनट सर, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए सर, एक मिनट, एक मिनट नीलेश भाई, एक मिनट, एक बार जरा सुमित जी को भी दिखाओ, सुमित जी को।
अभी भी हमें यहाँ से लग रहा है कि ये तीन हजार
ऐसा क्यों हो रहा है नीलेश जी आपके साथ, आपका मैच हो रहा है? आप मानोगे थर्टी सेकंड पहले मैं रिलायंस निपटा के आया, अभी खत्म करके आया, और यही ऑप्शंस का ट्रेड ही पता किया था। तो चलो अब आप बता दो, सुमित जी को भी साथ में रखना विंडो में, नीलेश भाई को भी रखना, और बीच में वो प्लेट चलाना।
आ, बिल्कुल देखिए डिम्पी जी, ऐसा इसलिए हो रहा है कि बाजार में जब ऑप्शन का ट्रेड देते हैं तो मोमेंटम के साथ रहना होता है और मोमेंटम के साथ अगर काउंटर 52 वीक हाई और ऑल टाइम हाई पे हो तो वहां पे और कन्विक्शन बढ़ जाता है।
हाँ
तो इसी प्रकार का कन्विक्शन रिलायंस में देखने को मिल रहा है और एक काफी अच्छा पैटर्न है, high top and high bottom formation बन रहा है, लॉन्ग बिल्डअप भी हो रहे हैं, तो इससे बेहतर पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल नहीं सकता। इसीलिए ऑप्शन के जरिए यहाँ पे खरीदारी करने की सलाह दे रहे हैं। इनफैक्ट फरवरी सीरीज के पर्सपेक्टिव से रिलायंस इंडस्ट्रीज यहाँ से 3000 के पार हमें जाता हुआ नजर आ रहा है। इसीलिए 2940 का कॉल ऑप्शन जो करंटली 58-60 रुपीज के आसपास आ चुका है, यहाँ पे रिस्क एंड रिवॉर्ड काफी अच्छे नजर आ रहे हैं। 46 रुपीज के आसपास का स्टॉप लॉस रखना होगा, छोटा सा स्टॉप लॉस एंड टारगेट, दो टारगेट होंगे, 80 रुपए का पहला टारगेट होगा, 92 रुपीज का दूसरे टारगेट होंगे। और रिलायंस इंडस्ट्रीज में 2940 का कॉल ऑप्शन खरीदने की सलाह होगी। Risk and reward in term of rupees अगर हम देखें तो 4000 रुपए का रिस्क है, 8000 रुपीज के रिवॉर्ड यहाँ पे बनते हुए नजर आ सकते हैं अगर सेकंड टारगेट मीट होता है तो। तो यहाँ पे रिलायंस का 2940 का कॉल ऑप्शन लॉन्ग करने की सलाह होगी।
ठीक है, डन सर। सर अभी आपने जो स्ट्राइक दी है हमको 2940 की दी है, सुमित जी ने हमको जो स्ट्राइक दी है वो उनतीस सौ की दी है। आप देख लो दोनों ही सौ रुपये से नीचे के एक्सरसाइज प्राइस है। ये जो कॉल है इसका बासठ से चौंसठ रुपये है, पहला अस्सी रुपये टारगेट, फिर बाद में 92 का टारगेट है।
छियालीस रुपये का स्टॉप लॉस है, रिस्क रिवार्ड वन इस टू टू में लगा हुआ है, आठ हज़ार रुपये आएंगे, चार हज़ार रुपये जाएंगे। और सुमित जी ने जो कॉल दी हुई है आपको वो टू नाइन डबल जीरो उनतीस सौ की दी हुई है और उसमें भी कुछ कुछ ऐसे ही है, उनके भी टारगेट एक सौ प्लस के भी हैं। तो आपके पास दो ट्रेड हो गए, अपना रिस्क अकॉर्डिंगली चेक कीजिएगा। मैं फिर से बोलूँगा, दस में से नौ लोग लॉस इसलिए करते हैं ना वो स्टॉप लॉस को फॉलो करते हैं और लेने के बाद ऐसा लगता है कि वो ही चल जाएगा, ऐसा नहीं है। कई बार क्या होता है पोजीशन नहीं चलेगी, इसमें एक थीटा लगा होता है जिसको टाइम वैल्यूम कहते हैं। टाइम वैल्यू इसको धीरे धीरे करके डिके करती जाती है, गलाती जाती है। आप वैसे समझें कि जब भी आप कोई ऑप्शंस खरीदते हैं ना तो उसमें एक टाइमर लगा होता है, अगर आप वो जल्दी नहीं हुआ ना तो टाइमर क्या आपके ऑप्शंस को ख़त्म कर देगा। आप ऐसे अपने माइंड को समझा दो कि मैं जो ऑप्शन ले रहा हूँ उसमें टाइमर है, अगर उस टाइम के बीच बीच में नहीं चला तो वो गल जाएगी। तो ये ऑप्शन ट्रेडर्स होता वॉल्यूम बहुत है, लेकिन थोड़ी पढ़ाई की भी ज़रूरत है, ज़रूर ध्यान रखिएगा, नहीं तो फिर इसी तरह से हालत होती है, दस में से नौ लोग इसमें से पैसा गंवाते हैं। ठीक है sir, Nilesh ji thank you very much, और सुमित जी आपका भी शुक्रिया, बढ़िया से आपने दोनों में बता दिए। हमने लाइव प्राइजेस भी आपके लग दिए टू नाइन फोर जीरो का, ये हमने आपके सामने ये कॉल की भी लाइव प्राइस दिखा दी, इसमें भी शॉर्ट कवरिंग हो रही है थर्टी वन परसेंट के आसपास। सुमित आप कुछ कहना चाहते हैं क्या?
जी नहीं, एक जो भी बात हो रही थी प्रॉफिट बुकिंग के लिए, तो देखिए आज फोर्स मोटर्स हमने सुबह को सजेस्ट किया था, स्टॉक ने करीबन तीन परसेंट का इंटरडे गेन दिया हुआ है। तो अगर किसी ने ओपनिंग ट्रेड में एज अ लिया हो तो प्रॉफिट बुकिंग करते रहे थोड़ा थोड़ा सा।
क्या थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग करते रहे। अभी आपका टारगेट तो नहीं लगा ना सर अब इस पे? अभी
आ, सर मेरा पोजिशनल एक अप्रोच रहेगा, करीबन आप एक महीने के लिए स्टॉक में बने रहें तो बीस से तीस परसेंट का गेन आपको मिल सकता है यहाँ पे।
इंट्राडे का टारगेट लगवाना है कि हो गया अभी कि इंट्राडे और चल सकता है?
जी, इंट्राडे अभी और भी चल सकता है। तो सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी तो हमेशा एक ही रहती है कि आप स्टॉक में एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बने रहें, तो स्टॉक जैसे ही ऊपर जा रहा है और अगर आपके टारगेट्स, तो हमें अप्रोक्सीमेटली आइडिया है कि यहाँ पे फोर्टी टू हंड्रेड भी इंट्राडे में स्टॉक टच हो सकता है।
ठीक है, बहुत ही बढ़िया, इंट्राडे में टच हो सकता है। आज रिलायंस प्लस Nifty दोनों का दिन अच्छा है, दोनों चल सकते हैं। bank nifty को थोड़ा सा आज रेस्ट मिल रहा है, देखते हैं क्या होता है। मनीष जी,
इस बार Budget में रेल कॉरिडोर समेत कई मौजूदा कोचों को वंदे भारत को जो अपग्रेड करने की बात की गई है। रेल में कई सारे बड़े ऐलान किए गए। इस मुद्दे पे जो है हमारे संवाददाता समीर दीक्षित ने आ, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से खास बातचीत की, वो चंक सुनिए आप।
इन्वेस्टमेंट आप लगभग कैसा देख रहे हैं और वित्त वर्ष ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव के लिए आपका कैपेक्स क्या रहने वाला है?
आ, पिछले साल कैपेक्स दो लाख चालीस हज़ार करोड़ का था। सिग्निफिकेंट अचीवमेंट ऑलरेडी 82% के आसपास अचीवमेंट जनवरी एंड तक हो गया है।
इस साल दो लाख बावन हज़ार करोड़ का कैपेक्स अनाउंस हुआ है बजट में। मैं प्रधानमंत्री जी को और वित्त मंत्री जी को धन्यवाद देता हूँ कि रेलवे के इन्वेस्टमेंट की जो बहुत बड़ी ज़रूरत थी वो इससे पूरी होती है और काम की पेस बहुत अच्छी है। अभी 1300 स्टेशन पे एक साथ काम चल रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा स्टेशन रीडेवलपमेंट प्रोग्राम है ये। कंस्ट्रक्शन की स्पीड आप देख ही रहे हैं, 5500 किलोमीटर साल के बनाना, 15 किलोमीटर पर डे की पेस पे चलना, तो ये करीब करीब दुनिया भर में आज एक एग्जाम्पल है भारत की रेलवे का ट्रांसफॉर्मेशन।
और जो जो तीन कॉरिडोर्स हैं इस पर हम आ, क्या लॉन्ग टर्म विजन के साथ में पाँच दस सालों में हम देख रहे हैं इसको पूरे तरीके से विकसित हो, होता हुआ, और पैसा कितना?
इसी पेस पे बढ़ते रहेंगे। बिल्कुल बिल, बिल्कुल करीब करीब 11 लाख करोड़ का टोटल इन्वेस्टमेंट होगा इन तीनों कॉरिडोर्स पे, और 6 से 8 साल लगेंगे टोटल करने में।
ओके ओके और ये कब संभव होगा कि जब मैं आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर लॉगिन करूं,
2030-31 तक ये संभव हो जाएगा। जैसे कैपा, कैपेसिटी क्रिएट होती है, कैपेसिटी जब क्रिएट होगी तो ज़्यादा ट्रेन चला सकते हैं।
वेट लिस्टेड टिकट का हाँ। ओके
हाईवे में आप देखोगे तो गाड़ियाँ मैन्युफैक्चर कर ली, लेकिन जैसे भी हो, चाहे कंजेशन में भी हो, गाड़ी चल जाती है।
जी,
रेलवे में बिना एक्स्ट्रा पटरी के एक्स्ट्रा गाड़ी नहीं चला सकते।
बिल्कुल।
आपको कई तरह के इनोवेशंस करने पड़ते हैं, स्टेशन के यार्ड के लेआउट में चेंजेस करने पड़ते हैं, टेक्नोलॉजी में ऑटोमेटिक सिग्नलिंग ला रहे हैं, स्टेशंस का डिजिटल कंट्रोल लेके आ रहे हैं, तो बहुत सारे एस्पेक्ट्स पे एक साथ काम चल रहा है।
क्योंकि आप टेलीकॉम भी आ, उसकी जिम्मेदारी आपके कंधों पे। एक सवाल आपसे टेलीकॉम पे लेना चाहूंगा, इस पूरे सेक्टर पे बेसिकली जो एक लाख करोड़ का कॉर्पस फंड जो अनाउंस किया है, ये ठीक से समझ में नहीं आ रहा कि ये फंड आखिर इसका कहाँ इस्तेमाल होगा और ये किस तरीके से इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट करेगा।
आज भारत एक टैलेंट नेशन है और भारत पे बहुत बड़ा ट्रस्ट डेवलप हुआ है।
ठीक।
ये दो फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। टैलेंट नेशन से प्रोडक्ट नेशन कैसे बने? टैलेंट नेशन में बहुत सारी ग्लोबल कंपनीज के ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर भारत में बने हुए हैं।
हम्म।
प्रोडक्ट का डेवलपमेंट हो उसके लिए एक अलग टाइप का माइंडसेट, अलग टाइप का स्ट्रक्चर चाहिए होता है।
अच्छा।
मान लो बुलेट ट्रेन डेवलप करनी हो, उसके लिए अलग सोच चाहिए, अलग फंडिंग चाहिए, अलग तरह की टीम चाहिए।
हम्म।
मान लो आपको इंजन बनाना है एरोप्लेन का, उसके लिए एक अलग सोच चाहिए होती है।
हम्म।
मान लो इलेक्ट्रिक व्हीकल का कंप्लीट पावर ट्रेन आपको डिज़ाइन करनी है, नई बनानी है प्रोडक्ट के हिसाब से, तो प्रोडक्ट नेशन कैसे बने भारत, उस पर काम करने के लिए एक लाख करोड़ का ये कॉर्पस बना है।
ओके। ओके।
बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है ये, बहुत बड़ा स्टेप है। देखो, दस साल में मोदी जी की विदेश नीति और इकोनॉमिक नीति के कारण दुनिया भर का ट्रस्ट हुआ है, तो आज ट्रस्ट शोरिंग हो रही है, नियर शोरिंग ऑफ शोरिंग नहीं है, ट्रस्ट शोरिंग है।
नहीं है, ओके,
भारत पे ट्रस्ट है इसलिए भारत में आके डेवलप करना चाहते हैं, भारत में ट्रस्ट है इसलिए भारत में मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं।
इन्वेस्टमेंट आ रहा है।
तो ये ट्रस्ट और प्रोडक्ट नेशन बनाने का ड्रीम, ये मोदी जी का विजन है इस एक लाख करोड़ के कॉर्पस के पीछे।
मैं एक आखिरी सवाल तो टेलीकॉम पे ले रहा था, लेकिन चूंकि आपने बुलेट ट्रेन का जिक्र कर दिया और वंदे भारत के बिना ये इंटरव्यू अधूरा रह जाता है, इसलिए मैं आखिरी सवाल वंदे भारत पे लूंगा। चालीस हजार बोगी को वंदे भारत में अपग्रेड करना, ये इसका, इसका मायने क्या होगा? दूसरी बात यह है कि जो स्लीपर वंदे भारत ट्रेन को लेकर के जो उम्मीदें हैं वो कैसे हम साकार होते हुए देंगे, और अपग्रेडेशन को लेकर के जो अभी भी कंफ्यूजन है उसको आप दूर करना चाहें।
अपग्रेडेशन, देखो आज अपने पास दो बड़े अनुभव है, वंदे भारत का अनुभव है और अमृत भारत का अनुभव है।
बिल्कुल, अमृत भारत
इन दोनों अनुभवों के आधार पर कई सारे फैक्टर्स हैं जो कि एग्जिस्टिंग कोचेज में लगाए जा सकते हैं।
हम्म
जैसे कपलर, दो ट्रेन को जो दो कोच को जो कपल करते हैं वो कपलर में टोटली नई टेक्नोलॉजी लाई जा सकती है।
कबल करती हूँ,
टॉयलेट्स की टेक्नोलॉजी, टॉयलेट्स कैसे बेटर बने, सिंपल चीज़ें जैसे ब्रेक की टेक्नोलॉजी वो कैसे बेटर आए, चार्जर्स कैसे लग सकते हैं ज़्यादा, पैसेंजर्स की कन्वीनियंस के लिए वेंटिलेशन कैसे बेटर हो, इन सब चीज़ों पे इन दोनों अनुभवों से air conditioned, non non AC दोनों में किस तरह के बेटर फैसिलिटीज़ पैसेंजर्स के लिए लाएं, तो जो रेजिडुअल कोचेज़ हैं जिनकी लाइफ अभी भी बची हुई है, जो कोचेज़ हैं अपने पास, उन कोचेज़ को अपग्रेड करने का ये प्रोग्राम है।
ओके
करीब करीब पंद्रह हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट इसमें आएगा टोटल।
ओके,
अगले पाँच वर्षों में ये प्रोग्राम कंप्लीट होगा और सारे कोचेज़ को अपग्रेड करेंगे।
और स्लीपर?
वंदे भारत स्लीपर का मैंने आप सबको मार्च 24 का प्रॉमिस किया हुआ है, मार्च 24 में आ रही है।
अच्छा,
मैं पिछले दो साल से यही बोल रहा हूँ, एग्जैक्ट मार्च 24 में आ रही है, कहीं टाइमलाइन चेंज नहीं हो रही है।
बिल्कुल। इस सरकार में एक बड़ी बात यह होती है कि जो कहा जाता है वो काफी हद तक पूरा होता है, और अब जब मंत्री जी कह रहे हैं कि स्लीपर वंदे भारत अगले दो से तीन महीनों में पटरी पर आ जाएगी, तो इस पर भरोसा और बढ़ जाता है। कुल मिलाकर के ये बजट एक इस तरीके की उम्मीद जगाता है कि डेवलप्ड नेशन की तरफ अगर हम बढ़ रहे हैं तो किस तरीके का उसका रोड मैप रहेगा। जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो सरकार का फोकस है वो बना हुआ है, और मंत्री जी का पूरा भरोसा है कि देश बहुत जल्द दुनिया की टॉप थ्री इकोनॉमी में आएगा।
ठीक है, बहुत बहुत अच्छे से अपने सारे सवाल पूछे गए और साथ ही जो हमारे केंद्रीय मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव, उन्होंने भी बहुत अच्छे से सारे पॉइंट्स को रखा। हालांकि आज रेलवे काउंटर्स हल्की सी मुनाफा वसूली पे चल रहे हैं, आपको स्क्रीन पर अगर दिखाना चाहे तो आप दिखा भी दीजिएगा एक बार, लेकिन कुछ ज़्यादा डैमेज नहीं है, हाँ कुछ ज़्यादा डैमेज नहीं होगा।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मार्केट अपने आप को थोड़ा रोकने की और अच्छे से कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है और रिलायंस का योगदान अच्छा है। आपको ऑलरेडी 2900, 2940 की कॉल्स दिलवाई हुई हैं। स्टॉप लॉसेस टारगेट को अच्छे से फॉलो करना और उसके बाद आप ट्रेड देखना। एक दो शेयर पता करते हैं। PNB, ये भी काफ़ी बेहतर है। अक्षय पी भागवत, एक बार आप जरा PNB चेक करोगे, सीरीज़ के एंड तक रखना चाहता हूँ।
जी, PNB पीएसयू बैंकिंग थीम ये तो गए दो महीने से चल रहा है और यहाँ बहुत ही तेज मोमेंटम है PNB में, तो मोमेंटम चेज करने वाली बात है यहाँ पे। तो ट्रेडिंग वाला मामला है फ्रॉम द करंट रेट्स 125 का रेट है, मैं मान के चल रहा हूँ 130 से 132, 130, 132 ये आपके टारगेट एरिया रहेंगे। तो अभी भी थोड़ा और पांच से सेवन रुपीज का अपसाइड बाकी है। पोजिशनल हो या ट्रेडिंग हो तो आप ये टारगेट से वर्क करें, पॉजिटिव व्यू मेंटेन करके चलूंगा PNB में।
एक दो मैं सवाल और फटाफट से ले लेता हूँ। हमारे ना व्यूअर्स काफ़ी सारे सवाल पूछ रहे हैं, मैं उसमें से कुछ एक सवाल मैंने छांटे हुए हैं, मैं वो पूछ लेता हूँ। गंगवार जी का ONGC पे है, ये मेरा भी एक क्वेश्चन हो सकता है। ONGC एक बार जरा चेक करेंगे। आ, सुमित आप जरा हम स्पीड से लेते हैं। ONGC जल्दी जल्दी बताते जाइएगा, फिर ज़्यादा लोगों के लिए पाएंगे सवाल।
With the stop loss of 245।
थोड़ा बोलना चाहो तो बोल सकते हो। <laughs> ये तो वन लाइनर ही हो गया, तो समझ में नहीं आया कि आपने बोला क्या, हाँ बोला ना बोला, बस two stop loss two forty nine इतना ध्यान सुनाई दिया मेरे को तो।
Dimpy ji, stock में आप बिल्कुल बने रहिए with the trailing stop loss, मैंने इसके लिए रिपीट किया तो बिल्कुल स्टॉक में क्योंकि अभी भी अच्छा खासा मोमेंटम बना हुआ है।
<laughs> ये हुई ना बात।
आप रिसेंटली देखेंगे तो एक बेस बनाया था आरएसआई 60 का, जो एक स्टॉक के लिए काफी अच्छा एक न्यू इंडिकेटर होता है कि आप यहाँ पे फिर से एक न्यू ब्रेकआउट के लिए स्टॉक जा रहा है, तो बिल्कुल आप बने रहिए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहेगा 245।
एक स्टॉक देखिए फटाफट पर थोड़ी देर पहले हमने आदित्य कैपिटल, आदित्य बिरला कैपिटल की बात की तो वहाँ एक जोरदार तेजी। अब जो शेयर है उसमें एक शानदार तेजी देखने को मिल रही है। आदित्य बिरला फैशन लिमिटेड, वहाँ देखिए तो करीब 10% के मजबूती यहाँ देखने को मिली। अब आदित्य बिरला फैशन देखिए अभी अभी तेजी बढ़ती हुई दिख रही है। अक्षय, क्या राय होगी आदित्य बिरला फैशन पे?
आदित्य बिरला फैशन जो अभी करंट रेट पे एक ब्रेकआउट पेश कर रहा है, ब्रेकआउट का लेवल है 248, तो मोमेंटम स्ट्रॉन्ग कैचअप कर रहा है डे ट्रेडिंग सेशन में, बहुत ही स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन है। मैं मान के चल रहा हूँ आपका 270, 270 ये आपके टारगेट एरिया बनेंगे, शायद आपको होल्ड करना पड़े हफ्ते भर के लिए। तो 270 के टारगेट से वर्क कीजिए आप, 240 का सपोर्ट एरिया है तो 238 का आपका स्टॉप लॉस बनेगा और 270 के लिए आप आदित्य बिरला फैशन बाय कर सकते हैं।
एक शेयर देखिए यहाँ भी अभी तेजी बढ़ती हुई दिख रही है। कैनफिन होम देखिए, एफ एन ओ का शेयर है और दिन के ऊपरी स्तर के आसपास खरीदारी देखने को मिल रही है। क्या राय होगी कैनफिन होम पे?
जी, कैनफिन होम भी एक शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग ब्रेकआउट करा है। एक कंसोलिडेशन रेंज काफी टाइम से था 797 से 800, वो आज ट्रेड ट्रेडिंग में ब्रेक करा है। तो बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि ऊपर में 850 से 870 ये आप टारगेट कैनफिन होम बनाएगा। तो आप बाय करके चलिए कैनफिन होम, ट्रेडिंग वाला टारगेट है ये 875 के लिए आप बने रहे, ये मेरा मानना है। 800 का सपोर्ट है तो एट सेवन नाइन्टी फाइव के स्टॉप लॉस से 875 टारगेट बनेगा कैनफिन होम में।
एक शेयर है मेदांता, आ, उसका नाम आपको जो मिलेगा ना ग्लोबल हेल्थ के नाम से मिलेगा। ये गुड़गांव में एक बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल है मेदांता। एक बार आप जरा दिखाएं तो 1200 कुछ रुपए का शेयर होगा। यस, ये वाला साढ़े सात परसेंट है। मैंने कल भी आपको नोटिस कराया था और मैं ठीक बजट से पहले एक बात रखते हुए पता नहीं ऐसा क्यों है कि हॉस्पिटल के शेयर चल रहे हैं बजट से पहले। मैंने ऐसी बात आपको बोली होगी, अब आपको याद आ गया होगा मेरी क्या बात थी। मेदांता कल और परसों से काफ़ी अच्छा चल रहा है और ये जो वॉल्यूम इसके अंदर आ रहा है ना 2 लाख शेयरों का, ये लग रहा है कि कोई इसको डेलिबरेटली अच्छे से बाय कर रहा है। ये रिटेल्स नहीं कर रहे हैं, ये इंस्टीट्यूशंस कर रहा है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ। एक बार जरा ग्लोबल हेल्थ मेदांता, जय पटेल आप इसको जरा चेक कीजिए तो, और 2-3 दिन का चार्ट दिखाइए आप स्क्रीन पे जब तक।
सो, ये स्टॉक डीपी जी काफी अच्छा चल चुका है और मुझे लग रहा है चल सकता है। हालांकि थोड़ा मुझे कॉशियसनेस आने वाले दिन में दिख रही है बिकॉज आरएसआई काफी ओवर बोर्ड की तरफ है, 96 के अराउंड है, तो थोड़ा मुझे लग रहा है कॉशियसनेस के साथ इस स्टॉक को एक्यूमुलेट करना चाहिए। uh, मैं ट्रेडिंग की यहाँ पर सलाह नहीं दूंगा, बट एक्यूमुलेशन डेफिनेटली कर सकते हो। अराउंड 1230 का स्टॉप लॉस रख के इस स्टॉक में लॉन्ग हो सकते हो।
ठीक है, इसमें एक लॉन्ग किया जा सकता है। एक, एक दो शेयर और है मेरी लिस्ट में जो फ्यूचर्स के हैं, मैं जरा वो भी पता कर लेता हूँ। पीएफसी पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, अच्छा ठीक है, इसमें वॉल्यूम कम है, छोड़ देते हैं इसको। कैनरा बैंक दिखाओ, कैनरा बैंक, कैनरा बैंक और चल सकता है क्या सुमित सर? कैनरा बैंक, अच्छा आज किसी का ट्रेड था क्या? नहीं, किसी का ट्रेड नहीं था। कैनरा बैंक सुमित जी आप चेक करो।
जी बिल्कुल, सभी पीएसयू में देखिए काफी अच्छा एक फ्रेश ब्रेकआउट आया हुआ था। So one of the candidate is Canara Bank. आज एक ओपन लो गैप अप का भी कैंडिडेट है, तो बिल्कुल आप बने रहिए लॉन्ग का ही। जो अगर किसी के पास पोजिशनल टारगेट है तो यहाँ पे पहला जो टारगेट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं दैट इज अराउंड 526, तो जो शायद आज ही इंट्राडे में टच हो सकता है। तो नेक्स्ट टारगेट कैन बी 538।
ठीक है, डन। तो ये हो गया कैनरा बैंक पे रिकमेंडेशन बाय। हम सबके स्टॉप लॉसेस टारगेट आपको स्क्रीन पे लगाते जा रहे हैं, आप इसको ज़रा नोटिस भी करते जाइएगा। और एक और चीज़ मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, HDFC bank एक बार ज़रा स्क्रीन पे दिखाएं। ये हेल्प तो कर रहा है लेकिन अभी थोड़ा रुका हुआ है HDFC bank. ठीक सर, कोई ट्रेड है क्या इसमें अक्षय जी के छोड़ दें HDFC bank? वैसे हमने SIP करना शुरू कर दिया ऑलरेडी।
जी, ट्रेडिंग के माध्यम से तो मोमेंटम ऑफ हो चुका है एचडीएफसी बैंक में। रिजल्ट एक बहुत ही बड़ा डैम्पनर रहा है, वहां पे डेंट मारा है एचडीएफसी बैंक को। तो एसआईपी वाला जो रूट है वो सजेस्ट मैं भी करना चाहूंगा। एसआईपी वाला स्टॉक है, हालांकि ट्रेडिंग में आपको मोमेंटम नाम नहीं मिलेगा, तो मोमेंटम नहीं है तो मैं इसमें ट्रेड नहीं लेना चाहूंगा। एसआईपी जरूर कीजिए, धीरे धीरे शायद 1400 का बेस बनेगा, तो टाइम लगेगा चलने को स्टॉक में, तो SIP route is what I suggest.
हम्म, ठीक है, एक और शेयर है लिस्ट में, जरा उसको भी फटाफट से चेक कर लेते हैं। उस शेयर का नाम है आईआरबी इंफ्रा, 68 का हो चुका है। पोजिशनली आपको कई बार बताया है, इसको रखे रखना आप। तो एक बार जरा आईआरबी इंफ्रा चेक करके बताइए। एक और मैनेजमेंट भी हमारे साथ जुड़ने वाले टाइटन की, एक बार जरा आप उनको भी दिखा सकते हैं कौन सी मैनेजमेंट है टाइटन के नंबर्स पे हम बातचीत करेंगे उनसे। आज रिपोर्ट्स वगैरह भी आई हुई हैं, तो वो एक बार मैनेजमेंट भी दिखा दीजिए दर्शकों को। टाइटन का यस, ये सी के वेंकटरमन जी कंपनी के एमडी हैं, इनसे बातचीत होगी और ज़रा इनसे भी पता करेंगे थोड़ी देर में, इनसे हम बातचीत करने का करना शुरू करेंगे। आईआरबी चेक कीजिए तो जय पटेल आईआरबी
किया था, मुझे लग रहा है फ्लैग एंड पोल का पैटर्न डेफिनेटली विजिबल है ये स्टॉक पर डेली चार्ट पर। ये जब ब्रेकआउट होगा मुझे लग रहा है पहला टारगेट 76 का होगा, उसके बाद 80 का टारगेट होगा। ये स्टॉक में डेफिनेटली लॉन्ग पोजीशन ले सकते हैं, काफी अच्छा स्टॉक है, काफी इंफ्रास्ट्रक्चर को पुश मिला जैसे कल के दिन में हमने देखा, तो ये स्टॉक में डेफिनेटली होल्ड करना चाहिए और मेरे पर्सनल पोर्टफोलियो में भी है, तो डिस्क्लेमर के तौर पर मैं ये कहना चाहूँगा।
नौ बज के अट्ठावन मिनट हो चुके हैं। थोड़ी ही देर के अंदर हम मैनेजमेंट से भी कनेक्ट करेंगे और साथ ही साथ आपके सामने सारे पॉइंट्स रखेंगे। मैं एक बार आपको एक दो शेयर जरा और नोटिस करा देता हूँ। एक्चुअली हो क्या रहा है ना, मेरे को इंडेक्स से उतना सपोर्ट नहीं मिल रहा। शेयर ढूंढने पे ना मेरे को ऐसा लग रहा है कि कहीं हम हाई पे ना पकड़ लें, तो ब्रेकआउट ढूंढने पड़ रहे हैं। ठीक है, एक शेयर मेरी लिस्ट में और है, इंजीनियर्स इंडिया, आज तीन परसेंट ऊपर है। सर पोजीशन जिनके पास है थोड़ा और कैरी करें ना, अभी और चल सकता है। अक्षय पी भागवत आप चेक करेंगे।
जी, इंजीनियर्स इंडिया अगर आप चार्ट स्ट्रक्चर इसमें देखें तो एक ब्रेकआउट कर रहा है कंसोलिडेशन से, 244 का रेट है, चार्ट स्ट्रक्चर स्ट्रांग है, हायर टॉप्स और हायर बॉटम्स का फॉर्मेशन इंटैक्ट है। 265, 270 का टारगेट एरिया बनेगा, सपोर्ट एरिया है करीबन 232 का, तो 230 के स्टॉप लॉस से आप बाय करें या बने रहे ट्रेड में, 275 आपका टारगेट बनेगा।
तो हमने आपके सामने काफ़ी सारे शेयर्स रखे हैं। मैनेजमेंट भी इस बीच हमारे साथ जुड़ गया है टाइटन के। टाइटन के एमडी हैं इस बीच हमारे साथ सी के वेंकटरमन। बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर वेंकटरमन, आज आप हमको ET Now Swadesh पे समय दे रहे हैं। काफ़ी अच्छा लग रहा है आपसे बातचीत करके। एंड सर मैं आपसे थोड़ा रिक्वेस्ट भी करूंगा, आप जब भी अर्निंग्स आए ना तो आप हमारे साथ लाइव जुड़ा कीजिए। आपसे बातचीत करके बहुत मज़ा आता है, बहुत अच्छा लगता है। वेंकटरमन जी, मैं एक क्वेश्चन ना पहले एक, एक, एक बेसिक सा पता करना चाहता हूँ, कंजम्पशन की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? क्योंकि आपकी कंपनी को ना कंजम्पशन का सबसे बढ़िया प्लेयर या बैरोमीटर चेकिंग के लिए माना जाता है, क्योंकि डिविजन्स बहुत है ना आपके पास, आईवेयर में भी हो, वॉचेस में भी हो, ज्वेलरी में भी हो आप, तो कंजम्पशन की एज सच इकोनॉमी में कोई प्रॉब्लम तो नहीं दिख रही है ना सर? डिमांड की, in the sense consumption means demand.
समझता हूँ, समझता हूँ। वो पूरा कैटेगरी का कुछ बताना तो मुश्किल पड़ता है, क्योंकि सारे कुछ कैटेगरीज हमारे जिसमें हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो अनऑर्गेनाइज्ड हैं, तो उसका डिटेल्स तो हम गिन नहीं पाते हैं कुल मिला के। लेकिन हर कैटेगरी जिसमें हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसमें उसमें हमारा शेयर कम है। अगर ज्वेलरी का अगर अगर आप लें तो सब ब्रांड्स मिलके भी आ, हमारा मार्केट शेयर 10 से कम है, तो इसीलिए ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी तो बहुत है और हमारे ब्रांड्स भी बहुत ही स्ट्रांग हैं। चार सालों से ये फॉर्मलाइजेशन जो ज्वेलरी में चल रहा है वो और एक्सेलरेशन हो गया, तो उसके कारण जो भी ग्रोथ मिलता था उस उससे ज्यादा मिल रहा है अभी तनिष्क ब्रांड में। और दूसरा एक चीज है, ज्वेलरी एक कंजम्पशन कैटेगरी नहीं है, ये स्टोर ऑफ वैल्यू है। एक तरफ से देखें तो मॉनेटरी एसेट भी मानते हैं, तो इसके लिए आ, मांग बढ़ता जा रहा है टाइटन कंपनी का। और वॉचेस में जो इनोवेशन हम करते जा रहे हैं टाइटन ब्रांड के अंदर, उसके थ्रू बहुत कुछ असर पड़ रहा है। वेरेबल्स तो एक ग्रोइंग कैटेगरी हो गया है, उसमें हम लेट आए हैं, लेकिन लास्ट तीन साल से जो भी लॉस्ट अपॉर्चुनिटी का हम फायदा उठा के आगे दौड़ रहे हैं, उसका असर भी वॉचेस एंड वेरेबल्स का ग्रोथ में पड़ रहा है। लेकिन आईवेयर में और परफ्यूम्स बिजनेस में थोड़ा बहुत हमने स्लोइंग डाउन देखा है। उसका कारण एक कैटेगरी का कारण है, एक दूसरा हमारा स्ट्रेटजी का भी है। तो उसमें जो भी चेंजेस हम लेके आए हैं उसका अर्ली सिग्नल्स अच्छा लग रहा है हमें, और आने वाला साल में उसका असर तो पूरा मिलना चाहिए। तो एक एडवांटेज है टाइटन कंपनी का, जो भी कस्टमर सेगमेंट्स हमने टारगेट कर रहे हैं वो टॉप टू पिरामिड में टॉप टू में बैठे हैं, तो उस कारण से हमें फायदा मिलता है। दूसरा कारण यह है कि हमारा मार्केट, हम मेनी कैटेगरी जिसमें हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो अनऑर्गेनाइज्ड या हाफ ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर्स हैं, उसके लिए उसके कारण ग्रोथ अपॉर्चुनिटी फॉर ब्रांड्स ज्यादा है। तीसरा कारण है हमारे ब्रांड्स उसके अंदर बहुत ही स्ट्रांग है, तो इसीलिए जो भी रिजल्ट्स टाइटन कंपनी देख रहा है तो टाइटन कंपनी में मिल रहा है वो शायद अनोखा लगता है।
आपकी हाँ इंटरेस्टिंग। वैसे by the way Venkat sir, मैं आपको बताऊं आपकी हिंदी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि मेरे को जो मेरी रिसर्च टीम ने बताया था कि बोले वेंकट सर थोड़ा हिंदी कैसे बोलेंगे, मैं कहा तो मैं आपको सुन के तो मेरे को ऐसा लगता नहीं है कि आपकी हिंदी में कोई प्रॉब्लम है, आप तो मेरे से भी अच्छा बोल रहे हैं हिंदी, बहुत ही अच्छा लग रहा है sir, thank you very much. आप, आप इस है ना।
Thank you.
अच्छा वेंकट सर, अभी आप मेरे से बता रहे थे कि वॉचेज़ और आईवेयर सेगमेंट के अंदर आप थोड़ा ग्रीन शूज़ वगैरह देख रहे हैं और अच्छी सपोर्ट है, लेकिन सर ये तो आपकी टोटल बैलेंस शीट्स के अंदर रेवेन्यू फ्रेमवर्क में चेक करूँ तो तो बहुत कम है। आपका मेजोरिटी बिजनेस तो ज्वेलरी से ही आ रहा है अभी भी, क्योंकि ऑलमोस्ट करीब मैं 88-85% आपका बिजनेस मानता हूँ कि ज्वेलरी से ही आता है। हाँ सर, वहाँ पे इस समय मार्जिन्स की कोई प्रॉब्लम है क्या? क्योंकि कंपटीशन थोड़ा बढ़ रहा है, बहुत सारी कंपनीज हैं, अब वो जैसे आप बता रहे थे अनऑर्गेनाइज से ऑर्गेनाइज्ड होती जा रही है, तो वहाँ पे सिचुएशन मार्जिन्स की क्या है सर ज्वेलरी वाले पर्टिकुलर एरिया में?
फर्स्ट सेल्स के बारे में अगर बताएं तो ये ज्वेलरी इंडस्ट्री है, पाँच सौ हजार करोड़ की करीब इंडस्ट्री है, उसमें हम पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये वॉचेस इंडस्ट्री उससे बहुत ही बहुत ही कम है, आई केयर इंडस्ट्री बहुत ही कम है। तो इसीलिए कंपनी का पोर्टफोलियो आप देखें तो ज्वेलरी का इसके अंदर शेयर तो बड़ा है और बड़ा ही रहेगा, तो उसमें कुछ सोचने की बात नहीं है, वो पोर्टफोलियो की बात है। हम कहते हैं इसको स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, हर एक वो स्ट्रिंग में एक एक पर्ल है, एक वॉच का पर्ल, एक परफ्यूम का पर्ल, उसमें एक बड़ा पर्ल होगा, एक छोटा होगा, लेकिन उसका असर जो कस्टमर वो घड़ी पहनती है या चश्मा पहनती है, जिसमें से उनको जो खुशियां मिलती है वो ऐसा नहीं है वो कम है जब वो पहनती है वो दस लाख की नेकलेस। तो हम हर कस्टमर के एक ही तरफ से मानते हैं, दैट इज वन पॉइंट. लेकिन ज्वेलरी इंडस्ट्री बड़ा है, इसीलिए टाइटन का ज्वेलरी शेयर भी उसमें बड़ा रहता है और बड़ा ही रहेगा। अगर मार्जिन की बात करें तो हमारा फोकस सालों से ग्रोथ पे है, ग्रोथ पे था, अभी भी ग्रोथ पे है। और जो जब वो स्केल का बेनिफिट आएगा तो मार्जिन का एक्सपेंशन भी होगा। लेकिन जो भी हमने प्रॉमिस किया था इन्वेस्टर कॉल पे एक साल पहले, जब ये इस साल का बिजनेस प्लान शुरू हुआ था, उस पे हम तो चल ही रहे हैं। ऐसा नहीं है कि उससे हम डिविएट कर चुके हैं। क्वार्टर से क्वार्टर का कुछ ना कुछ फर्क मिलेगा। अगर नाइन मंथ का परफॉर्मेंस देखें तो आप समझेंगे मैं क्या कह रहा हूं।
ठीक है वेंकट सर, एक चीज़ मेरे को और पता करनी है, आप डोमेस्टिकली आप काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन मेरे पास जो एक इन्फॉर्मेशन है या फिर जो क्वेश्चंस मेरे को रिसर्च ने दिया है कि आप इंटरनेशनल बिजनेसेस को भी काफ़ी अच्छे से ग्रो करवाना चाहते हैं, आपके वो लिस्ट में है, तो मेरे को सर इस समय बताएंगे इस समय की पोजीशन क्या है टाइटन की और आप इंटरनेशनल लेवल पे और कितना ग्रो करना चाहते हैं?
अगर लास्ट दस साल की बात करें आप तो मानेंगे कि इंडियन डायस्पोरा मतलब एनआरआई पीआईओ इनका हालत बहुत ही बेहतर हो चुका है इस डेकेड में। अगर नॉर्थ अमेरिका यूएसए की बात करें तो एवरेज इनकम, फैमिली इनकम तो वन हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स है, और नॉर्थ अमेरिका का टोटल अगर पकड़ें तो सिक्सटी थाउजेंड, मतलब सबसे वेल्दीएस्ट अमीर लोग हैं N R I P I O U S A में। तो इसको मानकर हमने एक बड़ा सा प्लान बना रखा है यूएसए के लिए और कई लास्ट डेढ़ साल में हमने चार शोरूम्स खोल चुके हैं वहाँ पे, एक न्यू जर्सी में, एक डैलस में, एक ह्यूस्टन में, अभी दस दिन पहले शिकागो में हमारा स्टोर ओपन हो चुका है। और गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल कंट्रीज में देखें तो वहाँ पे भी एनआरआई पीआईओ का पॉपुलेशन बहुत है, लेकिन उनका प्रोफाइल थोड़ा डिफरेंट है, अपॉर्चुनिटी थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन बड़ा है। और हमने 2021 अक्टूबर में, सॉरी 2020 अक्टूबर में दुबई में पहला शोरूम शुरू ओपन किया था। उसके बाद हमने करीब 10 शोरूम हो, हो चुका है वहाँ पे। तो एक एम्बिशन विदेश में तो बहुत ही बड़ा एम्बिशन है, क्योंकि एनआरआई पीआईओ एकदम स्प्रेड है। सिंगापुर में, सिंगापुर में भी शोरूम ओपन किया हमने चार महीने पहले। एक बड़ा एम्बिशन है, जहाँ पे भी एनआरआई पीआईओ रहते हैं वहाँ पे तनिष्क का तो शोरूम बनेगी।
वेंकट सर, हमारी भी बेस्ट विशेज़ हैं आपके साथ, आप इसी तरह से अच्छे से ग्रो करें। और काफ़ी अच्छा लगा, जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा, आपसे बातचीत करके बहुत मज़ा आया और आपकी हिंदी अच्छी है। अगर आपसे कोई बोले आपकी हिंदी अच्छी नहीं है तो आप बोल देना कि आप मेरा ये वाला इंटरव्यू देख लो, आपको पता लग जाएगा मेरी हिंदी कितनी अच्छी है। Thank you very much sir, और उम्मीद करता हूँ।
Thank you very
यस सर, कुछ कह रहे हैं आप?
नहीं नहीं, खास ना, मेरा इच्छा है कि नेक्स्ट क्वार्टर में जब आपसे मैं बात करूं अब इससे बेहतर होगा मेरा हिंदी।
और भाई बहुत ही बढ़िया sir, thank you, thank you very much. हालांकि गुंजाइश कम है लेकिन आप और अच्छा करेंगे तो हमको भी कॉम्प्लेक्स आ जाएगा sir. Thank you, thank you very much sir, बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you very much, thank you.
Thank you, bye bye.
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हमने टाइटन के मैनेजमेंट से बातचीत कर ली। मार्केट अभी भी वहीं का वहीं है, इसलिए ज़्यादा ट्रेड ना पकड़िए, जो सौदे हैं सिर्फ उसी के साथ रहिए।